तो सब लोग यही लक्ष्मी नगर से आ रहे हैं? ओके। वैसे भी दूर वाले आजकल आके पढ़ना नहीं चाहते। इसका रीज़न यह है कि सब आलसी हो चुके हैं, या हम कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी की बेनिफिट लेना चाहते हैं लेकिन ले नहीं पाते। इसका रीज़न यह है कि टाइम पे मुझे लगता है कि जितने भी हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर जाते होंगे उसमें से टेन परसेंट स्टूडेंट ही ऐसे होंगे जो टाइम पे अपना कोर्स कंप्लीट करते होंगे। अदरवाइज़ ठीक है, हमारे बस में ही तो है, आज नहीं कल देख लेंगे, कल नहीं परसों देख लेंगे। और ये टीच सिर्फ स्टूडेंट के साथ नहीं होते, टीचरों के साथ भी होते हैं। अगर आज अगर आप लोग यहाँ ना बैठे हो या कोई बैच अगर अनाउंस ना हो और मुझे अगर सिर्फ रिकॉर्ड करना हो तो जो चीज़ थ्री थ्री मंथ का जो बैच होंगे ना, हो सकता है उसमें फाइव मंथ जाएंगे, क्योंकि ह्यूमन बिहेवियर है जो आ ही जाता है, एक तरीके से आप समझ सकते हो। तो आप लोगों को तो जो भी यहाँ फेस टू फेस आके बैठ के पढ़ना चाह रहे हो, आपकी पहला एफर्ट जो है वो बहुत ही अच्छा है, टाइम पे कोर्स कंप्लीट होंगे। और एक और भी चीज़ है, अगर आप क्लास के बाद वन आवर या वन एंड हाफ आवर अगर डेली रिवीजन के लिए देते हो तो 80 प्लस की टारगेट SFM के लिए छोटा है। इसे आप हमेशा याद रखिएगा। और ये आपको दिख भी रहे होंगे, जितने भी अगर आप आज मेरे पास जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो सिर्फ अपने फ्रेंड के रेफरेंस वाले ही होते हैं, तो उन लोगों से आपको आइडिया लग गया होगा कि मेरा पढ़ाने का स्टाइल क्या है। मैं कभी भी किसी भी फार्मूला को रट्टा लगाने वाले काम या जो भी चीज़ है, सिर्फ क्वेश्चन हम सॉल्व कर हो जाए, इस तरीके का हमारा अप्रोच कभी होता ही नहीं है। और फाइनेंशियल मैनेजमेंट इसलिए इंटरेस्टिंग हो जाता है क्योंकि ये हर दिन हम डे टू डे लाइफ में इस चीज़ों को यूज़ कर रहे होते हैं। क्योंकि आप यहाँ जो भी कुछ पढ़ोगे उसमें से सिर्फ ten to twenty percent course syllabus ऐसा होगा आपको जो आपको डे टू डे लाइफ में यूज़ नहीं हो रही होगी। यानी कि मोर देन एटी परसेंट जो सिलेबस है आपका ये डेली लाइफ में यूज होगा। तो जिस चीज़ों को हम अगर यूज़ करते हैं ना वो ऑटोमेटिकली इंटरेस्टेड हो जाता है। आज अगर टैक्सेशन आप लोगों को क्यों आसान लगता है या क्यों इंटरेस्टिंग लगते हैं, क्योंकि इसको हम डेली लाइफ में यूज़ कर रहे होते हैं। एग्जैक्टली वही सेम चीज़ आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट के साथ है। चाहे वो डेरिवेटिव हो, डेरिवेटिव अगर होगा तो आप क्या कहते हैं स्टॉक मार्केट में सामने डेली चल रहा होता है तो उसको हम स्क्रीन पे देख लेते हैं। चाहे फॉरेन एक्सचेंज हो, ये भी डेली लाइफ में चल रहे होते हैं। वैल्यूएशन, सिक्योरिटी वैल्यूएशन वगैरह जो चैप्टर है वो भी आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपका सारे के सारे, जब आप जाते हो किसी कंपनी में, जब आप ऑडिट कर रहे होते हो, जब उसका फाइनेंशियल रिजल्ट आती है तो उसकी जो शेयर के प्राइस की मूवमेंट आती है, सारे के सारे वैल्यूएशन आपका यूज हो जाता है। तो इसी रीजन से फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो होते हैं वो हमारा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट बन जाता है। तो आइए सबसे पहले थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड दे दूं कि हम लोग किस तरीके से इस बैच में पढ़ेंगे, कैसे करेंगे।
तो ये Class Notes आपके लिए प्रिपेयर किया गया है। ये Class Notes आपको अभी हमारा रेडी नहीं है, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेंगे, तो वन मंथ या वन एंड हाफ मंथ में ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। जैसे ये आपकी यही आपका ये आपको प्रिंट आउट मिलेंगे, अभी आपको मिले होंगे अप्रॉक्सीमेटली जो भी समथिंग है, हम कह सकते हैं चार पांच लेक्चर के अराउंड का आपका मिल चुका है। जो लाइव में है उनको थोड़ा सा डिफिकल्टीज हो सकता है, रिकॉर्डेड वाले को तो नहीं होंगे, क्योंकि रिकॉर्डेड वाले तो वैसे भी सोच रहे कि चलो हम आराम से कर लेंगे। आ, मैं लाइव वाले को अभी मैं शेयर कर दे रहा हूँ मैं नोट, एक सेकेंड। ये मैं पहले इसलिए शेयर नहीं कर पाया था क्योंकि कल शाम को सात बजे फाइनली हुआ था ये, इसीलिए मैं शेयर नहीं कर पाया था। अभी मैंने ग्रुप पे शेयर कर दिया है, तो कुछ दिन तक आपको वन मंथ तक, इसीलिए हमारा जो अभी की बैच है वो वीक में फोर डेज ही जाएगा। तो वीक में four days, Monday, Wednesday, Friday and Sunday. तो थोड़ा सा टाइम गैप भी मुझे मिल जाएंगे और इसी बीच में प्रिपेयर भी हो जाएगा। तो लाइव वाले को थोड़ा सा डिफिकल्टी जाएगा कुछ दिन तक, आपको खुद अपने लेवल पे प्रिंट कराना है। अगर डिफिकल्टीज होंगे, आप बोलोगे सर हमारा खर्चा करा रहे हो, तो कोई नहीं, वो आपको रिम्बर्स करा देंगे, आप मुझे बता दीजिएगा। और जैसे ये नोट्स प्रिपेयर हो जाएंगे then हम लोग, हो सकता है अगर आप लोग का कोई और बैच नहीं होगा मॉर्निंग टाइम पे, तो हम लोग इसको ऑल सेवन डेज करके इसको फटाफट कंप्लीट करने की भी कोशिश करेंगे। तो कैसे पढ़ना मैं बता दूं आपको, ये Class Notes है आपका, इसी से हम लोगों को पढ़ते चलना है। जो भी कुछ है, जो भी चीज़ मुझे लिखवाने की बात है, क्योंकि इससे खास करके टाइम सेव हो जाती है। उसके बाद आपको क्वेश्चन बुक मिलेंगे, वो भी अभी ऑन द प्रोसेस है, बट हाँ जो पिछले बैच की हमारा जो क्वेश्चन बुक है, हमारा क्वेश्चन बुक के पैटर्न कैसे होते हैं वो मैं आपको एक बार अगर थोड़ा सा बता दूं तो जो भी चीज़ हमारे क्वेश्चन की जो कलेक्शन होती है इस तरीके से हमने सारे के सारे क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज अरेंज किया हुआ मिलेगा आपको। जैसे कि ये देखिए, एक कोई टॉपिक है application of two way code की अगर हम बात करें तो इसमें हमारे ये तीन क्वेश्चन, इसमें दो सीरीज मिलेगा, एक A B C D series मिलेंगे आपको जो कि हम क्लास में सॉल्व करते हैं सीरियली, और जो आपको घर पे सॉल्व करना है वो हमारा टेस्ट योर नॉलेज सीरीज होता है। ये हम क्लास में सॉल्व नहीं करते, सिमिलर क्वेश्चन आसान वाले होते, ये आप लोगों को होमवर्क है जो आपको घर पे सॉल्व करना है। इसके लिए अगर कोई सॉल्यूशन में अगर हिंट चाहिए तो इसके हम अलग से सॉल्यूशन बुक देते हैं, जो कि ये हमारा आपका सॉल्यूशन बुक होगा। ये सॉल्यूशन बुक अलग मिलेंगे, इस बुक में सिर्फ उसी क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेगा जो होमवर्क वाले क्वेश्चन है। जो क्लास में सॉल्व होने वाले क्वेश्चन है उसको तो हम लोग क्लास में सॉल्व करेंगे। जैसे अब मान लीजिए हमारा प्रीमियम डिस्काउंट पे कुछ क्वेश्चन है, तो इसमें A B C D series जितने भी ये सारे हम लोग क्लास में सॉल्व करेंगे। और जो ये आपका मान लीजिए ये आपका एच आई जे यहाँ तक, यहाँ तक हम लोग क्लास में सॉल्व करेंगे सीरियली। और ये जो आपका सीरीज है ये आपको घर पे सॉल्व करने हैं, इसका हम लोग आपको सॉल्यूशन बुक आपको अलग से प्रोवाइड करेंगे। ओके, और एक रह जाता है एग्जामिनेशन टाइम में रिवीजन के लिए समरी बुक, तो ये आपका समरी बुक भी हमारा ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है, तो इसमें रिवाइज करके ही देंगे सोच रहे, क्योंकि इसमें कुछ कुछ चीज़ चेंज किया गया है जो न्यू सिलेबस में, वो चेंज करके देंगे, क्योंकि वैसे भी ये एग्जामिनेशन टाइम में रेलिवेंट होते हैं, अभी आपको इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो ये लास्ट में भी अगर मिलते तो कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारा सारे के सारे कॉन्सेप्ट को समराइज किया हुआ है। इवन जब एग्जामिनेशन से कुछ दिन पहले, खास करके होता क्या है, SFM स्टूडेंट जो होते हैं सबसे पहले ले लेते हैं, बीच में एक साल दो साल का गैप आ जाते हैं, फिर उसके बाद जो बाकी पेपर है वो प्रिपेयर करने लग जाते हैं, SFM हो जाते हैं बिल्कुल ज़ीरो। नॉर्मली हम जिसने भी एक साल दो साल पहले क्लासेस लिया होता है उसमें से मोर देन 50% स्टूडेंट का एग्जामिनेशन टाइम में फीडबैक यही रहता है कि सर क्लास के टाइम पे तो बहुत मज़ा आ रहा था, हमें लग रहा था सबसे बढ़िया पेपर तो यही हो गया, लेकिन बीच में जो छोड़ दिए उसके बाद हो जाता है ज़ीरो, और फिर जब स्टार्ट करते हैं तो उस टाइम उनको डिफ़िकल्टीज नज़र आना शुरू हो जाता है। तो इसके लिए ये जो हमारा समरी बुक है इसी को बेस बना के हमने रिवीजन वीडियो जो वगैरह भी बनाया हुआ है ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल है। तो वो रिवीजन वीडियो आपको उस टाइम काम आएंगे जब आपको रिवीजन करना है, स्टार्ट करना है, बीच में गैप हो जाएगा। वैसे मैं गैप मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि आपको बीच में टाइम गैप नहीं होने देना है। हर वन वीक पे एक दिन या टू वीक पे वन डे फुल डे आपको एटलीस्ट SFM में देते ही रहना चाहिए। क्वेश्चन सॉल्व ना भी करो तो आपको रिवीजन कॉन्सेप्ट का होते रहना चाहिए, क्योंकि उससे क्या हो जाता है आपको जीरो नहीं हो पाता है। और अगर एक बार सारे कॉन्सेप्ट वगैरह अगर आपको याद रहेंगे तो एग्जामिनेशन टाइम में आपको SFM में अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हो। और ज़्यादा मैं खुद की तारीफ़ नहीं करता, मैं इतना बस बोल सकता हूँ कि आपके आठ पेपर में सबसे बेस्ट पेपर ये रहेगा, ये आपको वन मंथ के अंदर पता चल जाएंगे। और अभी तक के हिस्ट्री में मोर देन 90% स्टूडेंट जिसको मैंने पढ़ाया है उसके आठ में से सबसे हाईएस्ट मार्क्स आपका SFM में रहेगा। अगर आपके बाकी पेपर में 60 आप ला सकते हो तो मेरे में 80 रहेगा। इतना मैं आपको एश्योरेंस दे सकता हूँ, इससे ज़्यादा मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, ये बैच जो है फुल्ली CA Final के जो न्यू सिलेबस 2023 में जो अभी इंट्रोड्यूस किया है उसको बेस बना के होगा। CMA Final वाले का 2022 सिलेबस है उसके लिए भी रेलिवेंट रहेंगे। और कुछ स्टूडेंट हमारे जो है वो नेपाल के भी होते हैं, ICAN के, जिसका CAP - III उसको कोर्स के नाम है, वो CAP - III वाले के लिए भी ये बैच आपका रेलिवेंट होगा। अब अगर हम बात करें कंटेंट वाइज कि हम किस सीक्वेंस में हम लोग क्लास को कवर करेंगे, किस तरीके से पढ़ेंगे, किस सीक्वेंस में, तो देखिए सबसे पहला चैप्टर जो हम लोग कवर करते हैं वो है फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट। वैसे ये लोगों को डिफिकल्ट लगते हैं और कुछ लोग तो कहते हैं कि सर स्टार्टिंग में ये क्यों ले लिए, आसान वाले चैप्टर लेते जैसे नॉर्मली सब लोग करते हैं। देखो मेरा ये मानना है कि जब आप क्लास में जब स्टार्ट किए होते हो तो अभी आपका अटेंशन ज़्यादा होते हैं, एनर्जी ज़्यादा होते हैं, घर पे जाके लगता है कि थोड़ा सा कुछ रिवाइज करे, और कितना भी डिफ़िकल्ट हो अगर आप उस पर टाइम दोगे ना तो आसान अपने आप हो जाता है। तो मेरा ये सोच है कि आप लोग जब रिवीजन करना चाहते हो, जब आप पढ़ना चाहते हो, जब आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट बना हुआ है, उसी टाइम क्यों ना हम एक डिफ़िकल्ट चैप्टर को कंप्लीट कर ले। तो इसीलिए हम लोग फॉरेन एक्सचेंज लेते हो, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी है ये, क्योंकि आपका पहले से नहीं पढ़ा हुआ है तो थोड़ा सा सब कुछ नया रहता है, और हम जीरो लेवल से पढ़ाने की वजह से कुछ भी यहाँ पे डिफिकल्टी जाता नहीं है। और जब तक आपका एनर्जी थोड़ा सा डाउन होते है तब तक हमारा एक डिफिकल्ट चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाता है। और ये ऐसा कोई एग्जामिनेशन नहीं होगा जहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज से टेन टू सिक्सटीन मार्क्स का क्वेश्चन ना आए। कभी-कभी तो ट्वेंटी फोर भी जाते हैं, कभी-कभी तो डेरिवेटिव के साथ मिक्सर बना के भी क्वेश्चन जब डालते हैं तो थर्टी मार्क्स भी पहुंच जाते हैं। यानी कि फॉरेन एक्सचेंज के बिना अगर कोई कहते हैं स्टूडेंट कि मैं एग्जाम में बैठ जाऊं और अच्छे मार्क्स लेके आ जाऊं, कभी पॉसिबल नहीं है। फॉरेन एक्सचेंज में हम लोगों को जो टारगेट है फिफ्टीन लेक्चर का, फिफ्टीन लेक्चर जाते हैं क्योंकि लेंदी चैप्टर है ये। उसके बाद हम लोग बेसिक स्टार्ट करते हैं। यानी कि कोई स्टूडेंट अगर फॉरेन एक्सचेंज मिस भी कर दे और यहाँ से शुरू करे तो उनको कभी कोई दिक्कत नहीं होंगे, क्योंकि हमारा बेसिक्स जो होते हैं हम यहाँ से शुरू करते हैं। वैसे CA Final में टाइम वैल्यू ऑफ मनी कोई नहीं पढ़ाते हैं पूरे इंडस्ट्री में, तो ये मान के चलते कि आप पहले से पढ़ के आए हो, और जहाँ मैं एज्यूम करूँगा कि आप पढ़ के आए हो वहाँ पे दिक्कत शुरू हो जाती है। इसीलिए मैं टाइम वैल्यू में भी थ्री लेक्चर देता हूँ, क्योंकि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अगर इफेक्टिवली कैलकुलेटर अगर आप यूज़ कर लेते हो तो आप एक चीज़ मान के चलना, एग्जामिनेशन का टेन टू फिफ्टीन मिनट्स आप सेव कर सकते हो सही से कैलकुलेटर यूज़ करके। तो वन लेक्चर तो हमारा कैलकुलेटर यूज़ में ही चला जाता है, और जब आप यहाँ पे कैलकुलेटर यूज़ सीखते हो तो आपको रियलाइज़ करते हो कि हाँ ये सब हम नहीं जानते थे। यानी कि पांच फंक्शन है नहीं कैलकुलेटर में, उसको भी जानने के लिए आपको वन लेक्चर लग जाता है, तो आपको उससे टाइम सेव हो जाता है। और बाकी जो दो लेक्चर होते हैं वो हमारा टाइम वैल्यू में जाते हैं। स्टॉक एक्सचेंज में भी हमारा थ्री लेक्चर जाएंगे। कुछ लोगों का मानना है कि सर हम तो सिर्फ SFM पढ़ने हैं, हमें स्टॉक मार्केट नहीं जानना है, हमें जुआ नहीं खेलना है। हम आपको जुआ खेलने के लिए ना सिखाते हैं ना कभी हम रिकमेंड करते, याद रखिएगा। वैसे सब चीज़ों का एक पॉजिटिव व्यूज होते हैं, एक निगेटिव व्यूज होते हैं। स्टॉक मार्केट को आप अगर निगेटिवली देखोगे तो जुआ है, अगर इसको पॉजिटिवली देखोगे तो ऐसे समझिएगा किसी भी कंट्री के इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करते हैं। आज आप रिलायंस इंडस्ट्री तो इस्टेब्लिश नहीं कर सकते हो, लेकिन रिलायंस इंडस्ट्री का मालिक आप ज़रूर बन सकते हो, और वो मालिक बनने का प्लेटफॉर्म जो है वो आपका स्टॉक एक्सचेंज है। इसीलिए इसको बुरे नज़र से नहीं देखना है। और ये हम इसलिए भी नहीं पढ़ते हैं कि आपको मार्केट में ट्रेड करते हैं, हम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि एक आपका जो बहुत ही बड़े वेटेज वाले जो दो चैप्टर है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट और डेरिवेटिव, ये दोनों आपका हंड्रेड परसेंट लिंक है किससे, स्टॉक मार्केट से। अगर इसका बेसिक नहीं है तो आप अगर कहते हो कि डेरिवेटिव और पोर्टफोलियो में हम मास्टर बन जाएंगे तो आप धोखे में जी रहे हो, जो मेरा अपना मानना है। अभी भी देखते हैं जब ये बैच, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट तो अभी भी रिकॉर्डेड के लिए ही प्रीफर करते हैं, क्योंकि आलसी हम ऐसे समझते हैं, वो सोचते हैं कि हम अपने हिसाब से पढ़ेंगे। अपने हिसाब से क्या पढ़ोगे, क्या मॉर्निंग का टाइम आप अलॉट नहीं कर सकते थे? हमने जानबूझ के अभी 9:30 तक का ही टाइम रखा है ताकि जिनको भी ऑफिस जाना हो आराम से ऑफिस जा सकते। उसके बावजूद भी हमारा मोर देन 70% जो क्या कहते हैं रजिस्ट्रेशन है सिर्फ किसमें, रिकॉर्डेड बैच में। तो हम कह सकते हैं कि सारे आलसी हो चुके हैं। तो अब आप देखिए जो रिकॉर्डेड बैच देखेंगे उनके साथ दिक्कत क्या होता है, वो अपने आप डिसाइड करना चाहते हैं कि हम क्या पहले देखें और क्या बाद में देखें। वो क्या करते हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट जिसके पास टाइम कम होते हैं वो स्टॉक एक्सचेंज स्किप कर देगा और बाद में डेरिवेटिव में और पोर्टफोलियो में जब परेशानी आएगा और फिर जो चीज़ क्वेश्चन पूछेंगे उसका आंसर यहाँ से, सर हमने तो स्टॉक एक्सचेंज छोड़ दिया, थोड़ा टाइम कम था ना, हमने सोचा हमें ट्रेड तो करना नहीं, हमने स्किप कर दिया। रिकॉर्डेड वाले के लिए एक रिकमेंडेशन है, एक चीज़ याद रखेंगे, जो भी चीज़ मैं पढ़ा रहा हूँ सीक्वेंस में देखेंगे, कोई भी ऊपर नीचे नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए सिर्फ अच्छे पढ़ाना से नहीं होता है, आपको क्या चीज़ पहले और क्या चीज़ बाद में पढ़ना, उससे भी बहुत सारे चीज़ जो होते हैं ना आपके क्लियर होता है। तो हमने चैप्टर को इस तरीके से अरेंज किया हुआ है कि बीच में कोई भी चैप्टर अगर आप गायब करोगे तो कहीं ना कहीं दिक्कतें आपको आ जाएंगी, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, एक मिनट भी वीडियो का स्किप नहीं करेंगे। हाँ, अगर आपको टाइम कम है तो आप स्पीड फास्ट कर सकते हो, 1.25x पे देख लो, 1.5 पे देख लो, ये दूसरी बात है, लेकिन कोई भी कंटेंट आप स्किप नहीं करोगे, खास करके रिकॉर्डेड वाले के लिए रिकमेंडेशन था ये। स्टॉक एक्सचेंज ये खास करके बेसिक है, याद रखिएगा। ये दो चैप्टर जो है हमारा ये फाउंडेशन है। जैसे आप देखते हो कोई घर बनाते हैं तो जितना एक फ्लोर का कॉस्ट आएगा या दो फ्लोर का कॉस्ट जितना आएगा, उससे ज़्यादा खर्चे इंसान जो होते हैं वो ज़मीन के अंदर डाल देते हैं। वो क्यों करते हैं? क्योंकि अगर ज़मीन के अंदर ज़्यादा अगर आपने फाउंडेशन स्ट्रांग रखा होगा तो आपकी बिल्डिंग जो होगा ऊपर क्या बनेगा, सही बनेगा। एग्जैक्टली वही चीज़ है। इससे डायरेक्टली क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में नहीं आएंगे, लेकिन इन दोनों के बिना आप बोलो कि आगे मैं अच्छे से पढ़ लूँ, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मैंने पहले ही बढ़ा बता दिया है कि मेरे क्लास में कभी भी ये मेरा इंटेंशन नहीं होता है कि मैं किसी चीज़ों को याद कराऊं। मुश्किल से दो या तीन कॉन्सेप्ट है जिसको बिना लॉजिकली याद कराने की कोशिश करते हैं, क्योंकि है ही वो ऐसा मैथमेटिकल फंक्शन यूज हो जाता है जैसे ब्लैक स्कल्स फार्मूला वगैरह है। अदरवाइज कोई भी ऐसा फार्मूला नहीं होगा जिसको हम याद कराते। हर पीस फार्मूला जो है लॉजिक के साथ लॉजिकली आपको क्या कहते हैं बिल्डअप किया गया है और सारे यहाँ से आपको बिन के आ जाएंगे। उसके बाद हम लोग म्यूचुअल फंड करेंगे, बहुत छोटा सा चैप्टर है, हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन रहते हैं। फिर उसके बाद आते हैं एक लंबा सा डेरिवेटिव, जिसमें फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट और ये फिर जो है ना यूनिट थ्री हमारा फॉरेन एक्सचेंज के साथ जो है ना लिंक हो जाता है। तो उसमें भी हमारा वन लेक्चर जाते हैं। नंबर ऑफ लेक्चर जो है ये अप्रॉक्सीमेट है, डिपेंड करता है, ये नंबर ऑफ लेक्चर थोड़ा सा बढ़ भी जाते हैं, घटे तो नहीं है कभी, कम तो नहीं हुआ है, हमेशा बढ़े ही है, क्योंकि जब थोड़ा सा ज़्यादा एक्सप्लेनेशन में जाते हैं या थोड़ा सा आप लोग को डाउट आने लग जाता है तो उसमें नंबर ऑफ लेक्चर बढ़ ही जाता है, घटते नहीं है। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट ये स्टैटिस्टिकल चैप्टर होता है, covariance, standard deviation, coefficient of variation पढ़ा है कभी? वो सारा चीज़ पढ़ना है। लेकिन मज़े की बात यह है, जब वो पढ़ रहे होगे तो कभी भी आपको ये महसूस नहीं होगा कि स्टैटिस्टिकल फार्मूला रट्टा लगा रहे हो आप, क्योंकि ये सारे चीज़ जो होते हैं ना आपके स्टॉक मार्केट से लिंकेज है। हम स्टॉक मार्केट से कुछ डेटा डाउनलोड करते हैं और उस डेटा को एनालाइज करते हैं, और जब हम रियल लाइफ में किसी डेटा को एनालिसिस कर रहे होते हैं तो कभी ये फील नहीं आता है कि हम लोग कुछ रट्टा लगा रहे हैं, और डेटा को एनालिसिस करके हमारा फॉर्मूला बन जाता है। आप हैरान रह जाओगे कि जो कोवेरियंस की फॉर्मूला है या कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन पढ़ा होगा आपने, इन सब के फॉर्मूला के अंदर भी आपको सारे ये सब सब कुछ आपको डेटा डाउनलोड हो जाता है एनएससी के वेबसाइट से। और जब उन चीज़ों को हम लोग एनालाइज करके रियल लाइफ की जो स्टॉक मार्केट की जो प्राइस है उससे लिंक करते हैं या उसके रिस्क से लिंक करते हैं तो आपको रियलाइज हो जाता है कि इसके अंदर भी लॉजिक, लॉजिक है सारे फॉर्मूला के अंदर। तो ये पोर्टफोलियो मैनेजमेंट खास करके आपको स्टैटिस्टिक्स है, हमेशा क्वेश्चन रहता है। सीएमए वाले को तो 40 मार्क्स तक का क्वेश्चन एक अटेम्प्ट में रहता है, 30 मार्क्स 35 मार्क्स तो नॉर्मल हो चुका है। सीए में भी 20 मार्क्स, जैसे से एक अट से एक अटेम्प्ट पीछे 40 मार्क्स का क्वेश्चन, शायद इसी पिछले वाले अटेम्प्ट में 40 मार्क्स का क्वेश्चन सिर्फ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट से था। आपके तीन चैप्टर, फॉरेन एक्सचेंज, डेरिवेटिव और पोर्टफोलियो, ये तीन आपका 60% से ज़्यादा सिलेबस है। और अभी जो इंट्रोड्यूस किया है कैपिटल बजटिंग, उसका भी आपका वेटेज थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, लेकिन फिर भी ये आपका 60% से ज़्यादा है। सिक्योरिटी वैल्यूएशन, इसमें शेयर का और बॉन्ड का वैल्यूएशन करेंगे, इसमें भी नंबर ऑफ लेक्चर ऑलरेडी लिखा हुआ है। इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट, ये आपका डेरिवेटिव से ही लिंक है, लेकिन इंटरेस्ट रेट का डेरिवेटिव है, ऐसे समझ जाइए। ये भी थोड़ा सा इसकी वेटेज ज़्यादा होते हैं, लोगों को लगता है कि थोड़ा सा डिफिकल्ट है ये, लेकिन क्वेश्चन यहाँ से भी अच्छे खासे आ जाया करता है। फिर merger and acquisition, business valuation, ये दो चैप्टर जो है अगर सीएमए के स्टूडेंट कोई बाद में, इसमें भी है कोई सीएमए वाले नहीं है, सीएमए के स्टूडेंट के लिए ये दो चैप्टर स्किप करना होगा, उनको ये नहीं पढ़ना होता है। बाकी सीए वाले को तो सारा पढ़ना है और कैप 3 वाले को भी सारे ही पढ़ने। ये आपको इंट्रोड्यूस किया गया है अभी न्यू सिलेबस के अंदर। और इवन आपका जो डेरिवेटिव है इसमें भी कुछ टॉपिक जो है ऐड किया गया है, आ, तो वो देखेंगे, बट छोटे-छोटे टॉपिक ऐड किया गया है खास करके डेरिवेटिव में। और जो कैपिटल बजटिंग की जो लिंकेज वाले टॉपिक है वो भी ऐड किया गया है, जैसे रियल ऑप्शन हो गए या अबंडनमेंट ऑप्शन है, वो सब भी ऐड किया गया है नए सिलेबस के अंदर। तो वो खास करके आपको डेरिवेटिव में ऐड किया है, लेकिन वो लिंक जो है ना आपका वो एडवांस कैपिटल बजटिंग से। अच्छी बात क्या है कि जो सीए इंटरमीडिएट में कैपिटल बजटिंग आप लोगों ने पढ़ा होगा उसके अंदर ही आप पढ़ चुके हो।
ठीक है, तो आपके लिए ज़्यादा मुसीबत नहीं आएगा। हाँ, अब जो पढ़ेंगे सीए इंटरमीडिएट उनको वो नहीं पढ़ना है ये, क्योंकि अभी आप सीए इंटरमीडिएट में ये टॉपिक पढ़ चुके थे रिस्क इन कैपिटल बजटिंग करके, उसी को यहाँ इंट्रोड्यूस किया है और सीए इंटरमीडिएट में से हटा दिया गया है। तो जिन्होंने अभी अभी क्वालिफाई किया उसने तो सीए इंटरमीडिएट में वो भी पढ़ चुके हैं, तो आपको क्या फ़ायदा होगा कि ये आपको पढ़ा हुआ सा नज़र आएगा, ठीक है। और इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी आपका, ये आपका खास करके कैपिटल बजटिंग ही फॉरेन प्रोजेक्ट का है। रिस्क मैनेजमेंट, सिक्योरिटी एनालिसिस, ये हम सबसे लास्ट में जानबूझ के रखे। पहले मैं इसको स्टॉक एक्सचेंज के साथ ही करा दिया करते थे, लेकिन मुझे लगा कि ये प्योर आपका प्रैक्टिकल है, ये जिसको स्टॉक मार्केट में ट्रेड करना है उनके लिए खास करके रेलिवेंट होते हैं। और ये जब हमने दो तीन बैच में पहले ही पढ़ाया तो होता क्या है, कुछ स्टूडेंट को कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट होते हैं स्टॉक मार्केट में, पढ़ना लिखना छोड़ के इसी में शुरू हो जाते हैं। क्योंकि आपके पास चार्ट चार्ट की नॉलेज अगर आ जाती है तो आप कुछ हद तक मार्केट को फॉरकास्ट कर सकते हो, स्टॉक मार्केट को। जैसे ही थोड़ा बहुत स्टॉक मार्केट फॉरकास्ट करना आ गया तो ये है आपका ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें आप हज़ार रुपये लगा के अगर आप चाहो तो उसी दिन पे दस हज़ार आप आराम से बना सकते हो एक घंटे के अंदर। बच्चे को चार्ट एनालिसिस आ जाता है, थोड़ा बहुत लगता है कि हम तो अब सीख लिए, शुरू हो जाते हैं इसके अंदर। और ये आपका प्योर एडिक्शन है, ऐसे समझ जाइए। कुछ लोगों की लत नहीं लगती है जैसे पीने की, ये प्योर जुआ है, याद रखिएगा। ये जिस दिन जिसको लत लग जाते हैं ना, उसके बाद उसका कुछ हो नहीं सकता। स्टॉक मार्केट बुरा नहीं है, लेकिन ऑप्शन बुरा है। ऑप्शन का भी दो लेग होते हैं, एक लेग है जो जुआ खेलने वाले हैं, एक बिजनेस वाले लेग होते हैं। जुआ खेलने वाले लेग में हजार रुपये लगाने जाता है, जो दूसरे लेग होते हैं काउंटर पार्टी, क्योंकि ये जुआ ही है, शर्त है, सारे के सारे डेरिवेटिव जो है ना कॉन्ट्रैक्ट है। जैसे शर्त लगाते हैं ना, मैच होने वाला है, इंडिया जीतेंगे पाकिस्तान जीतेंगे, वो जो शर्त लगाते हैं एग्जैक्टली डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट के अंदर शर्त लगते हैं। उस शर्त के अंदर एक पार्टी जो होते हैं जुआ खेलने वाले, दूसरे वाले पार्टी जो होते हैं बिजनेस करने वाले, है ना। तो उसमें एक इंसान लगाते थाउजेंड रुपीज और अगला पार्टी लगाते डेढ़ लाख उसी कॉन्ट्रैक्ट के लिए। तो ये वाले जो है ये ज्यादा पैसे लगा के करते, छोटा सा कमाते लेकिन रेगुलर कमाते रहते। इनके साथ दिक्कत क्या है, हजार रुपये लगाने वाले के साथ अभी हजार लगाएंगे, एक मिनट के अंदर कभी एक लाख भी पहुंच जाएगा, दस मिनट में एक लाख पहुंच जाएंगे आपका। और दस बार में नौ बार वो हारता भी है, हजार के हजार क्या हो जाएगा उसका, जीरो हो जाएंगे। तो आप मुझे बताइए, दस बार आप जुआ खेलते हो, दो बार आपने एक हजार को दस हजार बना दिए और बाकी एट टाइम्स आपने पूरे के पूरे गवा दिए, तो एक तरीके से क्या है, जुआ ही है। तो मैं ऑप्शन को जुआ का नाम देता हूँ जरूर, लेकिन स्टॉक मार्केट को कभी मैं जुआ का नाम नहीं देता।
और ये लत लग जाते हैं कुछ स्टूडेंट को, मैंने देखा हुआ है पास्ट में, इसीलिए मैंने पिछले दो अटेम्प्ट, दो बैच से मैंने इसको स्टार्टिंग में छोड़ ही दिया। मैंने कहाँ रख दिया इसको, सबसे लास्ट में। एटलीस्ट SFM ख़त्म कर लो, फिर जुआ खेलने वाले काम कर लेना, इसीलिए मैंने नहीं किया है। बट हाँ, मैं क्लास में कभी भी ये सजेस्ट नहीं करता हूँ कि आप ट्रेड करो, मैं ट्रेड करके ज़रूर दिखाता हूँ, क्योंकि जब आप स्क्रीन पे देखते हो तो आपका जो चैप्टर होते हैं ना वो आपका क्या हो जाते हैं, सारे आसान हो जाते हैं। मैं ट्रेड करके दिखाऊंगा, आपको ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा सीएमए वाले की भी बात कर लूँ तो देखो, सीएमए जो 2022 सिलेबस वाले जो स्टूडेंट है या होंगे, उनको ये दो चैप्टर नहीं पढ़ना है, लेकिन आपके पेपर नंबर 20 में ये पढ़ना होता है, याद रखिएगा। पेपर नंबर 20 जो होते हैं उन लोगों का बिजनेस वैल्यूएशन, उसमें ये आपको कंट्रीब्यूट करते हैं। अगर ये चैप्टर और ये जो आपका क्या कहते हैं सिक्योरिटी वैल्यूएशन को कवर कर लेते हो तो पूरा का पूरा 50 मार्क्स आपका बिजनेस वैल्यूएशन का कवर हो जाता है। एडिशनली उनको कैपिटल बजटिंग और लीजिंग डिसीजन दो और चैप्टर पढ़ना पड़ेगा सीएमए वाले को। और कुछ लोग बोलेंगे सर हमने कैपिटल बजटिंग पढ़ तो लिया, नहीं, ये एडवांस कैपिटल बजटिंग है, इसकी कंटेंट अलग है और कैपिटल बजटिंग की कंटेंट अलग है। तो अभी जो CA Final की जो न्यू सिलेबस जो इंट्रोड्यूस किया गया है उसमें कैपिटल बजटिंग को इंट्रोड्यूस नहीं किया है। बोला है कि कैपिटल बजटिंग कहाँ से पढ़ के आना, इंटरमीडिएट से। एडवांस कैपिटल बजटिंग कहाँ पढ़ना, यहाँ। और सीएमए वाले को इंस्टीट्यूट क्या कहता है, आप ये भी यहीं पढ़ो और एडवांस कैपिटल बजटिंग भी यहीं पढ़ो, क्योंकि दोनों के कंटेंट जो है ना वो आपका अलग है। तो सीएमए स्टूडेंट को कैपिटल बजटिंग और लीजिंग डिसीजन भी अलग से पढ़ना है, वो आपको प्रोवाइड कराएंगे, अलग से कराएंगे, टेंशन नहीं लेना है। यही मैंने लिख के दिया है कि कैपिटल बजटिंग और एडवांस कैपिटल बजटिंग की कंटेंट्स जो है ना वो डिफरेंट है। सीएमए स्टूडेंट को दोनों पढ़ना है, जबकि सीए स्टूडेंट को सिर्फ एडवांस पढ़ना है, ठीक है। चलिए कुछ थियोरेटिकल चैप्टर भी है। आपके जो पेपर की पैटर्न है जो इंस्टीट्यूट ने अभी इंट्रोड्यूस किया है, जो आप प्रपोज किया है, उसमें इंस्टीट्यूट ने बोला है कि देखिए आप चाहो तो उस पर थोड़ा बहुत लिख सकते हो। देखिए जो लाइव में है अभी तो आप कहीं पे रजिस्टर पे लिख लीजिएगा और इसको प्रिंट करके कुछ दिन तक अपने लेवल पे काम चलाते रहेंगे। कोशिश करिएगा जो प्रिंट करोगे ना, एक में दो, इसमें तो दिख भी नहीं रहा है, ओ एक पे दो पेज प्रिंट कर लेंगे तो थोड़ा सा कॉस्ट सेविंग हो जाएगा और विजिबल है, विजिबल है ना जी, देखिए ध्यान से, चलेगा ना? हाँ जी। तो अगर चलने वाला है तो आप एक एक सीट पे यानी कि वन साइड दो पेज करके अगर करोगे थोड़ा कॉस्ट सेविंग हो जाएगा। और अभी आप प्रिंट करते रहेंगे अपने लेवल पे, बाकी जैसे हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो हम बता देंगे। दिक्कत थोड़ा सा क्या आएगा, अभी जाएगा थोड़े थोड़े से प्रिंट आउट आपको मिलेंगे, कुछ नोटिंग करना पड़ा, कुछ लिखना पड़ा, बाद में आपको टू पूरा का पूरा कंबाइंड आपको एज ए बुक के फॉर्मेट में मिलेंगे, फिर कैसे नोटिंग करोगे? तो उस टाइम आपको एक दिन बैठ के जितने भी यहाँ नोटिंग करा होगा, हाईलाइट करा होगा, वो सारे फिर उस पर आपको कॉपी करने पड़ेंगे। इतना आपको डिफिकल्टी झेलना पड़ेगा, ठीक है। चल जाएगा काम, कोई दिक्कत नहीं है। मैं भी कुछ कह रहा था कि देखिए सीए सीए इंस्टीट्यूट ने बोला है कि देखिए आपको थर्टी मार्क्स का हम एमसीक्यू पूछेंगे आपका, ठीक है। सीए का जो आपका पेपर पैटर्न जो बोला गया है 30 मार्क्स का बोला गया है कि आपको एमसीक्यू पूछेंगे। अब ये एमसीक्यू के लिए स्टडी मैट में कुछ भी लिख के नहीं दिया है। उनका कहना यह है कि हम आपको केस बेस्ड एमसीक्यू पूछेंगे, जैसे शायद अभी आपका ऑडिट एंड लॉ में चल रहा है, एक केस बनाते हैं उस पर आपको एमसीक्यू होते हैं। यहाँ पे स्टडी मैट के अंदर एक भी केस स्टडी नहीं दिया गया सी इंस्टीट्यूट के थ्रू, यानी कि वो ये चाहते भी होंगे कि हमारा एमसीक्यू बाहर ना आए, हमारा केस स्टडी बाहर ना आए, हमेशा उसको क्या लगे, नए लगे। तो अब यहाँ पे दिक्कत क्या है कि या ना तो उन्होंने एक सैंपल केस स्टडी दिया है, कुछ भी नहीं हमारे पास अवेलेबल है, तो हम बेस किसको बनाएं? ये खास करके मेरे लिए डिफिकल्टीज है, आप लोगों के लिए नहीं है। हम किस तरीके से केस स्टडी बनाएंगे? तो वैसे जो अभी पेपर नंबर जो उम्र 6 की इलेक्टिव पेपर के अंदर एफएससीएम जो था उसके अंदर केस स्टडी आया करते थे, लेकिन वो खास करके स्टॉक मार्केट से रिलेटेड हुआ करते थे। तो दो चार तो हम लोग वहाँ से सैंपल ले लेंगे, म्यूचुअल फंड वगैरह का मिल जाएगा, दो चार देखते हैं और दूसरे किसी बुक्स वगैरह का कहीं से भी मिलते हैं तो मैं कलेक्शन करने की कोशिश करूंगा। मेरा तो कोशिश ये है कि जो आपको बुक्स मिलेंगे उसमें भी हर चैप्टर का एटलीस्ट 2-3 केस स्टडी हम बना के दे दें। अगर पॉसिबल नहीं हो पाता है तो केस स्टडी के लिए अलग से लास्ट में आपको अलग से बुक देंगे और अलग से कराने की कोशिश करेंगे। वैसे ये एमसीक्यू सीएमए वाले को भी पूछा जाता है 20 मार्क्स का, लेकिन उनके एमसीक्यू में कोई केस स्टडी नहीं होता है। सीधा पूछ लिया गया कि अच्छा ये दो एक्सचेंज रेट है, क्रॉस रेट निकाल के दे दो। अच्छा ये आपका कुछ इक्वेशन बना के दे दिया, बताइए इक्वेशन का नाम क्या है, इसमें इंटरसेप्ट क्या है, इसमें स्लोप क्या है, जो भी है उसका वो छोटे छोटे से एमसीक्यू होता है, वो आसान होता है। अगर बिना केस स्टडी के एमसीक्यू पूछा जाए तो आपको आसान मिलेंगे, और केस स्टडी बेस्ड जो एमसीक्यू होंगे वो डिफिकल्ट हो जाता है, जो मुझे लगता है। तो ये एमसीक्यू जो होगा केस बेस, तो उसको देखना है, वो बनाने पड़ेंगे खुद से अभी, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने सैंपल नहीं दिया, और देगा भी तो कब आएगा वो, आरटीपी एमटीपी में देगा वो, तो कब इशू होंगे, मई में अटेम्प्ट है, फरवरी मार्च में, बट फरवरी मार्च से पहले हम क्या करेंगे? तो ये डिफ़िकल्टीज, ये चैलेंजेस मेरे पास रहेगी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी 70 मार्क्स का जो आपका डिस्क्रिप्टिव होते हैं उसमें अभी के जो पैटर्न थे ना, हर क्वेश्चन के अंदर एक थियरी डाला जाया करता है। अभी के जो पैटर्न है, मान लीजिए आपका 20 मार्क्स का एक क्वेश्चन है तो 16 मार्क्स का होते हैं इसमें न्यूमेरिकल और 4 मार्क्स के उसके साथ होते हैं थियरी। तो हर एक क्वेश्चन के साथ थियरी हुआ कर होने की वजह से आपको जो थियरी है ना वो कंपलसरी आपको पढ़ना पड़ ही जाता है। पहले इसको स्किप करके काम चल जाता था, सीएमए वाले को भी काम चल जाता था क्योंकि एक क्वेश्चन में थियरी आते थे, थियरी स्किप कर लिया।
बट अब नहीं कर सकते। हर एक क्वेश्चन के साथ इंट्रोड्यूस कर रहा है। इवन CMA 2022 सिलेबस की अभी जो परसों एग्जाम थी उसके अंदर भी दो क्वेश्चन में थियरी डाला तो सिक्स, सिक्स मार्क्स, सिक्स मार्क्स का तो ट्वेल्व, ट्वेल्व मार्क्स का थियरी आया। ठीक है, तो थियरी के लिए अलग से हम लोगों को क्लास करना पड़ेगा, यानी कि इस जो हमने नंबर ऑफ लेक्चर बोला इसमें थियरी नहीं है। खास करके थियरी हम यूट्यूब पे ही प्रोवाइड कर देते हैं, अभी भी यूट्यूब पे अवेलेबल है, क्योंकि होता क्या है वो थियरी जो होती है एग्जामिनेशन टाइम में स्टूडेंट पढ़ते हैं ताकि याद रह पाए, तो इसीलिए हमने डाल रखा है। अगर आप लोग बोलोगे तो हम इसके साथ ही क्लास के बाद क्या करेंगे, अलग से करा लेंगे। इसमें ये पहले भी था और अभी भी थियरी का चैप्टर जो है वो आपका सेम है। कुछ क्वेश्चन बुक की हम बात कर रहे हैं कि हम आपको कौन कौन सी बुक प्रोवाइड करते हैं। ये क्वेश्चन बुक हमारा होता है जो हमने ऑलरेडी दिखा दिया था। इसमें दो कैटेगरी होते हैं हमारा। इसमें हमारा जो कलेक्शन है, एक चीज़ याद रखिएगा, क्वेश्चन बुक मेरे हंड्रेड परसेंट अपडेटेड होता है हमेशा। इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चन हम इंट्रोड्यूस मतलब इंक्लूड करते हैं। पास्ट अटेम्प्ट के एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ते हैं। पास्ट अटेम्प्ट के आरटीपी, एमटीपी, बोथ सी और सीएमए का हम एक भी नहीं छोड़ते। आपको बता दूं, इसके अलावा कुछ भी प्रिपेयर करने की ज़रूरत आपको नहीं है, नहीं है तो नहीं है। क्योंकि अगर क्वेश्चन बुक जितना हमने क्वेश्चन दे रखा है अप्रॉक्सीमेटली 750 के अराउंड क्वेश्चन बनते हैं टोटलिटी में, अगर इतना क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो एग्जामिनेशन में अगर नए क्वेश्चन भी मिलेंगे, जैसे इस बार थे, इस बार देखे होंगे आपने 90 प्लस तो किसी को नज़र भी नहीं आया, जबकि यही चीज़ जो है इससे पिछले अटेम्प्ट जो था उसमें आपको होलसेल क्वांटिटी में 70 प्लस 80 प्लस सारे स्टूडेंट का मार्क्स दिख रहे थे, क्योंकि कंपैरेटिवली मई टू थाउजेंड नो नवंबर 2022, अभी कौन सी है, मई अभी आने वाला है ना, आ, क्या कहते हैं, नौ मई 2023 का जो पेपर था कंपैरेटिवली वो डिफिकल्ट थे। और यही रीज़न है कि देखा होगा आपने 90 प्लस तो किसी का नहीं गया, रैंक 1, रैंक 2, रैंक 3 जितने भी मेरे को अभी तक दिखे सबका 80 से नीचे ही है। हमारे ही एक स्टूडेंट का 85 दिखे, इससे ज़्यादा अभी तक तो दिखे नहीं है, जो श्रेया चावला अभी इस बार लेके आई है। और आपका, आपको बता दूं, वो जो इस बार 85 मार्क्स लेके आई है वो पहले से क्लास ले चुकी थी। वो हमारे सेंट्रल काउंसिल मेंबर एक राज चावला सर, उनके डॉटर है वो। और जब फेल हो गई, सारे पेपर में पास है, सिर्फ SFM की वजह से फेल हो गए, 35 मार्क्स लेके आए थे, जबकि उन अटेम्प्ट में जो कि नवंबर 2022 वाले में जहाँ पे आपको होलसेल क्वांटिटी में 70 प्लस मार्क्स दिखे थे, उस अटेम्प्ट में 75 लेके आई थी वो। तब मेरे पास पहुँचे थे, ऐसे ही फेस टू फेस वो बैठी, क्योंकि हमारा क्लास बैच जनवरी 2023 में भी एक, एक हुआ था। उनको मैंने बोला कि क्यों आओगे, अभी आपका टाइम पढ़ चुके हो, फास्ट ट्रैक ले लो, घर पे पढ़ लेना। नहीं सर, हम तो क्लास में आके ही पढ़ेंगे, क्योंकि मेरे को SFM से वो एक अंदर होते हैं ना डर पैदा हो चुका है, क्योंकि सारे पेपर मेरा हो गया, सिर्फ SFM की वजह से मेरा रह गया, और वो भी 35 मार्क्स इतने आसान पेपर में, तो मैं आके ही पढ़ूंगा। आके पढ़ी और देखिए ऑल इंडिया हाईएस्ट मार्क्स लेके आई। तो वो चीज़ है। तो और इस बार के जो पेपर की अगर बात करूं, 2023 मई में। क्वेश्चंस नए थे, ज़्यादा मॉडिफाइड थे, उसके बावजूद भी हमारे बुक के बाहर नहीं गए। क्वेश्चन वही है, सिर्फ क्या कर रहे थे उस क्वेश्चन के अंदर, मॉडिफिकेशन, ट्विस्ट किए जा रहे। आपको बता दूं, बिल्कुल न्यू क्वेश्चन को फेस करना और पढ़े हुए क्वेश्चन में मॉडिफिकेशन को फेस करना बहुत डिफरेंस होती है। बिल्कुल न्यू क्वेश्चन होगी ना एग्जामिनेशन में, और इस, तो क्योंकि क्या होता है, माइंड में टाइम की शॉर्टेज है। अगर वही क्वेश्चन अगर अभी, अब अभी आपको सॉल्व करने के लिए दे दिया जाए, अगर ये क्वेश्चन अभी आपको बोले कि सॉल्व करो, आपकी माइंड में कोई स्ट्रेस नहीं है, टाइम की कोई पाबंदी नहीं है, आराम से सॉल्व हो सकती है। लेकिन वही नया क्वेश्चन जब एग्जामिनेशन में फेस करने होते हैं, एक तो आपके दिमाग में चल रहा होता है टाइम ज़्यादा लग रहा है, ज़्यादा लग रहा है, हड़बड़ी होती है, वो नया क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाते और एग्जाम खराब हो जाते हैं। तो होता क्या है, इंस्टीट्यूट आप जब भी नया क्वेश्चन डालते हैं ना, पुराने क्वेश्चन को ही मॉडिफाई करते हैं। अगर मॉडिफिकेशन नहीं किया तो 80 प्लस लाना आपका आसान टारगेट हो जाएगा। मॉडिफिकेशन किया तो भी 70 प्लस तो ला ही सकते हो, ठीक है। Class Notes यही आपका हो गया। उसके बाद सॉल्यूशन बुक की बात ऑलरेडी हमने कर लिया था। कॉन्सेप्ट का समरी बुक मिलेंगे लास्ट में, जो कि आपका रिवीजन के लिए बेनिफिशियल होता है। रिवीजन वीडियो भी हम इसी से बनाते हैं। थियरी बुक आपको अलग से मिलेंगे, एमसीक्यू बुक अलग से मिलेंगे। सीएमए वाले का तो एमसीक्यू ऑलरेडी बना है, सीए वाले का भी एमसीक्यू बुक बनेंगे, लेकिन उसको केस के साथ बनाने पड़ेंगे, वो भी आपको अलग से मिल जाएंगे। यानी कि टोटल आपको छः मटेरियल मिलने वाले हैं, ठीक है। बैकअप आप लोग को जो मिल रहा है, जैसे मान लीजिए किसी दिन आपका बैच नहीं आ पाते हो, कहीं आप चले गए, तो उसके लिए आपको एक्टिवेट करा लीजिएगा। आपको एक की आपका एक्टिवेट हो जाएंगे जिस पे लाइव एक्सेस कर सकते हो। आपको 130 आवर्स यानी कि 50% अप्रॉक्सीमेटली सिलेबस का आपको बैकअप मिल जाएंगे, उस पर उतना आवर्स आप देख सकते हो, कहीं से भी देखो, कोई इसमें नहीं है, आवर की लिमिटेशन होगी आपके की में। और लाइव वाले के लिए जो भी, जैसे अभी कह रहे थे कि चैट बॉक्स हमारा जो है वो ऑन नहीं है, मैं चैट बॉक्स इसलिए ऑन नहीं करता हूँ क्योंकि उसके लिए फिर दूसरा सिस्टम लगाना होता है, उस पर देखते रहना होता है। उससे ज़्यादा बेटर जो मुझे लगता है, और चैट बॉक्स में भी आपको कोई क्वेरी पूछना है, टेक्स्ट के थ्रू पूछना होगा। मान लीजिए अभी कोई दिमाग में कोई डाउट आया, अब उसको लिखते रहोगे तब तक मैं आगे बढ़ जाऊंगा, तो मुझे वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं लगता है टेक्स्ट के साथ कम्युनिकेट करना। उससे ज़्यादा बेटर है कि आपको जैसे ही डाउट आया इमीडिएट वॉइस रिकॉर्ड करो, मोबाइल सामने है, वॉइस रिकॉर्ड कीजिए, मुझे भेज दीजिए व्हाट्सएप पे, वो ज़्यादा अच्छा है। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके कम्युनिकेट कीजिए, और मैं आपको बोलूँगा कि आप वॉइस के साथ ही क्वेरी पूछो ताकि आपके जो टाइम है ज़्यादा वेस्ट ना हो। और बाकी रिकॉर्डेड वाले के लिए कुछ एडवाइस है वो अपना देख लेंगे। 1.25x से ज़्यादा हम रिकमेंड नहीं करते, कुछ भी सिंगल मिनट भी स्किप नहीं करने का रिकमेंडेशन देते हैं, और बाकी अब इससे ज़्यादा हम कुछ बोलेंगे नहीं। ये था बैकग्राउंड। अब हम लोग बढ़ेंगे आगे। फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट, ये हमारा पहला चैप्टर होगा, इस पे चलते हैं।
चलिए अब थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं और फिर एग्जाम्पशन कितने लोगों का आया हुआ है सीए इंटरमीडिएट के एफएम में? आपका एग्जाम्पशन है, बाकियों का एग्जाम्पशन नहीं है। SFM एग्जाम्पशन का टारगेट तो रखते हैं ना, हाँ या ना? लो अब पहले से ही नहीं रखेंगे तो कैसे होगा? बिल्कुल ऐसे एग्जाम्पशन की टारगेट तब रखनी है आपको जब पेपर डिफिकल्ट हो, इसके जैसे मई 2023 के जैसे। अदरवाइज एग्जाम्पशन की टारगेट आपके लिए छोटा होगा, इवन एमसीक्यू आने के बाद तो और छोटा हो जाएगा, मैं आपको लिख के देता हूँ, क्योंकि एमसीक्यू आप बहुत कंफर्टेबली सॉल्व करोगे, ये मेरा मानना है। केस अगर वो बनाएगा, एफएम में क्या केस बना सकते हैं, पिछले कई दिनों से यही सोच रहा हूँ क्या केस बनाएगा। जैसे मैं एफएससीएम का यानी कि पेपर, इलेक्टिव पेपर का मैं केस देखता हूँ, वो एक सिनेरियो उठा के डाल देते हैं, म्यूचुअल फंड ने यहाँ यहाँ पैसे लगाया, ये करा वो करा, अब उसके बेसिस पे कुछ डालेंगे। हम लोग जो पढ़ते हैं सारे के सारे लॉजिकली पढ़ने की वजह से उस केस को आराम से समझ के आप ला सकते हो, जो मुझे लगता है, है ना। तो एग्जाम्पशन की टारगेट अगर आपको लेके चलनी है तो आप कसम खा लो अभी कि क्लास के बाद हम हर दिन एक घंटे मिनिमम देंगे। लाइव की एक्सेस होने के बावजूद भी आके ही बैठ के पढ़ेंगे, किसी दिन हम स्किप नहीं करेंगे। ये कोई थियरी पेपर नहीं है जो एक दिन स्किप भी कर लेने से काम चल जाएगा। वैसे मैं बता दूं, कुछ दिन के बाद आपको फील होगा, जैसे बहुत बार कोई क्लास मिस हो जाता है ना, वो लाइव ना वो रिकॉर्डेड देखते हैं बैकअप, और अगले दिन आके बैठते हैं तो उनको ये महसूस होता है कि हमने कुछ भी मिस नहीं किया है। तो आप मुझे बताइए, आप आज पढ़े, कल गलती से किसी रीजन से आपका क्लास स्किप मिस हो गया और फिर परसों आए और आपको लग रहा है कि हम जहाँ थे उसको रिवीजन करके हमारा काम चल जाता है, एक दिन बीच का क्लास मिस भी हो गया तो काम चल गया, तो क्या हम तीन घंटे यहाँ डांस कर रहे थे? सोचने वाली बात है। आपने एक क्लास मिस किया और उसके अगले क्लास आपको लगता है कि ज़्यादा मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो क्या हमने वो एक क्लास यहाँ डांस कर रहे थे, गाने गा रहे थे? नहीं ना। तो तीन घंटे कुछ पढ़ रहे। देखो मेरे को यहाँ टाइम वेस्ट करने का कोई ऑब्जेक्टिव नहीं, इतना टाइम ही नहीं होता आज के रेट पे कि हम यहाँ बैठ के शायरी सुनाते रहेंगे और आपको सॉन्ग सुनाते रहेंगे, ऐसा ही नहीं। कुछ ना कुछ पढ़ते रहते। होता क्या है, मैं एक्सप्लेन बहुत ज़्यादा करता हूँ, जिसकी वजह से क्या होता है, कॉन्सेप्ट पढ़ते टाइम हमारा स्पीड थोड़ा स्लो होता है और जिसकी वजह से क्वेश्चन में टाइम नहीं लगते हमारा, तो ज़्यादा टाइम हमारा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने में लगते हैं। कॉन्सेप्ट नोटिंग में जो टाइम होता था वो हमारा सेव हो जाएगा यहाँ से। टोटल 250 आवर्स के अराउंड लेक्चर्स जाना चाहिए और ये इफेक्टिवली भी रहा क्योंकि अब नोटिंग करने में जो टाइम जाता था वो टाइम हमारा सेव हो जाता है। तो अगर आपको एग्जाम्पशन लाना है, एक ही काम क्या करना है, क्लास के बाद हर दिन एक घंटे देंगे, जब तक हम हॉस्पिटल के बेड पे ना लेटे हो ना तब तक क्लास मिस नहीं करेंगे और आके पढ़ेंगे। लाइव वाले जितने भी है लाइव ही ज्वाइन करेंगे, रिकॉर्डेड नहीं देंगे। बैकअप की बात कर रहे हो, मैंने पिछले बैच में बैकअप देना ही बंद कर दिया था, सब आलसी हो गए थे, सर आज छूट गया मैं सोया रह गया, कोई बात नहीं आप बैकअप दे दीजिएगा, मैं डे टाइम में देख लूंगा, मैं बैकअप नहीं दे रहा हूँ। लाइव वाले को याद रखिएगा, दो दिन बाद के बैकअप मिलेगी आपको। आपको जिसको भी लाइव है लाइव ही देखना है। अगर मजबूरन किसी का रह गया तो आप मुझे पहले इन्फॉर्म करोगे एडवांस में एक दिन कि सर मेरा क्लास छूटने वाला है, मैं उसको पर्सनली बैकअप दूंगा, लेकिन आपके पोर्टल पे कंटेंट ब्राउजर पे बैकअप नहीं मिलेगा, याद रखिएगा, टू टू थ्री डेज तक, ठीक है। आपको अच्छा लगे बुरा लगे, अगर ज़्यादा दिक्कत होगा कन्वर्ट रिकॉर्डेड में कन्वर्ट करा लीजिएगा। वैसे भी सेवेंटी परसेंट रजिस्ट्रेशन हमारा सारे किस में, रिकॉर्डेड में। आप भी रिकॉर्डेड देखो, फिर लाइव और फेस टू फेस की क्या दिक्कत। लाइव और फेस टू फेस की एक ही बेनिफिट होता है, आपकी कॉन्टिन्यूटी मिलती है, कुछ भी चीज़ मिस नहीं होता है, और आपके पास चॉइस नहीं कि हम ये हम पढ़े या ये हम ना पढ़े, पढ़ना ही पड़ेगा जो आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। इतना कमिटमेंट करेंगे, एग्जाम्पशन कहीं नहीं जाएगा, ये चीज़ आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरे तरफ से। और नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट इस चीज़ों को अचीव किया हुआ है। आप भी अगर करना चाहते हो तो दो ही चीज़ों को याद रखेंगे, ठीक है। अब बढ़ते आगे हम लोग फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट पे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट नाम ही बता रहे कि हम क्या है। फॉरेन करेंसी का एक्सपोजर का मतलब रिस्क और उस रिस्क का मैनेजमेंट। सबसे पहले रिस्क जब हम बोलते हैं तो रिस्क बोलते ही इंसान के दिमाग में क्या आता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉस, लॉस होने की पॉसिबिलिटी को लोग मान के चलते हैं रिस्क, जबकि ऐसा नहीं है। अगर ऐसा हमेशा लॉस से ही लोगों को अगर लिंक करना होता तो फिर रिस्क लेता क्यों है कोई इंसान? सोचने वाली बात है। रिस्क आप क्यों लेते हो? लॉस करने के लिए नहीं। जहां रिस्क इन्वॉल्व होते वहां पे आपका रिटर्न भी इन्वॉल्व होते हैं। हम रिस्क इसलिए लेते हैं कि हम ज्यादा रिस्क लेंगे तो हमारा रिटर्न भी क्या होगा, ज्यादा होगा। इसीलिए रिस्क को सिर्फ लॉस से लिंक नहीं करेंगे, हमेशा बोलेंगे ज्यादा लॉस तो ज्यादा प्रॉफिट। इसकी जो पॉसिबिलिटी है उस चीजों को हम लोग किस चीज से लिंक करते हैं, रिस्क से। तो फॉरेन एक्सचेंज में रिस्क कैसे अराइज होता होगा, सोचो। फॉरेन करेंसी में रिस्क कैसे अराइज होगा, यानी कि फॉरेन करेंसी के रेट फ्लक्चुएशन। इतना तो आपको क्लियर है कि अगर कोई भी ट्रांजैक्शन फॉरेन करेंसी से लिंक हो तभी जाके ये फॉरेन करेंसी का रिस्क अराइज होगा। एक्सपोजर मतलब रिस्क होता है। कैसे आप सोचो, अगर आपको किसी को मान लीजिए अभी कोई हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि अच्छा चलो आपको मैं कोई टेस्ट लेता हूं और या चलो जो भी कुछ एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं हम लोग, और उसमें हम ये कहते हैं कि कुछ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आपको जो पेमेंट करनी है ना वो समथिंग कुछ मान लीजिए आपको कहता हूँ कि पाँच के जी टमाटर आपको पे करनी है अगर आप शर्त में हारते हो तो, ठीक है। और अगर शर्त में जीतते हो तो आपको फाइव के जी टोमेटो मिलेगा, क्योंकि अब हर जगह तो एग्जाम्पल में यही आते हैं। अब यहाँ पे क्या आता है, ध्यान से सुनिएगा। जैसे ही आपके रिस्क किससे लिंक हो जाता है, टोमेटो से, तो अब आपकी नजर देखना है, अब आपको लेने देने की बात हो गई ना, तो अब आपकी नजर उसके प्राइस पे जरूर रहेगी। किसके प्राइस पे? टोमेटो के प्राइस पे। क्यों? क्योंकि हमारे शर्त किससे लिंक हो गई, टोमेटो के साथ। अगर वो महंगा हो जाता है तो आपको फायदा होगा। कब? कब? जब आप शर्त में जीतोगे। क्यों? क्योंकि फाइव के जी टोमेटो जो आपको मिला है वो महंगे रेट वाले मिला है। अगर आप शर्त में जीते होगे तो आप एक्सपेक्ट कर रहे होगे कि अरे टोमेटो तो फाइव हंड्रेड का हो जाए। क्यों बताओ? फाइव हंड्रेड पर के जी हो जाएगा तो सर तो मुझे फाइव, फाइव के जी टोमेटो देंगे। अच्छा फाइव हंड्रेड और फाइव के जी, और ये टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की सामान मेरे पास आएंगे। जबकि वही शर्त में हारने वाले होगे तो आपके दिमाग में क्या आता रहेगा, अरे काश टोमेटो क्या हो जाता, सस्ता हो जाता। यानी कि आपकी अगर एक्सपोजर टोमेटो से लिंक है तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, टोमेटो कभी सोच रहे हो कि महंगा हो जाए, कभी सोच रहे हो कि टोमेटो हमारा सस्ता हो जाए। लेकिन आप हमारे शर्त के अंदर टोमेटो के अगर कोई इन्वॉल्वमेंट ना हो तो क्या आप कभी नजर भी डालोगे कि क्या हो रहा है? मान लो आप खाने में टोमेटो यूज नहीं करते, तब की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप हॉस्टल में खाते हो, आपको क्या फर्क पड़ता है, वो सब्जी में टोमेटो डाले या ना डाले, हमें कोई फर्क पड़ता है? नहीं फर्क पड़ता है। क्या आपको कोई फर्क पड़ता है अभी दो सौ रुपये पर केजी है या पाँच सौ रुपये पर केजी है? नहीं फर्क पड़ता है। इसका मतलब जिस चीजों का हमारा एक्सपोजर जिस चीजों से लिंक होते हैं उस पर हमारा ध्यान होता है। अब देखिए फॉरेन करेंसी जैसे ही आपके ट्रांजैक्शन के अंदर इन्वॉल्व होगी, किसी को डॉलर देना है या किसी से डॉलर लेना है, जैसे हमने बोला अभी आपको, या तो टोमेटो आना है या टोमेटो किसी को देना है। जब आना था तो सोच रहे थे महंगा हो जाए, <coughs> यही सोच रहे थे ना, और जब जाना है तो सोच रहे सस्ता हो जाए। अब मान लो वही टोमेटो आपके लिए डॉलर है, किसी को डॉलर आपको पे करना है, आप क्या सोच रहे होंगे, सस्ता हो जाए। अगर डॉलर आपके पास आ रहा होगा तो क्या सोच रहे होंगे, महंगा हो जाए। इसका मतलब क्या हो गया, डॉलर यहाँ पे सामान है, याद रखिए आपके लिए। बोलोगे क्यों, डॉलर एक करेंसी है, आपके लिए करेंसी नहीं है, आपके लिए वो एक सामान, एक कमोडिटी है। इसका रीजन ये है क्योंकि आपके पास वो है नहीं, आपको खरीदने पड़ेंगे। आपको किसी को देना है तो खरीदने पड़ेंगे, अगर आपके पास आएगा आप सेल करोगे, बेचोगे, वो सामान है आपके लिए। इवन आप रख भी नहीं कर सकते हो, गवर्नमेंट आपको अलाउ भी नहीं करता है उसको होल्ड करने के लिए। आपको कहते हैं हम होल्ड नहीं करने देंगे आपको। अगर आज आपके पास हंड्रेड डॉलर आ जाए गवर्नमेंट क्या कहते हैं, वो जाके बैंक में रखो या उसको एक्सचेंज कराओ, आपको रखने नहीं देंगे। अब बोलोगे नहीं सर, हमने तो पढ़ा था फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के अंदर कि दो हज़ार डॉलर की इक्विवेलेंट अमाउंट तो रख सकते हैं। रियल लाइफ में टू थाउजेंड डॉलर आपको अलाउड है। मान लीजिए कहीं से आपके जो रिलेटिव है वो कुछ डॉलर कर, अर्न करके लाता है, टू थाउजेंड तक आप होल्ड कर सकते हो। लेकिन SFM के अंदर हम एक डॉलर भी होल्ड नहीं करेंगे, याद रखिएगा। अगर यहाँ पे टू थाउजेंड से मान लीजिए कम के अमाउंट के इनवॉइस करेंसी आ गए तो फिर तो आप बोलोगे लो इसमें रिस्क ही नहीं होता, हम होल्ड कर सकते हैं, वो दिक्कत आ जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको इस चैप्टर के अंदर करना के मैं आपको बैक, बैकग्राउंड दूं तो फॉरेन करेंसी फ्लक्चुएट होते हैं, उससे आपका रिस्क अराइज होता है और उस रिस्क को मैनेज करना ये पूरे चैप्टर का हमारा ऑब्जेक्टिव है। बात समझ में आ गई? तो यही चीज़ हमने यहाँ पे लिख के दिया है। देखिए अब थोड़ा सा रीड करना भी आप लोग शुरू करेंगे, आपके पास प्रिंट आउट होंगे। अभी जिसके लाइव बैच वाले सब है उनके पास मैंने पीडीएफ आपको शेयर कर दिया है, वो पीडीएफ से मोबाइल में ही आप थोड़ा सा लिंक करते रहेंगे। कल से आप लोग प्रिंट आउट करा लीजिएगा, ठीक है। एक पेज पे दो प्रिंट कराइएगा ताकि थोड़ा सा कॉस्ट सेव हो जाए आपका। Foreign currency risk arises when transaction takes place between two parties of different countries and settlement is to be made in foreign currency. ध्यान से रखिएगा क्या मैंने लाइन लिखा है। ये रिस्क कब आते हैं, जब आपको सेटलमेंट किस करेंसी में होना चाहिए, फॉरेन करेंसी में। अगर टोमेटो लेना देना है तभी रिस्क आएगी। अब मैं ये बोल दूं कि नहीं चलो ऐसा करते हैं, हम लोग शर्त लगाते फाइव के जी टोमेटो का जो अमाउंट होंगे ना वो सेटलमेंट करेंगे। अच्छा आज दो सौ रुपये पर केजी है तो टू हंड्रेड पर के जी, फाइव के जी वन थाउजेंड रुपीज होते। हमने फिक्स कर लिया मान लीजिए किसी शर्त के अंदर, और वो शर्त में हम कहते हैं कि आप जीतते हो तो मैं वन थाउजेंड दूंगा और अगर आप हारते हो तो आप मुझे दोगे। तो हुआ क्या मुझे बताइए, यहाँ वन थाउजेंड अगर लेना देना है तो अब टोमेटो का प्राइस इररिलेवेंट। सोचो कैसे, क्योंकि हमने तो फिक्स कर लिया पहले ही, अमाउंट कितना फिक्स कर दिया वन थाउजेंड। अब अगर मान लीजिए टोमेटो का प्राइस फाइव हंड्रेड पहुंच जाए, क्या फर्क पड़ता है हमें? नहीं फर्क पड़ता, क्योंकि देना लेना कितना है वन थाउजेंड रुपी। मीन्स हमारा रिस्क तभी अराइज होगा जब लेने देने वाले काम क्या करना है, टोमेटो। और ऐसा भी नहीं है कि ऐसा नहीं कि हम टोमेटो अभी खरीद लेते हैं और होल्ड कर लेंगे और जिस दिन शर्त जीतेंगे हारेंगे उस दिन देंगे, तब तक खराब हो चुका रहेगा आपका। इसीलिए आपको खरीदना भी कब पड़ेगा, जब हम शर्त के अंदर जो एक कुछ रिजल्ट आ जाएंगे। एग्जैक्टली वही चीज है यहाँ पे। जब हम फॉरेन करेंसी के जो ट्रांजेक्शन दो पार्टी के बीच में होते हैं, जैसे आगे हमने दिखा रखा है यहाँ पे, तो उनके बीच में क्या होता है, टाइम गैप आ जाते हैं। मान लीजिए आज आपने कुछ इंपोर्ट किया, पेमेंट कब करोगे? आज नहीं करते, पेमेंट करेंगे सिक्स मंथ के बाद। तो हमें डॉलर कब देना होगा? सिक्स मंथ के बाद। तो जब आप सिक्स मंथ बाद अगर डॉलर दोगे तो डॉलर कब खरीदना पड़ेगा आपको? सिक्स मंथ बाद। और वहां पे महंगा हो गया तो नुकसान होगा। जैसे टोमेटो महंगा हो गया और टोमेटो देना पड़ेगा तो नुकसान, वैसे डॉलर देना है और डॉलर महंगा हो जाए तो नुकसान, ठीक है। और अगर मान लीजिए डॉलर आना है और डॉलर महंगा हो जाए तो फिर फायदा। तो एग्जैक्टली वही चीज कह रहे कि आपकी जो सेटलमेंट होनी चाहिए वो किस करेंसी में होना चाहिए, फॉरेन करेंसी के अंदर। हमारे फॉरेन करेंसी का ट्रांजैक्शन कैसे कैसा हो सकता है, जल्दी बताइए। सोचो, इसको रीड भी करते रहेंगे, ठीक है, सामने आप सोचो फॉरेन करेंसी का ट्रांजैक्शन हमारा क्या क्या हो सकता है, सोचो। एक इंपोर्ट हो सकते हैं, एक्सपोर्ट हो सकते हैं। क्या सिर्फ इतना ही ट्रांजैक्शन फॉरेन करेंसी का होता है? नहीं, और क्या क्या होता है बताओ। मान लीजिए फॉरेन करेंसी में लोन ले लिया तो भी तो रिस्क आ गए ना। कैसे? क्योंकि सामने वाले को लोन हमें रिपेमेंट नहीं करना होगा, फॉरेन करेंसी में पेमेंट करेंगे, लिंक आ गए। मान लीजिए कहीं पे हम फॉरेन कंट्री में जाके कोई इन्वेस्टमेंट कर दिया, वहां का लैंड खरीद लिया, बोलोगे लैंड नहीं खरीद सकते, ठीक है, वहां का किसी कंपनी का शेयर खरीद लिया, इन्वेस्टमेंट भी तो हो गई ना। लोन लेना फॉरेन करेंसी में, फॉरेन करेंसी में इन्वेस्ट करना या एक्सपोर्ट इंपोर्ट, मेजर आपको इतने ही ट्रांजेक्शन आपको मिलेगा, या कुछ आपको सब्सिडियरी का ट्रांजेक्शन भी मिलेंगे। होल्डिंग कंपनी यूएस में है, सब्सिडियरी कंपनी इंडिया में है, तो इन दोनों के बीच में भी लेन देन होते रहते हैं, तो वहां पे भी अपने ग्रुप कंपनी के ट्रांजेक्शन्स भी कुछ आ जाते हैं जो फॉरेन करेंसी में होते हैं, वो भी आपका कुछ क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन आपके फॉरेन फॉरेन करेंसी के अंदर इसी तीन पे मिलेगा, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, इन्वेस्टमेंट या लोन। ठीक है, रिस्क जो होता है हमने अभी बात कर लिया, रिस्क की जब भी बात करेंगे तो रिस्क मेजरमेंट होती है फ्लक्चुएशन से। रिस्क कहाँ से आई? टोमेटो के प्राइस से। याद रख लेना, दुनिया में रिस्क कैलकुलेशन करने की एक ही तरीका है, फ्लक्चुएशन को मेजर करना, उसके अलावा कोई तरीका ही नहीं है। सोचो, मैं कहता हूं स्टॉक मार्केट कितना रिस्की है, क्या चीज पर डिपेंड करता है, सोचो आप। इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट रिस्की होता है, होता है, क्यों लगता है आपको? थोड़ा जल्दी बोलना है, क्लास में आके पढ़ने का यही फायदा है कि आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इंटरेक्ट कर सकते हो, यही फायदा है। जो कि लाइव वाले पढ़ तो सकते हैं, मेरे को सुन तो सकते हैं लाइव, लेकिन मेरे साथ बात नहीं कर सकते हो लाइव। हाँ, क्वेरी होगा जरूर पूछ सकता है लाइव, लेकिन बात नहीं कर सकते। आपके साथ बेनिफिट क्या है, आप मेरे साथ बात कर सकते हो। हाँ जी, मैंने क्या बोला अभी कि जब भी हम कभी रिस्क की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि देखो बैंक में फिक्स डिपॉजिट करना कम रिस्की है, स्टॉक मार्केट में पैसे लगाना बहुत रिस्की है। ये रिस्क मेजर करना है हमें, कैलकुलेट करना है। कहाँ कैलकुलेट करेंगे बताए? पोर्टफोलियो चैप्टर के अंदर। रिस्क कैलकुलेशन वाले काम हम पोर्टफोलियो चैप्टर में करेंगे क्योंकि वो हमारा पूरा स्टैटिस्टिक्स है, रिस्क निकाल के देता है। लेकिन मान लीजिए रिस्क निकालना भी है तो उसका इनपुट डेटा क्या होना चाहिए, एटलीस्ट इतना तो पता हो। हम आपको कहते हैं कुछ कैलकुलेट करो, कैलकुलेशन नहीं भी आता है तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि निकालने के लिए चाहिए क्या मुझे, हाँ या ना। जब भी हम बात करते हैं कि स्टॉक मार्केट ज्यादा रिस्की है तो क्या सोचते हैं पता है, हम अगर अभी पैसे हम डाल देते हैं, मान लीजिए अडानी एंटरप्राइजेस की बात करते हैं, अडानी ग्रुप की तो न्यूज पहले सुना ही होगा आप लोगों ने, हाँ या ना। हाँ, अब इतना भी जीरो आ, क्या कहते हैं नॉलेज नहीं होना चाहिए फाइनेंशियल मार्केट को रिलेटेड, रिलेटेड। कुछ दिन पहले आपने देखा ही था, कुछ रिपोर्ट आ गई अडानी एंटरप्राइजेस का, कुछ फिरंगी ने रिपोर्ट दे दी है, कह रहे हैं उसकी वजह से बेचारे 3000 समथिंग का शेयर 1000 तक टूट गए एक हफ्ते के अंदर। बट फिर भी अभी थोड़ा सा क्या हुआ, स्टेबल हुई है। मान लीजिए उसी टाइम पे किसी ने अडानी एंटरप्राइजेस में पैसे लगाए होते तो आपके पैसे सीधा 50% क्या उससे भी ज़्यादा का लॉस हो चुका होता। और मान लीजिए कुछ लोगों ने 1000 के आसपास जब पहुंचे थे, 1100 के आसपास, उस टाइम किसी ने लगाया तो आज उसको 150% प्रॉफिट भी हो चुकी है, जो कि क्या उसको फिक्स डिपॉजिट करके होता क्या? मान लीजिए कोई शेयर प्राइस था, वैसे तो 4000 के आसपास गए होते, 3300 के अराउंड से कुछ गिरना शुरू हुआ, ये गिर के आ गए 1050 पे पहले आए, 1100 पे आए, ठीक है। याद रखना मैं मार्केट में एक्टिव नहीं हूँ पिछले एक डेढ़ साल से, ठीक है, क्योंकि मेरे को लत नहीं लगा हुआ है। जब मुझे मार्केट नहीं आता था उस टाइम टाइम होते थे, मैंने टाइम दिया। आज मेरे पास, मुझे पता है मुझे मार्केट आता है, तो अब मुझे क्या करना है, जब आता है तो क्या करेंगे, आप जाके वहाँ पैसे कमाएंगे। लेकिन मार्केट के साथ होता क्या है कि जब एक बार हम उसमें घुसते हैं तो 9:15 से 3:30 आप किसी से बात भी नहीं कर सकते हो अगर आप डेरिवेटिव मार्केट में ट्रेड करते हो। और उतना टाइम मेरे पास कभी मिला नहीं पिछले डेढ़ दो साल में, तो बिल्कुल ही हम आउट ऑफ द मार्केट ऐसे समझ जाइए। ये प्राइस मुझे इसलिए याद है क्योंकि उस बैच, वो मेरा बैच चल रहा था। जैसे अभी आप पढ़ रहे हैं ना हम लोग, अब मेरे को मार्केट पता रहेगा कितने दिन, जब तक आपकी बैच चलेंगे तब तक मेरे को मार्केट पता रहेगा, क्योंकि हमारा पूरा का पूरा कोर्स ही उससे लिंक है। अब मैं उससे लिंक करूंगा तो ना जानते हुए भी मेरे को एनएससी की वेबसाइट पे जाना ही पड़ेगा, न्यूज़ देखना ही पड़ेगा, उसकी क्या हो जाता है अप टू डेट हो जाते हैं। तो उस टाइम बैच चल रहा था, ये सारा चीज़ प्राइस इसलिए मुझे याद है क्योंकि हमने भी सोचा था कि चलो एंट्री ले लेते एक दो बार, इसीलिए एक एक करके प्राइस मुझे याद है। मान लीजिए किसी ने यहाँ पे बाई किया होता, क्या होता जल्दी से बताएंगे, नुकसान। और किसी ने यहाँ पे एंट्री ले लिया तो आज भी चल रहा है इसका प्राइस 2400 का राउंड है शायद अभी, ठीक है। तो अब आप मुझे बताइए, बाई किया 24 के अराउंड चला, ओह मजा आ गए। ये मजे लेने के लिए इतना आपने रिस्क भी तो लिया था, क्या पता ये 500 पे चला जाता, कौन जानता था। जैसे एस बैंक का नाम सुना होगा आपने, 400 का शेयर 5 रुपये समथिंग पे आए, यानी कि 6 रुपये तक पहुंचे हुए। अभी कितने पे चल रहा है? 17, 70, वही तो मैं कह रहा हूँ 70 कैसे पहुंच जाएगा। 17 अभी भी मेरे पोर्टफोलियो में पड़ा होगा, उसकी शायद बाइंग प्राइस अभी भी 114 रुपये का राउंड है मेरे बाइंग प्राइस, ठीक है। 35,000 के अराउंड का इसमें इन्वेस्टमेंट होगी, तो अभी पड़ा हुआ, देखते भी नहीं कभी कुछ, तो वो चीज़ है। तो आप मुझे बताइए, कौन जानता था कि 400 की शेयर प्राइस तो 6 रुपीज़ तक पहुंचे थे ना, कौन जानता था कि ये 1100 पर रुक जाएगा, उससे नीचे भी तो जा सकते थे। तो आपने बाई किया था तो रिस्क लिया था ना, रिस्क किस बात का लिया था कि लॉस मेरा हो सकता है, लेकिन रिस्क ले क्यों रहे हैं, क्योंकि ऊपर भी तो जा सकते हैं। तो आप मुझे बताइए, मैं कहता हूं मेजरमेंट करके दो मुझे रिस्क, कैसे मेजर करोगे, ये मेजरमेंट कैसे करोगे आप?
कितना रिस्क है कैसे मेजर करोगे? चलो मैं दो कंपैरिजन देता हूं। रिलायंस इंडस्ट्रीज आपके सामने है, एक है आपके पास अडानी एंटरप्राइजेस, दोनों में कौन ज्यादा रिस्की? अडानी। कैसे? क्योंकि उसकी शेयर प्राइस बताऊं, उस टाइम जब हिंडनबर्ग की जब रिपोर्ट आई थी, हिंडनबर्ग जो आपका एक जो फॉरेन की शॉर्ट सेल फॉर्म है, उन्होंने अलग अलग कंपनी को टारगेट करके अपना रिपोर्ट देते रहते कि मैंने इसमें इतने सारे ऑब्जर्वेशन है, इतने सारे बुराई है, जिससे मुझे लगता है कि इनके फ्यूचर जो है खतरे में है, वो लिख के देता है। और जिसका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड अच्छे होते हैं उन पे लोग भरोसा भी कर लेते हैं। तो उन्होंने पास्ट में ऐसे तीन चार कंपनी का रिपोर्ट निकाला था जिसकी शेयर प्राइस बिल्कुल वर्थलेस हो गए, तो लोगों को लगा कि अरे इसने जो बोला है वो तो आज तक पास्ट में क्या है, सही है, तो भरोसा हो गई लोगों को। और एकदम से पंद्रह पंद्रह परसेंट क्या थर्टी फाइव परसेंट तक एक दिन में शेयर टूटा हुआ है, एक दिन में थर्टी फाइव परसेंट डाउन, है ना। तो ये चीज आ जाता है। तो हम कह रहे हैं कि उस टाइम पे अडानी एंटरप्राइजेस के लिए फ्लक्चुएशन सेवन परसेंट नॉर्मल था, अरे नॉर्मल के दस परसेंट नॉर्मल था उसके लिए। अभी मार्केट ओपन होते थे एक मिनट के बाद दस मिनट दस परसेंट नीचे, और अगले ही मिनट जो होते दस परसेंट ऊपर, इतने फ्लक्चुएशन थी। तो वैसे स्टॉक में पैसे लगाने से इमीडिएट आपको बहुत ज्यादा फायदा भी हो सकता है, तो इमीडिएट क्या हो सकता है, बहुत नुकसान भी हो सकता है। अब रिलायंस इंडस्ट्री में चले जाओ, अभी पैसे लगा लो, इतना तो भरोसा है कि आज के आज दस परसेंट लॉस मेरा नहीं हो सकता, और अभी के अभी दस परसेंट फायदा भी नहीं हो सकता। और जाके बैंक में फिक्स डिपॉजिट कर लो, ना मेरे पैसे डूबने वाला है, ना मेरे पैसे दोगुना होने वाला है, धीरे धीरे आराम से छः सात परसेंट का इंटरेस्ट मुझे देते रहेंगे और बढ़ते रहेंगे, तो उसमें कोई रिस्क नहीं है क्योंकि फ्लक्चुएट नहीं करेगा। रिलायंस कम रिस्की है क्योंकि कम फ्लक्चुएट करेगा, अडानी एंटरप्राइजेस बहुत ज्यादा रिस्की उस टाइम के लिए। अभी तो मुझे नहीं पता कितने फ्लक्चुएट करता है, वो तो कल भर ऐसे ही देख रहा था, कुछ डेटा निकाल रहे थे वहां से एनएससी के कहाँ पहुंचे कह के देखा, तो मैं देखा ट्वेंटी फोर हंड्रेड के अराउंड पहुंच चल, चल रहे हैं। तो अभी कितना फ्लक्चुएशन है मुझे नहीं पता, लेकिन उस टाइम का जो डेटा था वो बहुत ज्यादा रिस्की था। तो रिस्क कहाँ से आई जल्दी बताइए। एक वर्ड, अगर कभी भी मैं रिस्क की बात करूं तो दिमाग में एक ही चीज आना चाहिए, फ्लक्चुएशन। और यही चीज मैंने पहले भी बोला है, फॉरेन करेंसी फ्लक्चुएट करेगा इसीलिए रिस्क अराइज होगी, और उस फ्लक्चुएशन से हम कैसे बचे वो हमें सीखना है, बस सिंपल इतना ही काम करने पूरे चैप्टर के अंदर। यहां देखो, फॉरेन करेंसी का रिस्क मेजर करने के लिए करेंसी का फ्लक्चुएशन मेजर करना होता है। ज्यादा फ्लक्चुएशन होगी ज्यादा रिस्क है, कम फ्लक्चुएशन होगी कम रिस्क है, कोई फ्लक्चुएशन नहीं है कोई रिस्क नहीं है। अब बोले ये कैलकुलेशन करके दो, हम बोलेंगे वेट करो, अब कब तक का इंतजार करो, पोर्टफोलियो चैप्टर तक की इंतजार करो। तो ये बोला है कि देखिए रिस्क की कैलकुलेशन की अगर बात करेंगे तो हम लोग पोर्टफोलियो मैनेजमेंट चैप्टर, ठीक है, कैलकुलेशन नहीं आता है लेकिन समझ तो आई कि रिस्क होता क्या है, होता कहां से अराइज होती है, इतना तो पता चला। कोई पूछते है कि रिस्क बताओ कैसे, तो हम बोलें कि देख भाई किस चीज का रिस्क, हर चीजों का रिस्क अलग होता है।
तो रिस्क अगर हम बोलेंगे तो हम बोलेंगे देखो इन्वेस्टमेंट के रिस्क की बात करेंगे तो इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा, इस बात का रिस्क मतलब फ्लक्चुएशन। करेंसी के रिस्क पे हमें भी बहस करना है तो करेंसी, जो करेंसी बहुत ज्यादा अप डाउन होगा वो बहुत ज्यादा रिस्की, जो करेंसी कम अप डाउन होंगे वो कम रिस्की, ठीक है। क्योंकि ज्यादा फ्लक्चुएट होंगे तो ज्यादा फायदा ज्यादा नुकसान दोनों हो सकता है, कम फ्लक्चुएट होंगे तो कम फायदा कम नुकसान होंगे, और कोई फ्लक्चुएशन ही नहीं है तो कोई रिस्क ही नहीं है। In this chapter, our objective is to minimize currency fluctuation risk by taking corrective action, which is also termed as hedging. याद रखना, अपने आप को बचाना, रिस्क को बचाने के लिए जो करेक्टिव एक्शन लेते हैं ना, उसको फाइनेंस के टर्म में हेज करना बोलते हैं, हेजिंग बोलते हैं इसको। तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव रहता है यहाँ क्या पता है, हेज करने का, ठीक है। Following are some hedging techniques, ये इतने सारे टेक्निक्स है, बस सुन लीजिए भूल जाइए, कोई दिक्कत कुछ नहीं करना है आपको, अभी अभी कुछ पता ही नहीं चलेगा क्या लिखा है, ठीक है। ऐसे ही फॉर्मेलिटी ऐसे समझ जाओ कि हमने क्या कर दिया अभी आपको। ये कुछ, ये एक ऐसा टेक्निक है जिससे हम जो फ्लक्चुएशन वाले लॉस और गेन को हम लोग क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। मनी मार्केट हेज भी एक टेक्निक है जिससे ये लॉस होने वाले या गेन होने वाले इसको हम लोग सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तो हेजिंग का टेक्निक्स हो गए ये सारे, ये सारे हम लोग पढ़ेंगे उसके अंदर डेरिवेटिव में, ये दोनों पढ़ेंगे यहाँ पे, ये सॉरी चारों। Regulator of foreign currency, India में फॉरेन करेंसी को दो एंटिटी रेगुलेट करते हैं, एक है आरबीआई और एक है फेडाई, foreign exchange dealers association of India. ये एक आपको सेक्शन 25 में रजिस्टर्ड कंपनीज है। ये जो है आपका एक 1956 कंपनी एक्ट के अंदर, अब तो 1956 वो तो पहले हो रखा था, अब तो आपको क्या कहते हो, अब 2003 कहते हो ना, सॉरी 13, हाँ 2013, लेकिन ठीक है वो पहले का जो पहले जिस टाइम कंपनी उस टाइम का रजिस्टर्ड है, तो हम ऐसे ही लिख दिए, अभी भी लिखा होता है यही मिलते हैं आपको। तो सेक्शन 25 के अंदर के एक कंपनी है आपका फेडाई, जो कि छोटे छोटे ट्रांजेक्शन्स को रेगुलेट करते हैं, और आरबीआई जो होते हैं सारे बड़े ट्रांजेक्शन्स या कमर्शियल बैंक जितने बैंक्स वगैरह को जो भी रेगुलेट करने सारे काम कौन करता है, आरबीआई। तो आपको कहीं कहीं पे क्या होगा, फेडाई के रूल के मुताबिक ये चीज है, आरबीआई ने ये चीज किया कि आरबीआई इस चीजों को रेगुलेट करे, तो बड़े ट्रांजैक्शन को आरबीआई रेगुलेट करते हैं, छोटे छोटे ट्रांजैक्शन को कौन रेगुलेट करते हैं, फेडाई। जैसे आज मान लीजिए कोई एक जनपथ, अब ऐसे नाम लेंगे तो कुछ लोगों को बाहर वाले होंगे पता ही नहीं चलेगा। कनॉट प्लेस तो सबने सुना होगा, दिल्ली के हार्ट बोला जाता है कनॉट प्लेस को, उसी के बगल में एक रोड है जनपथ, वहाँ पे छोटे छोटे कुछ गिफ्ट आइटम्स वगैरह या कुछ ऐसे यूनिक आइटम्स वगैरह आपको मिलेंगे छोटे छोटे। और वहाँ पे देखना वो छोटे छोटे दुकानदार भी क्या करते पता है, वो बोर्ड लगा के बैठा होता है, आज हम इस करेंसी का इस रेट पे एक्सेप्ट करेंगे। यानी कि वो सारे जो दुकानदार है वो क्या करते हैं, फॉरेन करेंसी भी एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि फॉरेनर आते घूमने जाते कनॉट प्लेस तो जाते ही हैं। वो अगर इस रोड में अगर गुजर गए वो और वो मेरे पास सामान खरीदने अगर आ गए तो मैं उनसे डॉलर भी एक्सेप्ट कर लूँगा, मैं उनसे यूरो भी एक्सेप्ट कर लूँगा। तो जितने करेंसी वो एक्सेप्ट करेगा ना उसको बोर्ड पे लगा के बैठा होता है, रेट भी लगा रखा होता है। अब आप मुझे बताइए, ये जो दुकानदार वगैरह जो फॉरेन करेंसी एक्सेप्ट कर रहा है उसने परमिशन लिया हुआ, ऐसे नहीं कर सकता है। आज आप मान लीजिए एक मोबाइल शॉप किसी ने खोला होगा, वो उसके पास कोई डॉलर देगा, वो डॉलर एक्सेप्ट नहीं कर सकता है, उसके रूल में नहीं, वो फेमा अलाउ नहीं करता है उनको एक्सेप्ट करने के लिए। बात समझ में आ गई? क्योंकि फॉरेन करेंसी को बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट कर रखा है गवर्नमेंट, आपके तक जाने नहीं देता देना चाहता हो। अगर मान लीजिए कोई इंडिविजुअल लेके बैठ जाएगा तो फिर गवर्नमेंट के पास डिटेल कैसे आएगा, सोचो आप, है ना, इसीलिए आपको अलाउ नहीं करता है। तो वो चीज़ जो होगा ना वो फेडई से परमिशन, फेडई उसको परमिट करते हैं। और देखना जितने भी लोग फॉरेन करेंसी एक्सेप्ट करते हैं ना, उसको वीकली या फोर्टनाइटली उसको रिपोर्ट सबमिट करना होता है कि हमने पिछले सात दिन में ये ये करेंसी इस इस डिनोमिनेशन का रिपोर्ट हमने कलेक्ट किया है जो कि मैंने बैंक में जमा कर दिया, ये बताना होता है। बात समझ में आ गए? तो ये सारे जो छोटे छोटे ट्रांजेक्शन से कौन रेगुलेट करता है, फेडई। आपको आगे फेट ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कुछ लंबा चौड़ा सा कुछ रूल्स पढ़ने होते हैं, वो सारे किसने बना रखा है, फेडई ने। और हर एक कंट्री के जो करेंसी होते हैं वो सेंट्रल बैंक रेगुलेट करते हैं हर एक कंट्री का। जैसे इंडिया में कौन रेगुलेट किया, आरबीआई। नेपाल में कौन रेगुलेट करेंगे, नेपाल राष्ट्र बैंक वहां का। जैसे यूएस के करेंसी को कौन रेगुलेट करेगा, डॉलर को, फेडरल रिजर्व, जिसको फेड बोलते हैं नॉर्मली, फेडरल रिजर्व, है ना। जैसे यूरो को कौन कंट्रोल करेगा, अब यूरो तो किसी एक कंट्री की करेंसी नहीं है, यूरो को यूज करने वाले आज बीस कंट्री है यूरो। तो यूरो ईसीबी बोलते हैं हम इसको, तो ईसीबी सेंट्रल बैंक यानी कि यूरोपियन सेंट्रल बैंक जो है आपका, वो कंट्रोल करते हैं किसको, आपको यूरो करेंसी को। तो जितने भी करेंसी है उसकी सेंट्रल बैंक क्या करते हैं, उसको कंट्रोल करते हैं। और देखो हम आगे फॉरेन एक्सचेंज चैप्टर में कुछ भी पढ़ेंगे, क्योंकि हमें तो दो ही चीज़ तो पढ़ना है, रिस्क कैसे अराइज होता है और रिस्क को बचाना कैसे है, दो ही चीज़ पढ़ना है पूरे चैप्टर के अंदर। रिस्क आता है फ्लक्चुएशन से, तो हम लोग फ्लक्चुएशन को मेजर तो करना है नहीं, क्यों नहीं करना है, क्योंकि कैलकुलेशन वाले काम तो हम लोग पोर्टफोलियो में करेंगे। लेकिन हाँ, हमें दिखना चाहिए कि फ्लक्चुएशन है। क्वेश्चन में बताएंगे कि दस परसेंट ऊपर जा सकता है, पांच परसेंट नीचे जा सकता है। ऐसा क्वेश्चन के अंदर आपको फ्लक्चुएशन एक्सपेक्टेशन आपको दे देंगे फ्लक्चुएशन का, और कहते हैं बताओ आप कैसे बचाओगे। तो पहले हमें यह देखना होगा कि करेंसी के महंगा होने से नुकसान होगा या सस्ता होने से, यही फ्लक्चुएशन ही आपको मेजर करना, ये आपका रिस्क है। और उसको बचाने के लिए अलग अलग टेक्निक से उसको हम क्या करेंगे, यूज करेंगे।
लेकिन हम करेंसी का रिस्क मेजर करने जाए या उसको हम हेज करने जाए, उससे पहले हमें करेंसी का तो कुछ आइडिया हो। बात समझ में आ गया? हम एकदम स्टेप बाय स्टेप चलते, बिल्कुल जीरो से। ऐसा नहीं है कि फॉरेन एक्सचेंज शुरू किया और आधे घंटे के अंदर पांच क्वेश्चन भी सॉल्व हो गए। मेरा ये कभी ऑब्जेक्टिव नहीं होता, चार क्लास तक मैं एक क्वेश्चन को भी नहीं छूते। बात समझ में आ गई? तो ये डिफरेंसेज है, आप इसको पॉजिटिव लो निगेटिवली लो, कुछ मुझे नहीं पता। लेकिन एक चीज़ तो क्लियर है, जब जब डिफिकल्ट पेपर आए हैं आज तक की हिस्ट्री में, जब भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट पेपर आए, ऑल इंडिया हाईएस्ट हमारे स्टूडेंट लेके आए, क्योंकि डिफिकल्ट पेपर में वहाँ क्या करना होता है, दिमाग चलाना होता है। और दिमाग तब चलेंगे जब आप पहले से बेस में क्या कर रखे हो, पूरे लॉजिकली उसको स्ट्रांग बना रखे हो। आज तक seven to eight times all India highest आ चुके हैं। तो हर बार देखोगे दोनों को मिला के सीए और सीएमए का, तो हर बार देखते हैं जब भी डिफिकल्ट पेपर आया हमारे स्टूडेंट हाईएस्ट लाते। जैसे आपके रिसेंट एग्जांपल अभी आपके पास है मई 2023 का सबसे ज़्यादा स्टूडेंट मार्क्स हमारे स्टूडेंट का, और वो भी उन स्टूडेंट का जिसने सबसे कम लेके आया था उससे पिछले अटेम्प्ट में। क्योंकि हम कोशिश रहते कि हमारा बैकग्राउंड के साथ पूरा चले। तो चलिए एक एक करके सोचते हैं थोड़ा सा। देखो, Class Notes के साथ पढ़ने का सिर्फ एक फायदा है, टाइम सेव होते हैं। तो नुकसान ये है कि कभी-कभी लगता है कि लोरी सुना रहे हैं और हम क्या हो जाते हैं, सो जाते हैं, है ना। तो इस चीज़ों के लिए बैलेंस करने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे एग्जाम्पल्स वगैरह होगी, जो भी कुछ होगा ना, हम इसको इस पे लिखा हुआ है आपके पास है, रफली हम लिखते हैं। आप भी एक रफ रजिस्टर रखोगे क्लास का। जैसे क्लास नोट तो है, इसके अंदर हम आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी देंगे। कौन सी सीरीज वाले क्वेश्चन जो क्लास में सॉल्व करना है, तो क्या हम क्वेश्चन का ऑडिट करेंगे? ना जी ना, अगर ऐसा करेंगे तब तो लुट जाएंगे। याद रखना, ये जो क्वेश्चन जो है हमने बोला कि आपको ये क्लास की सॉल्व करने वाले सीरीज है, इसकी सॉल्यूशन भी क्लास नोट्स में होंगे, लेकिन हम क्लास नोट से रेफर नहीं करते इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन, वो हम सॉल्व करते हैं। कॉन्सेप्ट पढ़ते समझते हैं, कॉन्सेप्ट समझने के बाद उसको नोटिंग नहीं करते हैं, लेकिन जब कॉन्सेप्ट खत्म हो जाते, जब क्वेश्चन सॉल्व करने की बारी आते, तो हम क्लास नोट को साइड कर देते हैं। सॉल्यूशन है, पढ़ते हुए टाइम इसी से पढ़ना है, आपकी रजिस्टर यही है, समझ में आ गई बात। लेकिन क्लास में आपको बैठ के सॉल्व करना है, तो एक रफ रजिस्टर आपका बनता रहेगा। बात समझ में आ गई? रफली हम सॉल्व करेंगे ताकि थोड़ा सा टाइम क्या हो जाए हमारा, सेव हो जाए, क्योंकि प्रेजेंटेशन में भी तो टाइम लगती है ना। तो अगर हम प्रेजेंटेशन थोड़ा सा स्किप करेंगे तो क्या हो जाएगा, टाइम तो सेव होगी। तो वो प्रेजेंटेशन थोड़ा सा स्किप करके टाइम थोड़ा सेव करेंगे और यहाँ पे क्या होगा, कंप्लीट सॉल्यूशन आपका इधर मिलेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन एक एक करके देखते हैं। इसीलिए रफ रजिस्टर तो आपका वैसे भी बनेगा, क्योंकि कुछ लोगों को स्टार्ट बाद में डाउट रहते हैं कि सर हम पढ़े कैसे।
कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट को यहाँ से पढ़ते जाएंगे, एक एक करके, नोटिंग नहीं करेंगे, लेकिन क्वेश्चन जब सॉल्व करने की बारी आएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे क्लास में, आप लोग भी सॉल्व करोगे बिना इसका हिंट लिए हुए, ठीक है। तो इसी रफ रजिस्टर में हम लोग कुछ लोग लिखते चलते हैं और आप लोग भी चाहो तो थोड़ा बहुत लिखते जा सकते हैं और आप मेरे साथ कम्युनिकेट करोगे। अब हम बात कर रहे थे कि थोड़ा सा हमें करेंसी की बैकग्राउंड में जाना है, इसी में दो तीन दिन हमारा इसी बैकग्राउंड में लग जाती है। फिर उसके बाद हम रिस्क पे आते हैं और फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, रिस्क की एनालिसिस करेंगे। जैसे देखो मैं थोड़ा सा आपको, क्योंकि पढ़ने वाले क्या है वो थोड़ा सा पता होना चाहिए। देखो ये सारे चीज जो है ना वो बैकग्राउंड है करेंसी के, सारे करेंसी की बैकग्राउंड है, बढ़ता कैसे है घटता कैसे है, भाई रिस्क एनालाइज होते तो अब यहाँ से देखो रिस्क एनालिसिस कर रहे हैं हम लोग। हमने बोला ना रिस्क कैसे बढ़ होता है, जब करेंसी फ्लक्चुएट होता है। मान लीजिए मिस्टर इंडिया ने इंपोर्ट किया, पेमेंट कब करना है आपको कुछ नहीं जाना है, कहीं नहीं जाना है, बस यहीं स्क्रीन पे देखते रहना है। सिक्स मंथ की देखो मिस्टर इंडिया ने मिस्टर यूएसए से इंपोर्ट किया, ठीक है, पेमेंट इसको कब करना है बताइए, आफ्टर सिक्स मंथ। तो सिक्स मंथ बाद पेमेंट करनी है तो मिस्टर इंडिया को डॉलर कब खरीदना पड़ेगा, आज नहीं खरीद के होल्ड कर सकता। समझ में आ गया? जैसे टोमेटो का आज खरीद के नहीं रख सकते खराब हो जाएगा, वैसे समझ जाओ डॉलर आज खरीद के नहीं रख सकते क्योंकि गवर्नमेंट अलाउ नहीं करता। तो गवर्नमेंट अलाउ नहीं करता तो कब खरीदना पड़ेगा डॉलर, बाद में। और डॉलर तो क्या होता है, फ्लक्चुएट होता है, तो क्या होगा, रिस्क होगा कि नहीं होगा? तो फ्लक्चुएशन में दो चीज हो सकता है, या तो महंगा होगा या तो सस्ता होगा। तो कब हमारा रिस्क अराइज होगा, तो हम कहते हैं कि जब डॉलर महंगा होगा, क्योंकि पेमेंट करना है, आपको टोमेटो देना है, टोमेटो क्या हो जाए, महंगा हो जाए तो नुकसान। तो यहाँ देखो मिस्टर इंडिया को डॉ-, डॉलर पे करना है तो डॉलर महंगा हो जाए तो नुकसान होगा, ठीक है। तो ये सब चीज तो हम तब जानेंगे ना जब हमें पहले ये तो पता चल जाए कि करेंसी फ्लक्चुएट होता क्यों है, करेंसी का रेट बना कैसे, क्यों आज डॉलर वन है तो रूपी एटी क्यों है, क्यों ना रूपी वन का डॉलर एटी हो जाए। ये ख्याल आपके दिमाग में आया ना आए? मेरे दिमाग में तो कितने दिन आया, बात ही छोड़ दो, जब पढ़ाना स्टार्ट किया तो एक साल तक तो मेरे दिमाग में यही चलता रहा। नहीं समझ में आया? अगर बच्चों ने ये क्वेश्चन पूछ दिया कि sir dollar one equal to rupee eighty क्यों है, rupee one equal to dollar eighty क्यों नहीं है, इसके अंदर भी तो कुछ लॉजिक होगी। एक साल लग गया था इसके आंसर ढूंढने में मुझे, मैं क्या बोलूं, इसका आंसर क्या दूं। अब ये तो बोल नहीं सकते कि यूएस तो डेवलप कंट्री है, इंडिया क्या है, डेवलपिंग कंट्रीज की वजह से। अगर ये आंसर कोई देगा तो फिर जापान भी आ जाएगी, क्योंकि आपको पता है अगर हम लोग रुपी वन रखते हैं एन वन रखते हैं जापान का तो रुपी में कितना जाता है? 0.60। तो अब आप मुझे बताइए, अगर ऐसा ही डेवलपिंग, डेवलप की बात है तो आज अगर जिस सामान पे मेड इन जापान की टैग लग जाए, आंख बंद करके महंगे भी देने को लोग तैयार है। इतना तो मानते हो ना? आज जितने भी चीज चल रही है यहाँ रोड पे दिख रहे हैं, जितने भी कार समझ लो, जितने भी एसी यूज कर रहे हैं, सारे क्या है? सारे जापानीज टेक्नोलॉजी। पहले तो सारे इंपोर्ट ही हो जाया करते थे, लेकिन कॉस्टिंग बढ़ जाता है खर्चे लाने में। तो आज के रेट पे क्या होता है, टेक्नोलॉजी जापान से इंपोर्ट होती है और बैठ के बनाते कहाँ है? इंडिया में। तो उससे क्या हो गया, सामान सस्ता हो गई। Maruti Suzuki, Maruti Indian company, Suzuki Japanese, दोनों ने मिलके बोला टेक्नोलॉजी मेरा, सामान बनाते हैं यहाँ। आज देखते हो जितने भी एसी है, हिटाची, डाइकिन, पैनासोनिक, जितने भी आप देखते हो सारे कहाँ से, स-, किसकी टेक्नोलॉजी है? सारे यू-, अ, जापानीज। तो टेक्नोलॉजी के मामला में तो इतना आगे है। तो मुझे बताओ डेवलप्ड कंट्री है, फिर बताइए एक्सचेंज रेट ऐसे क्यों? ये भी तो क्वेश्चन फटाक से आ जाएगा, क्यों? तो अभी हम लोग इसी बैकग्राउंड के अंदर चल रहे हैं, ठीक है। सबके आंसर आपको मिलेंगे, टेंशन मत लीजिए। 3 से 4 दिन हमारा इसी में लग जाता है। ओके, अब आते हैं सबसे पहले हमारे को कुछ करेंसी की लिस्ट चाहिए जो बार-बार हम लोग यूज करेंगे क्वेश्चन के अंदर, इतना पता होना चाहिए। फॉरेन एक्सचेंज उनको रिस्क, अ, डिफिकल्ट लगते हैं जिनको रेट पे कमांड नहीं है, याद रखिएगा। फॉरेन एक्सचेंज किसको डिफिकल्ट लगते हैं? जिनको रेट पे कमांड नहीं है। रेट पे कमांड का मतलब क्या हुआ? करेंसी के एक्सचेंज रेट पे कमांड नहीं है ना, उन्हीं को फॉरेन एक्सचेंज डिफिकल्ट लगते हैं। चलिए, तो सबसे पहले जो कॉमनली यूज करेंसी उसकी हम बात करते हैं, Major Foreign Currency. सब लिखा हुआ है, बस आप लोग माइंड में प्रोसेसिंग करेंगे और मुझे बोलेंगे। वर्ल्ड की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी, वर्ल्ड की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी, ये सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए है और कोई इसका यूज नहीं है। हमारे एग्जाम में आज तक उस करेंसी को यूज करके कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। बता दूं, वर्ल्ड के जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी है कुवैत का दिनार। ये आज के रेट पे एक कुवैत का दिनार अगर देखा जाए वन KWD, ये जाते हैं आपका रूपी 270 के अराउंड। इतना स्ट्रांग है, मतलब क्या समझ आ रहा है? देखो स्ट्रेंथ यहां से पता चल रहा होगा आप लोगों को। जिसकी क्वांटिटी कम होता है वो स्ट्रांग है, जिसकी क्वांटिटी ज्यादा है वो वीक है। जैसे 2000 के करेंसी की नोट की क्वांटिटी क्या होता है? कम होता है। 100 के नोट जो होगा उसकी क्वांटिटी क्या होगा? ज्यादा। वीकर करेंसी की क्वांटिटी ज्यादा होते हैं, स्ट्रांग करेंसी की क्वांटिटी क्या होता है आपका? कम होता है। अब देखो इसमें इसके एक जो है कुवैत का दिनार 1 जो होगा वो रूपी 270 की इक्वल है, मतलब 270 कागज के टुकड़े देने पड़ेंगे आपको एक कुवैत के दिनार के लिए। मतलब ये कितना स्ट्रांग है यहां से आपको समझ में आ रहा होगा आपको।
बात समझ में आ गई? ये सब लिखा हुआ है, कुछ भी लिखने की जरूरत आपको नहीं है। चलो ये तो जनरल नॉलेज के लिए था। अब आइए वापस एक एक करके पहले लिस्ट ले लेते हैं, फिर आएंगे क्यों है महंगा, क्यों है सस्ता, कैसे होता है, क्या रीजन है फ्लक्चुएट होगा, सब एक एक करके रीजन देखेंगे हम लोग। उसके बाद की जो करेंसी है वो आपका आज के रेट पे हमारे क्वेश्चन के अंदर जो आएगी ना, पाउंड सुना है कभी? बोलो, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड GBP, उसकी अगर रेट अगर आज के देख पे देखेंगे तो 110 के अराउंड जाता है आपका। ये जो हम अगर KWD GBP जो लिख रहे हैं ना, इसको बोला जाता है ISO code, internationally accepted 3 letter abbreviation जो है वो ISO code है। जैसे मैंने यहाँ पे कुछ लिखा, ध्यान से सुनिए, मैंने यहाँ पे लिखा 100, ये क्या है बता सकते हैं कोई मुझे? ये क्या है? थोड़ा बोलेंगे, बातचीत करेंगे मेरे साथ। रूपी 100, कहाँ का रूपी? इंडिया वाले तो अब रुपीज नहीं लिखता, इंडिया वाले अब साइन यूज करते हैं, ग्रुप आरएस कभी नहीं लिखते, क्योंकि आरएस भी एक सिंबल ही हो जाता है जब तक आपके पास सिंबल नहीं है। जब तक आपके पास सिंबल नहीं था तब तक आप क्या यूज कर रहे थे? आरएस। आज के रेट पे आरएस यूज नहीं करते, या वो कुछ लोग ऐसे लोग यूज कर लेते जिनको लगता है सिस्टम पे सिंबल आने नहीं आता है, वही सब यूज करते हैं, अदरवाइज कोई यूज नहीं करते। तो इसलिए मैंने आरएस अगर 100 लिखा है तो वो इंडिया का तो नहीं होगा, ठीक है, नेपाल का, गुड। और पाकिस्तान क्या यूज करता है? वो भी तो रुपीज यूज करते हैं। तो मुझे ये बता दो कि ये पाकिस्तान का रुपी 100 या नेपाल का रुपी 100? ओ डाउट है। अच्छा ये बताओ ये क्या है, थोड़ा बोलेंगे, मजा नहीं आता अदरवाइज। एन, वैसे बता दूं हम भी हमेशा इसको एन ही मान के चलेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे बता दूं चाइनीज युआन का भी सिंबल यही है, उसका दो सिंबल है, एक ये सिंबल है और एक उसका चाइनीज सिंबल है। यानी कि युआन, चाइना का जो करेंसी युआन है वो आपका दो करेंसी, दो सिंबल यूज करता है, एक ये सिंबल यूज करते हैं और एक चाइनीज सिंबल यूज करते हैं। ये तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाएगी। वैसे बता दो क्वेश्चन में जब भी कभी ये लिखा होगा तो आप इसको क्या अज्यूम करके चलना, एन ही अज्यूम करेंगे, जापानीज एन ही अज्यूम करके चलेंगे अभी, ठीक है। चलिए तो वापस आते हैं, कंफ्यूजन है या नहीं है सिंबल के साथ, है ना? इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए इंटरनेशनली एक 3 लेटर का एब्रीवेशन बनाया गया है जो कि यूनिक होगी, कभी भी दो करेंसी का सेम नहीं हो सकता। समझ में आ गई बात? उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आईएसओ कोड। तो क्वेश्चन जब आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो कभी सिंबल के साथ लिखा जाएगा या कभी आईएसओ कोड के साथ। जैसे या तो लिख के देंगे रूपी 100, या क्वेश्चन में आपको क्या मिलेगा, आपको INR 100। दोनों का मतलब एक ही है।
इसमें कंफ्यूजन रह जाता है, इसमें कंफ्यूजन नहीं रहता है। ऑफिशियली कभी भी इस तरीके से एक्सचेंज रेट नहीं मिलेगा। बात समझ में आ गई? ऑफिशियली ऑफिशियली कंफ्यूजन नहीं डाला जाता है। बैंक में जाओगे कभी भी एक्सचेंज रेट पूछने, कभी भी इस तरीके से सिंबल के साथ रेट आपको नहीं देगा। समझ में आ गए? जहां भी जाओगे आपको क्या मिलेगा? INR, GBP, USD, इस तरीके से मिलेंगे। ठीक है, तो हमने यहाँ पे कुछ लिस्ट दिया है करेंसी का, उस करेंसी के लिस्ट के अंदर सारे आईएसओ कोड यहाँ पे अवेलेबल है। एक काम करते पहले आईएसओ कोड पे ध्यान देते, फिर बाद में वापस आएंगे हम कहीं कहीं एक एक करके चलते। ठीक है, कुवैत का जो आईएसओ, कुवैत का दिनार है तो KWD, यूनाइटेड किंगडम यूके का करेंसी पाउंड जिसका GBP, Great Britain pound, Switzerland की करेंसी स्विस फ्रैंक CHF इसका आईएसओ कोड है। क्वेश्चन में आपको खूब मिलेंगे, याद रखना। वैसे तो बहुत सारे कंट्री बहुत सारे करेंसी है, हम कितने पे ध्यान रखेंगे? हम सिर्फ उन करेंसी पे बात कर रहे हैं जिन पे पास्ट में मैक्सिमम टाइम एग्जाम में क्या हो रखा है, क्वेश्चन आ रखा है। ठीक है, स्विट्जरलैंड की करेंसी स्विस फ्रैंक CHF। देखिए यूरो जोन की जोन इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो यूरो, वो कहते हैं यूरोप की कुछ एरियाज है जो आप उन्होंने लोगों ने एक यूनियन भी बना रखा है कुछ, उसमें 20 कंट्री जो होते हैं ना यूरो करेंसी को यूज करते हैं। उन लोगों ने अपने बिजनेस को स्ट्रांग करने के लिए या ग्लोबली अपने आप को स्टैंड करने के लिए, छोटे-छोटे कंट्री जो होते हैं ग्लोबली कभी पहचान में नहीं आते थे, तीन लोगों ने अपना एक संगठन बना लिया, यूनियन बना लिए और उसके थ्रू सबने बोला कि सब हम लोग क्या करेंगे, एक ही अपने ही करेंसी यूज करेंगे। तो यूरो जोन की जो करेंसी है आपका यूरो EUR, यूनाइटेड स्टेट का USD, कनाडा का CAD, ऑस्ट्रेलिया का AUD, मलेशिया का MYR Malaysian ringgit, China का CNY Chinese yuan renminbi इसका करेंसी का नेम है, इंडिया का INR, नेपाल का NPR और जापान का जो है JPY जापानीज येन। इतने आईएसओ कोड आपको याद हो जाएंगे, टेंशन नहीं लेना है। अभी आपको लगा कि कितना याद, याद रखने की जरूरत नहीं, वो अपने आप हो जाएगा। बहुत बार होते हैं ना, हम याद करते हैं और कुछ जो होते हैं अपने आप हो जाता है। हम इतने बार यूज करते हैं इस करेंसी को एग्जाम्पल्स के अंदर कि अपने आप याद हो जाते हैं। और इसके अलावा आपको कोई भी करेंसी नॉर्मली बहुत कम दिखता है। 100 समथिंग क्वेश्चन है, इसमें से मोर देन 90 क्वेश्चन में कितने करेंसी होंगे, यही करेंसी होंगे। ठीक है, एक बार फिर से वापस आ जाए। यूके का थोड़ा जल्दी, British pound GBP, Great Britain pound भी इसको बोलते हैं। स्विट्जरलैंड का Swiss franc, Swiss franc CHF, euro का EUR, USA का USD यूनाइटेड स्टेट डॉलर, क्या कहते हैं कनाडा का सी ए, यहां से ले लो, डी यहां से ले लो, CAD. ऑस्ट्रेलिया का AUD, मलेशिया का मलेशियन रिंगिट है, देखो नाम क्या है इसका, मलेशियन रिंगिट, MYR। ये भी करेंसी दो ही बार पूछा गया एग्जाम में, ठीक है। चाइनीज युआन, इसको भी दो ही बार पूछा गया, CNY। अरे मैक्सिमम क्वेश्चन जो हो गया ना आपका AUD, CAD, इसी चार में होते हैं, और जापानीज येन आएगा उसमें और रुपीज होगा हमारा। बात समझ में आएगा? मैक्सिमम क्वेश्चन आपको GBP, CHF, EUR, USD और JPY, इसी में सारे के सारे क्वेश्चन आपको फ्रेम मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए Australian dollar, AUD, Malaysian MYR, Chinese yuan CNY, Chinese yuan renminbi, इसका पूरा नेम याद रखना, CNY। India का INR, नेपाल का NPR, Nepalese rupees, Japan का JPY। मोटा मोटा आइडिया लग गए, ठीक है। अब हम बात करते हैं स्ट्रेंथ पे। देखिए जो स्ट्रॉन्गर करेंसी है वो क्यों है उसको हम थोड़ा देर बाद आते हैं उस पर। पहले हम एक लिस्ट लेते हैं, सीक्वेंस में बात करते हैं करेंसी के स्ट्रेंथ वाइज। वर्ल्ड की सबसे स्ट्रॉन्गर करेंसी कौन सी हो गया हमारा? कुवैत का दिनार। उसके बाद बीच में और भी बहुत सारे होंगे, मैंने खुद भी रिसर्च नहीं किया। उसके बाद हम सीधा आ गए, हमारे को जहां से मैक्सिमम क्वेश्चन आते उसमें सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गर पहले नंबर पे कौन सी आता है? यूके का करेंसी, यूनाइटेड किंगडम का। कौन सी करेंसी बताइएगा? इसका सिंबल ऐसे ऐसे भी लिख सकते हो और आप चाहो तो डबल लाइन भी डाल सकते हो। देखो कुछ लोग की हैंडराइटिंग खराब होती है, वो तो बदल नहीं सकते, एटलीस्ट लिखते हुए टाइम जो है ना थोड़ा सा आप ऐसे लिखो, क्योंकि देखो आगे यूरो का सिंबल ये आएगा। अब कुछ लोग ना इसको यहाँ कर्व करने के लिए, यहाँ कर्व करने के लिए ऐसे करने लग जाते हैं पाउंड में भी। बहुत बार मैं आप लोग का रजिस्टर देखता हूँ या कुछ पूछने आते हो तो यूरो एंड पाउंड में डिफरेंस ही नहीं पता चल रहा होता है। ऐसे काम नहीं करना है, याद रखिएगा। आपको अगर पाउंड लिखना हो तो आपको दिक्कत है ना ऐसे, वैसे सही तो ऐसे होता है, ठीक है। एक लाइन दो, या आप चाहो तो क्या करो डबल लाइन दो। डबल लाइन क्या कहते हैं कि ये ज्यादा पॉपुलर है, वर्ल्ड में कहीं भी जाओ एक्सेप्ट हो जाएगा, तो डबल लाइन इस चीज का निशानी है, कॉमन पार्लेंस है, याद रखना, कोई रूल नहीं है। कॉमन पार्लेंस समझते हो? नहीं समझते। एक पेटी का मतलब एक लाख, कौन सी लॉ में लिखा हुआ है बता दीजिएगा? नहीं लिखा है ना किसी लॉ में? ओके, यही चीज कॉमन पार्लेंस है, लिखा कहीं नहीं, लेकिन लोग क्या हो जाता है इसको समझ जाते हैं। ये कॉमन पार्लेंस में लोग ऐसे समझ जाते हैं जिस भी सिंबल पे दो पैरेलल लाइन है वो पॉपुलर है। याद रखना पॉपुलैरिटी और स्ट्रेंथ दो अलग अलग चीज है। कोई जरूरी नहीं महंगा चीज पॉपुलर होगा, सस्ता भी पॉपुलर हो जाते बहुत बार और महंगा भी पॉपुलर नहीं होते। जैसे कुवैत का दिनार बहुत महंगा है, बट पॉपुलर नहीं है। लेकिन डॉलर जापानीज येन ले लो, बहुत सस्ता है, इवन नेपाल की करेंसी से भी ज्यादा वीकर करेंसी है, कहाँ की? जापान के, लेकिन वो पूरा पॉपुलर है, वर्ल्ड में कहीं भी चले जाओ एक्सेप्ट हो जाएगा। चार करेंसी इतना पॉपुलर है कि वर्ल्ड की किसी भी कोने में लेके चले जाओ आपको एक्सेप्ट हो जाएगा। सबसे ज्यादा पॉपुलर कौन सी है? USD. बाकी euro, pound and CHF, sorry CHF नहीं, ये Japanese yen, JPY, JPY, EUR, GBP, USD, ये चार करेंसी इतना पॉपुलर है कि वर्ल्ड के किसी भी कंट्री में चले जाओ एक्सेप्ट हो जा, एक्सेप्ट हो जाएगा। इवन आज अगर आप एनएससी पे जाते हो, <clears throat> आप एनएससी पे चले जाइए, एनएससी पे आपको नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे चार करेंसी ट्रेड होते हुए नजर आएगा आपको। यहाँ जब जाओगे तो होम पेज पे तो आपको करेंसी का रेट नजर नहीं आते हैं, लेकिन आप जब जाओगे मार्केट डेटा पे तो मार्केट, ये एनएससी की वेबसाइट पे चला गया, ये कोई प्लेटफॉर्म है, शादी डॉट कॉम सुना होगा, मेट्रोमोनी डॉट कॉम क्या है ये? तो जल्दी, शादी डॉट कॉम क्या है? एक प्लेटफॉर्म है जो दो इंसान को क्या करते हैं, मिलवाते हैं जीवन साथी बनने के लिए। एग्जैक्टली एनएससी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो दो लोगों को मिलवाता है। कौन सी दो लोगों को? जो बिजनेस का ओनर मालिकाना हक बेचना चाहता है और जो बिजनेस का मालिकाना हक खरीदना चाहता है, उन दो इंसान को मिलवाता है। OLX क्या है? एक प्लेटफॉर्म है जिसको यूज्ड सामान खरीदने वाले और बेचने वाले का मिलन करवाते हैं। मिलन का प्लेटफॉर्म कौन है? OLX। मुझे आज ये मोबाइल बेचना है, मैं कहाँ ढूंढने जाऊँ, किसको खरीदना है? OLX पे चले जाता हूँ, बेचने वाले भी मिल गए, जो खरीदने वाले होगा मेरे से बात करेंगे, हम क्या करेंगे वहां पे डील फाइनल करेंगे। एग्जैक्टली एनएससी एक प्लेटफॉर्म है, किसके बीच में मिलन करवाता है ये? बिजनेस, एग्जिस्टिंग बिजनेस का मालिक जो अपने बिजनेस को बेचना चाहते हैं और एक कोई इन्वेस्टर जो किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहता है। और सर ये तो आप अलग तरीके से बात कर रहे हो, शेयर क्या है बताना मुझे कोई? इक्विटी शेयर क्या है? मालिकाना हक। मेरे पास रिलायंस की शेयर है, रिलायंस की मालिक हो। बोलो क्या बात कर रहे हो, रिलायंस के मालिक तो मुकेश अंबानी है। मुकेश अंबानी सिर्फ फिफ्टी परसेंट के मालिक है, फिफ्टी परसेंट के मालिक कोई और है। आज अगर रिलायंस फ्रॉड करता है, कुछ भी करता है, तो याद रखना पचास परसेंट पैसे पहले किसके डूबेंगे? मुकेश अंबानी का, बाकी के बाद में डूबेंगे। इसीलिए जब भी कभी किसी बिजनेस में हम पैसे लगाते तो हम एक चीज देखने जाते, प्रमोटर होल्डिंग। भाई प्रमोटर तूने अपने बिजनेस में कितने लगा रखा है? मान लीजिए तूने बिजनेस में लगा रखा है दस परसेंट, नाइन्टी परसेंट लोगों के साथ है, तो मतलब अगर कंपनी में पैसे डूबेंगे तो नाइन्टी परसेंट किसका डूबेगा? बाहर वाले का। तुम्हारा तो कितना डूबेगा? टेन परसेंट। इसीलिए हम लोग कहते हैं एक क्राइटेरिया हमारा ये होना चाहिए, किसी बिजनेस में पैसे लगाने जाते हैं तो प्रमोटर की होल्डिंग हम सबसे पहले देखते हैं कि भाई तुम्हारा होल्डिंग कम से कम पचास परसेंट ज्यादा तो हो। आज टीसीएस की बात करते हो, रिलायंस की बात सब करते, टीसीएस की बात कुछ कम करते लोग, क्योंकि आपको बता दूं टीसीएस में 75% लेके बैठा हुआ है कौन? टीसीएस टाटा ग्रुप की है ना, आईटी सेक्टर में, तो 75% खूब लेके बैठा हुआ है टाटा। इसका मतलब सिर्फ 25% एक्सपोजर मार्केट में उसके। समझ में आ गई बात? उसका अगर मालिकाना में, मान लीजिए मैं आज टीसीएस का मालिक बनना चाहता हूं, तो मैं टीसीएस के पास नहीं जाऊंगा, टीसीएस के मालिक जो पहले से हैं उनको मैं ढूंढूंगा। ऐसे लोग जो उसके शेयर बेचना चाहते हैं और मैं उसके शेयर खरीदना चाहता हूं, वो एक प्लेटफॉर्म है क्या? एनएससी। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसमें इक्विटी शेयर ही खरीद बेच होती है, यहाँ करेंसी भी होती है, यहाँ शर्त भी लगती है, इवन तो प्रपोजल है कमोडिटी भी आने वाले हैं, बहुत सारे चीजें इसके अंदर, इंटरेस्ट रेट भी ट्रेड होती है यहाँ पे। तो यहाँ देखो डेरिवेटिव मार्केट के अंदर आप जाओगे, मैंने डेरिवेटिव मार्केट पे क्लिक कर दिया, एक शर्त है, देखो यहाँ पे कितने ऊपर में आपको कर दिख किया होगा आपको, देखो equity derivative, currency derivative, commodity derivative, interest rate derivative, चार तरीके का। ये जो इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव है इसका हमने एक अलग चैप्टर नाम दिया था, याद आ रहा है कुछ? Interest rate risk management. Foreign exchange risk management अभी पढ़ रहे हैं, इंटरेस्ट रेट का रिस्क मैनेजमेंट बाद में पढ़ेंगे, वो ये है इंटरेस्ट रेट का डेरिवेटिव है वो। ये commodity derivative, currency derivative, equity derivative, सारे जो है ना डेरिवेटिव चैप्टर में पढ़ेंगे, जिसमें से कुछ पोर्शन अभी हम करेंसी डेरिवेटिव का भी पढ़ लेंगे फॉरेन एक्सचेंज में। यानी कि करेंसी डेरिवेटिव को दो पार्ट में पढ़ते हैं हम लोग, कुछ कहाँ पढ़ते हैं अभी फॉरेन एक्सचेंज में, और जो हमें लगा कि अभी हम इसको नहीं पकड़ पाएंगे उसको कहाँ पढ़ेंगे, डेरिवेटिव में जाके। सारे मिक्सअप। इसलिए मैंने क्या बोला था, हमें सीक्वेंस में पढ़ना है, सीरीज में पढ़ना है, जैसे हम पढ़ रहे हैं वैसे ही पढ़ना है। मैं चला गया डेरिवेटिव, करेंसी डेरिवेटिव पे, थोड़ा सा इसने अपना S T I N R, देखिए कितने करेंसी दिख रहे हैं यहाँ पे। अब कैसे कैसे गया वो छोड़ो आप, वो धीरे धीरे हम लोग सब जान लेंगे। यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखिए क्या दिख रहा है, USD INR, GBP INR, EUR INR और JPY INR। कितने करेंसी यहाँ पे ट्रेड होते हुए दिख रहे हैं? चार करेंसी। वर्ल्ड के किसी भी मार्केट पे चले जाना, चार करेंसी तो आपको दिखेगा ही दिखेगा, बाकी दिखे या ना दिखे। यानी कि सबसे ज्यादा पॉपुलर करेंसी कौन सी है? चार। सबसे ज्यादा USD, फिर उसके बाद GBP, EUR and GBP, JPY, Japanese yen. आपको बताया था ना, ऑफिशियली कभी भी आपको सिंबल के साथ करेंसी कोट नहीं होती है। जब भी कोट होती है किस चीज के साथ? आईएसओ कोड के साथ। इस चीजों को दिमाग में रखना, क्यों मैं बताता हूं आपको। फॉरेन एक्सचेंज डिफिकल्ट कुछ पॉइंट पे हो जाता है, वो डिफिकल्ट है नहीं, इंस्टीट्यूट ने बना रखा है। अब क्यों बना रखा है आपको बता दूं।
SFM में अच्छे मार्क्स ना आने का एक और रीज़न होते हैं जिनका नहीं आते हैं, वो कंफ्यूज होके पढ़ते हैं और इंस्टीट्यूट ने 25% से ज़्यादा जगहों पे डिस्प्यूट क्रिएट करके बैठा हुआ है। ये डिस्प्यूट जो होते हैं ना, आपको कॉन्फिडेंस नहीं आने देते हैं, और जैसे आपको कॉन्फिडेंस, क्योंकि क्या करेगा, एक ही क्वेश्चन का दो अलग-अलग टाइप के सॉल्यूशन दे देंगे, एक ही एक्सचेंज रेट का दो अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट कर लेंगे। जैसे मैंने क्या बोला अभी देखो, क्योंकि ये इतने सारे बैकग्राउंड समझ देते हैं, वो इसलिए देते हैं ना क्योंकि आप मार्केट को देख के, प्लेट अलग-अलग प्लेटफॉर्म को देख के आप अपने जो एक अंडरस्टैंडिंग लेवल है उतना बढ़ चुका होता है कि इंस्टीट्यूट की मिस्टेक को आप फटाक से पकड़ लेते हो कि क्या कहना चाह रहा है वो। जैसे आप देखो, मैं एक एग्जांपल देता हूँ कैसे कंफ्यूज करता है इंस्टीट्यूट। लिखिएगा USD INR 80, ठीक है, लिखिएगा रूपी डॉलर 80, ठीक है। अब लिखिएगा GBP CHF 1.05 और कहीं पे लिख के देंगे आपको यूरो पाउंड 1.10, ठीक है। नॉर्मली लोग अलग-अलग तरीके से रट्टा लगा लेता है, ठीक है, बट मेरा अपना मानना रहता है कि पहले आप अपने लेवल को क्या करो, इतना तक लेके आ जाओ कि वो क्या कहना चाह रहा है वो हम अपने आप पकड़ ले। बहुत कंफ्यूज करके रखा है इंस्टीट्यूट, ये सारे गलतियां इंस्टीट्यूट का है, इतने सारे जो है मिस्टेक्स लेके कैरी कर रहा है, कचरा मैं बोलता हूँ उसको, अपने स्टडी मैट के अंदर इतने कचरे को कैरी कर रहा है जिसकी वजह से बच्चे को कॉन्फिडेंस नहीं आता है और वो चाह के भी अच्छे मार्क्स नहीं ला पाते, जैसे कॉन्फिडेंस लूज करते। इसीलिए हम लोग पहले से आपके माइंड में इतने वॉश कर दूंगा कि भाई हमें अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन देना है, बाकी जो होना ही कर ले तू। इतना कॉन्फिडेंस जिस दिन लेके आ गए एग्जाम्पशन तो कहीं नहीं जा रहा, मैं आपको लिख के देता हूँ, ठीक है। क्योंकि इंस्टीट्यूट के सॉल्यूशन के पीछे भागोगे तो इतना धोखा देगा, एक ही क्वेश्चन का दो दो सॉल्यूशन, अब खुद कंफ्यूज आप, हम किसको प्रीफर करें? तो हम क्या कहते हैं, छोड़ो गलतियां हैं रहने दो, अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन के पीछे क्या करते हैं हम लोग, चलते हैं। और ऐसा नहीं कि अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन में मार्क्स नहीं मिलते, ऐसा नहीं है कि एक ही क्वेश्चन का दो सॉल्यूशन, एक स्टूडेंट ने अलग और एक स्टूडेंट को अलग ने दे दिया तो मार्क्स नहीं मिलेगा। दिक्कत क्या है पता है, हमारे आसपास इतने सारे निगेटिविटी है ना कि दिमाग में जान मतलब निगेटिविटी डाल दिया है। दो तीन बार फेल हो जाता है, जाके लाइब्रेरी में पढ़ता है, सब अगल बगल में सारे फेल वाले तीन चार पांच अटेम्प्ट पढ़े होते, फेल हुए हुए स्टूडेंट वहाँ बैठे होते। और याद रखिएगा, जिनका मार्क्स कम आया हुआ है वो बार बार सर्टिफाइड कॉपी मंगवाता है, जिसका मार्क्स अच्छा आया हुआ है वो कोई कोई मंगवाता है।
मानते हो नहीं इस बात को? सर्टिफाइड कॉपी आपने ज्यादातर किस स्टूडेंट का देखा जो फेल हो रखा है, जिनके साथ बुरा हो रखा है? सर्टिफाइड कॉपी आपने उनका नहीं देखा जिनके साथ अच्छा हो रखा है। बात समझ में आ गया? तो पॉजिटिविटी तो आपके दिमाग में आने ही नहीं दिया। इसीलिए मैं ज्यादातर केस में उन सर्टिफाइड कॉपी को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं जिसमें आपके लिए क्या होता है, पॉजिटिविटी होती है। मैं आपको दिखाऊंगा 14 मार्क्स से क्वेश्चन 50% सॉल्व कर रखा है और 14 के 14 मिले हुए उन स्टूडेंट को जिसको 95 आया हुआ है। 2017 में तनय पांडे के एक स्टूडेंट का 95 मार्क्स आया हुआ है, ठीक है। उनको खुद नहीं भरोसा था हमारा 95 आ कैसे गया भाई, क्योंकि उनको आना ही चाहिए था 90 के बिलो। उनको भरोसा नहीं हुआ, इसलिए उन्होंने सर्टिफाइड कॉपी मंगवाया और बाद में पता चला, क्योंकि उनको पता था 14 मार्क्स के क्वेश्चन में तो मैंने 50% ही सॉल्व किया है, 50% तो सॉल्व किया ही नहीं, मार्क्स दे कैसे दिया उन्हें, 7 मार्क्स तो वहीं कम हो गया। और एक क्वेश्चन में मिस्टेक कर रखा था उन्होंने, खुद पता था उनको, तो कितना भी होता तो 85 मार्क्स आ जाते। उनको कितने मार्क्स आए थे? 95। उन्होंने सर्टिफाइड कॉपी मंगवाया, मेरे साथ शेयर किया, मैं देखता हूँ तो अच्छा ऐसा भी होता है। तो ऐसे ऐसे मैंने कम से कम 3-4 सर्टिफाइड कॉपी में ना आप लोगों को मैंने शेयर कर रखा है, यूट्यूब पे वीडियो भी बना रखा है। तो एक चीज़ ध्यान से रखिए, मिस्टेक जब होती है ना तो सिर्फ आपके अगेंस्ट ही नहीं होता है। इस चीज़ों को पहले माइंड में रखिए आप। क्या बोला मैंने? अगर कोई चीज़ गलतियां होता है, मान लीजिए, देखिए ह्यूमन एरर हर जगहों पे होता है। आप जब अभी टेस्ट मैं आप लोगों से लेता हूँ, मैं मेरे से होता है, मैं खुद ही अब रियलाइज करता हूँ ना, जैसे टेस्ट कंडक्ट कराता हूँ, अभी पिछले 2 अटेम्प्ट से तो करा ही रहे, इस अटेम्प्ट भी करा रहे हैं। बच्चे जब आंसर शीट भेजते हैं, जब हम वहाँ पे बहुत सारे आंसर शीट चेक कर रहे होते हैं ना, तो वो जल्दी जल्दी में मिस्टेक होता है। मार्क्स जहाँ पे देना चाहिए था नहीं जाता है, नहीं देने पे भी दिल, दिल, अ, मार्क्स अवार्ड हो जाता है। लेकिन ऐसा मिस्टेक कितने मार्क्स के लिए होते हैं? हम बहुत निगेटिव हो जाते हैं इंस्टीट्यूट को लेके कि हम चाहते हैं कि एग्जामिनर 100% एक्यूरेट हो जाए। अरे ह्यूमन एरर आना कंफर्म है, आप चेक करो, आपसे मिस्टेक होगी। मैं खुद रियलाइज कर रहा हूं, जब मैं आंसर शीट चेक करता हूं मेरे से मिस्टेक हो जाता है। बच्चे कहते हैं कि सर यहाँ पे मार्क्स तो मिलनी चाहिए थी, मतलब हाँ मिलनी तो चाहिए थी। अरे तो फिर कहीं पे कहते सर यहाँ पे देखिए एक मार्क्स एक्स्ट्रा मिल गया, मतलब हाँ हो गया। क्योंकि होता क्या, जब बहुत सारे आंसर शीट होते हैं, जब हम चेक कर रहे होते हैं तो माइंड से स्किप हो जाता है, ह्यूमन एरर आता है। लेकिन एक चीज जरूर है, ऐसा कभी किसी स्टूडेंट के साथ नहीं हुआ, इवन मैं भी चेक करूँ तो जिनको आना चाहिए 80 और मैंने दे दिया हो 60, ऐसा नहीं मिलेगा। कितने का मिस्टेक मिलेगा? 5 मैक्सिमम मैंने देखा, मैं अपने तरफ के बोलूँ 2 4 5 मार्क्स तक का तो मेरा भी मिस्टेक मिला है, जब बच्चे बाद में बोलते हैं तो। इंस्टीट्यूट के लेवल पे मैं बताऊं क्या मिला है। एक बार तो मैं बताऊं आपको, नवंबर 2020 के अटेम्प्ट में बहुत डिफिकल्ट पेपर आया था, बहुत ज़्यादा, नवंबर 20। उसी तरीके का पेपर मई 2023 में भी था। अगर एक तरीके से देखा जाए तो नवंबर 20 और जुलाई 21 ये दोनों पेपर थोड़ा डिफिकल्ट था, जिसमें से सबसे ज़्यादा पेपर डिफिकल्ट ये था। आपको बता दूं मई 2023 में मोर देन 50% क्वेश्चन इसी दो अटेम्प्ट से उठा के मॉडिफाई किया है।
चार चार क्वेश्चन तो सिर्फ नवंबर 20 का मिल गया मई 2023 में। इसीलिए मई 23 भी क्या हो चुका है, डिफिकल्ट पेपर बना, जिसका 80 प्लस क्या 90 प्लस तो किसी का दिखा ही नहीं, 85 मेरे को मैक्सिमम दिखा है। वापस आते नवंबर 20 में मैंने ओपनली बोला जिसका भी सर्टिफाइड कॉपी भेजना है भेजो, क्योंकि बहुत परेशान थे बच्चे, बहुत डिफिकल्ट पेपर था। मैंने जब ये ऑफर दिया ओपनली तो बहुत सारे सर्टिफाइड कॉपी आ गए, अप्रॉक्सीमेटली 500 प्लस सर्टिफाइड कॉपी आ गए। बाद में मैं चेक भी नहीं कर पाया, 375 तक मैंने चेक कर पाया सर्टिफाइड कॉपी। तो वहाँ से आइडिया लगा कि बच्चे कितने अनफेयर होते हैं मार्क्स। उससे पहले भी चेक किया था लेकिन दो चार सर्टिफाइड कॉपी चेक करते थे, लेकिन नवंबर 20 में मैंने जब 375 पे सर्टिफाइड कॉपी चेक किया तो अब मुझे बिल्कुल ही ICAI करता क्या है बिल्कुल दिमाग में क्या हो चुका है, सेट हो चुका है। और एक चीज़ और याद रखिएगा, कुछ लोग जो है ना जिनको लॉजिकली स्ट्रांग नहीं है, कुछ फैकल्टी, वैसे मैं कभी किसी फैकल्टी की बात नहीं करता क्लास में अपना, लेकिन कभी-कभी मजबूरी हो जाता है बोल देते हैं, एक दो बार तो गुस्से से भी बोल देते हैं, क्योंकि कभी-कभी मेरे को पुलिस स्टेशन तक भी बुला रखा है कुछ लोगों ने परेशान करके। तो जब ऐसे ही इमोशनली हो जाते, जब माइंड में आ जाते तो नाम भी ले लेता हूँ कभी पिछले बैच में, बट कोशिश करा इस बार किसी को कुछ ना बोले हम, ठीक है। जब लोग अपने आप में लॉजिकली स्ट्रांग नहीं होते हैं तो कुछ की बुराइयां निकालना शुरू करते हैं। मार्केट में एक दो है जो मेरे बुराई निकालते हैं, अब बाकी तो मिलेगा नहीं, पढ़ाने के स्टाइल में तो कभी मिला नहीं, चाहे वो स्टूडेंट हो चाहे टीचर हो। तो बुराई कैसे निकालते हैं मेरे, कि ये ना इंस्टीट्यूट के खिलाफ रहते हैं, वो इंस्टीट्यूट की सॉल्यूशन को डिफर करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दुविधा दूर कर दूं, कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। मानता हूं आपके इसके अंदर मैं, क्योंकि मैंने पहले ही बोला है भाई, इंस्टीट्यूट बोलेगा टू प्लस टू फोर, ध्यान से सुनिएगा, टू प्लस टू को फोर बोलेगा तो, तो हम इंस्टीट्यूट हमारे गॉड है, और टू प्लस टू अगले बार बोलेगा फाइव है तो हमारा गॉड नहीं रहेगा इंस्टीट्यूट। बात समझ में आ गई? और अब कुछ लोगों का ये मानना होता है कि जिस क्वेश्चन में टू प्लस टू फाइव है उसको फाइव ही याद करके चलो, और टू प्लस टू फोर है जिसमें उसको फोर ही याद करके चलो। ह्यूमन कैपेबिलिटी पे आ जाते हैं। यह पॉसिबल है क्या? क्या हम क्वेश्चन वाइज सॉल्यूशन याद करके जाए? अगर ऐसा है तो साढ़े सात सौ क्वेश्चन में से आपको सौ क्वेश्चन में मिस्टेक मिलेगा, आपको सौ क्वेश्चन नहीं। आ, मैंने लिस्ट भी दे चुका हूँ यूट्यूब पे, आई थिंक सेवेंटी क्वेश्चन का लिस्ट दिया है मैंने। इस पूरे के पूरे बुक में जो हमारे बुक के अंदर साढ़े सात सौ क्वेश्चन मिलेंगे उसमें से आपको सेवेंटी क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो डिस्प्यूटेड है, जिसमें गलतियां हैं, या तो सॉल्यूशन में गलतियां हैं तो क्वेश्चन में गलतियां हैं, या तो सारे के सारे सेवेंटी क्वेश्चन को याद कर लो, ठीक है, और या तो आप लॉजिकली कॉन्सेप्ट याद कर लो, कॉन्सेप्ट को समझ जाओ और कॉन्सेप्चुअली जो सही होता है उसको आप सॉल्यूशन दे दो। मेरा ये मानना है।
चलिए क्लियर कर दूं मैं पहले। मैं जहां भी ICAI का सॉल्यूशन या सीएमए इंस्टीट्यूट का सॉल्यूशन को डिफर करता हूं, आपके रजिस्टर पे क्लियरली डिस्क्लेमर लिखा होगा। बात समझ में आ गई? डिस्क्लेमर लिखा होगा। अब मैं दिखा सकता हूं बट थोड़ा टाइम लग जाएगा, उतना टाइम भी नहीं लगाना है। डिस्क्लेमर मैं कैसे लिखता हूं, मैं अपना सॉल्यूशन देता हूं और उसके नीचे ICAI का सॉल्यूशन देता हूं। बात समझ में आ गया? तो जो भी मेरे बुराई निकालते कि मैं इंस्टीट्यूट के सॉल्यूशन को डिफर करता हूं, मैं कहता हूं मैं भी तो इंस्टीट्यूट के सॉल्यूशन दे रखा हूं ना। अगर ऐसे लो कॉन्फिडेंस वाले अगर कोई स्टूडेंट है तो ICAI के सॉल्यूशन याद करके चले जाए एग्जाम में। नहीं समझे बात? मैं गलत कब होता? मैं इंस्टीट्यूट की सॉल्यूशन डिफर करा दिया और इंस्टीट्यूट की हकीकत मैंने नहीं बताया, तब मैं गलत होता ना। बट ऐसा आपको कहीं नहीं मिलेगा, एक भी क्वेश्चन में नहीं मिलेगा, ठीक है ना। मैंने एक क्वेश्चन को मॉडिफाई करता हूं, अगर क्वेश्चन में मिस्टेक है तो मैं मिस्टेक वाले क्वेश्चन ही अपने बुक में रखा हूं ताकि आपको पता हो कि इंस्टीट्यूट क्या कर सकते हैं और आपके एग्जामिनेशन में क्या हो सकता है, ठीक है। चलो वापस आ जाते हैं। तो इसीलिए आप पहले ये दूर कर लो अपने दिमाग में से कि मैं कहीं पे भी मिस्टेक सॉरी इंस्टीट्यूट के साथ डिफर करता हूं तो मैं आपको इंस्टीट्यूट का सॉल्यूशन देता हूं। अगर आपको इंस्टीट्यूट का सॉल्यूशन याद हो जाता है, दो प्लस दो पाँच होता है तो याद करके चले जाइए, वो कोई दिक्कत नहीं है। बट याद नहीं रख पाते जो मुझे लगता है तो आपको क्या करना चाहिए, अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन देके जाना चाहिए। और अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन पहुंचने के लिए हम लॉजिकली स्ट्रांग होते हैं, ना कि हम क्वेश्चन वाइज सॉल्यूशन रट्टा लगाते। ठीक है, वापस आ जाए, बहुत दूर भटक गए थे, वापस आते हैं, थोड़ा सा इस पे आते हैं। कितना टाइम हो रही है? 45। देखो ब्रेक नहीं लेंगे हम लोग क्योंकि हमने पहले छोड़ने का प्लान किया हुआ है। वैसे नॉर्मली हमारा जो बैच होते हैं उसमें थ्री एंड हाफ आवर की बैचेज लेते थे और उसमें क्या करते थे, 15 मिनट का ब्रेक होते थे, इसमें से 20 मिनट ब्रेक निकल जाता। मैंने इसमें सोचा है, वैसे बाद में देख लेंगे, जैसे आप लोग के साथ कॉन्वेंट कुछ हम लाइव वाले के साथ भी बात कर लेंगे। अगर ऑफिस वगैरह नहीं होगा तो बाद में ब्रेक लेके थोड़ा सा हम टाइम 9:30 की जगह 10 कर लेंगे या थोड़ा सा आगे बढ़ा लेंगे, वो बाद में देखेंगे, अभी नहीं, अभी कुछ दिन नहीं, ठीक है। तो इसीलिए अभी बिना ब्रेक का हम 9:30 पे छोड़ देंगे आपको। थके तो नहीं हो ना, कुछ पढ़ा ही नहीं, थकेंगे क्या? इसमें आपको अभी नजर नहीं आ रहा होगा कुछ गर, कुछ गड़बड़िया, लेकिन कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है इसके अंदर। कैसे कंफ्यूजन है देखो, यहां तो कोई दिक्कत आपके साथ नहीं है। यहां बताना ये क्या रेट कहना चाह रहा है कि देखो जब भी कभी एक्सचेंज रेट कोट करो ना तो इसमें कोई करेंसी पर यूनिट में होगा, कोई करेंसी 1.05 के साथ होगा। जैसे इसमें देखो 80 के साथ देखते हैं हम लोग, 80 के साथ रुपी है या डॉलर है? ये 80 के साथ रुपी या डॉलर है? ये वाले, ये वाले इसमें रुपी, रुपी 80 है या डॉलर 80 है? बात नहीं समझ में आया आप लोगों को। एक्सचेंज रेट जब भी लिखते हैं तो एक बेस करेंसी होती है, एक प्राइस करेंसी होता है, ठीक है। प्राइस करेंसी क्या होते हैं देखो, अब जैसे इसमें मैं लिखूं डॉलर वन इक्वल टू rupee eighty है या rupee one equal to dollar eighty है, ये बताओ पहले, जल्दी जल्दी टाइम मत लगाओ।
यहां पे मैं ये बोलूं कि rupee one equal to dollar eighty है, बोलोगे सर ये कैसे हो जाएगा, ये कुछ लिखा नहीं ना एटी के साथ, तो एटी के साथ कुछ नहीं लिखा है तो या तो रूपी एटी होगा या तो डॉलर एटी होगा। तो आप बताइए कौन सी एटी होगा? रूपी। इसमें कंफ्यूजन नहीं होता कभी किसी को। क्यों नहीं कंफ्यूजन होता? क्योंकि बचपन से आप अभी तक सुनते आ रहे हो कि भाई डॉलर स्ट्रांग है, रूपी क्या है, वीकर है, तो रूपी के साथ तो दिक्कत आपको नहीं आएगा, लेकिन यहां तो दिक्कत आएंगे। अब बताइए कैसे आएगा? अब होता क्या है, अब रट्टा लगा देते क्वेश्चन पे जाके, भाई ये क्वेश्चन में मिस्टेक है, इसमें ऐसे ही याद कर लेना, चुपकी मेथड, समखी मेथड, कैसे कैसे करके लोग रट्टा लगा लेते हैं। मुझे ना बहुत इरिटेट होती है इस तरीके, कोई भी चीज अगर याद करना पड़ जाए ना तो मेरे को इरिटेशन शुरू हो जाता है। भाई पहले हम लॉजिकली समझ लेते हो क्या रहा है, फिर उसके बाद वापस आएंगे हम लोग। आपको बता दूं ये ऑफिशियल कोटेशन नहीं है। बोलो कैसे? ये ऑफिशियल कोटेशन नहीं है। अब दिमाग में आ ही नहीं रहा आप लोगों को। अभी मैंने क्या बोला, ऑफिशियली सिंबल कोट नहीं होता, सिंबल में कंफ्यूजन है। बात समझ में आई कुछ? ये मैंने लिखा हंड्रेड, ये यूएस डॉलर भी हो सकता है, कैनेडियन डॉलर भी हो सकता है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर भी हो सकता है। इसीलिए ऑफिशियली कभी भी आपको सिंबल के साथ एक्सचेंज रेट कोट नहीं होता। बात समझ में आ गई? ऑफिशियली हमेशा क्या कोट होंगे? ISO code. आज चलिए अगर आपको गूगल पे जाइए, अगर कोई भी रेट कोट करिए आप, कोई भी रेट लिखिए आप, मुझे तो इतना हंसी आ रही है। अब होता क्या है देखो, थोड़ा कभी कभी मैं भी यूट्यूब वगैरह एक्सप्लोर कर लेता हूँ तो कुछ दिख जाता है। अब मुझे बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े टीचर, जिसको इंडस्ट्री में लोग अच्छे खासे स्टूडेंट बेस है, स्टूडेंट जानते हैं, वो जब इस तरीके की बातें करते हैं तो मुझे थोड़ा हंसी आ रहा होता है, तो इसलिए कभी कभी कोट कर देता हूँ, बट नाम नहीं कोट करते किसी का, तो आप लोग बुरा मत मानिएगा, इस चीज़ों को निगेटिवली नहीं लेना है, किसी का मजाक बनाना मेरा ऑब्जेक्टिव नहीं है, सिर्फ आपके तक सही चीज कम्युनिकेट करना मेरा ऑब्जेक्टिव है। जैसे देखो मैं लिखता हूँ यहाँ पे, देखो USD स्लैश INR मैंने लिखा, मैंने रिटर्न कर लिए, देखिए कुछ आ गए यहाँ पे। मैंने क्या लिखा था ऊपर देखना ध्यान से, USD INR क्या है बताइए, रेट देखो क्या लिख के दिया है, 82.12। क्या आया है जल्दी बताओ मुझे, वन डॉलर का रूपी समथिंग। अभी हम देखो ध्यान से, जो करेंसी पहले लिखा हुआ है, जो करेंसी पहले लिखा हुआ है वो फर्स्ट करेंसी आपका बेस करेंसी है, ये प्राइस करेंसी है। बेस करेंसी प्राइस करेंसी का मतलब समझिए पहले, ये देखिए कहाँ थे हम लोग, यहाँ थे। ये देखो मैंने लिखा ये है बेस करेंसी है प्राइस करेंसी। प्राइस करेंसी का मतलब क्या, देखो एक केजी टोमेटो की प्राइस रुपी एटी। तो देखो जो भी चीजों का सामान जब कोट किया जाता है वो पर यूनिट में जाता है, मानते हैं पर यूनिट में। तो डॉलर हमारा यहाँ पर यूनिट में है, तो ये बेस करेंसी जिसका प्राइस है, डॉलर एक कॉमोडिटी है, उसका प्राइस रुपी एटी है, तो रुपी क्या है बताइए, price currency. Tomato one K G is equal to rupee two hundred, तो रुपी जो है ना वो प्राइस है, प्राइस करेंसी जिसमें प्राइस कोट किया गया है। प्राइस किसका था, टोमेटो का, तो प्राइस यहाँ किसका है बताइए, एटी वाले डॉलर का। तो जिसका प्राइस होगा वो हमारे लिए बेस करेंसी है। ऑफिशियली, ऑफिशियली इस कोट का मतलब क्या होगा बताइए, एक डॉलर का रुपी कितना होगा बताइए, एटी। मतलब जो करेंसी पहले लिखा जाता है वो करेंसी बेस करेंसी होता है, उसका प्राइस होता है। मान गए अब आप ये? और ये ऑफिशियली मैंने नहीं बना रखे, पूरे ग्लोबली यही चलता है। अभी आप एनएससी की वेबसाइट पे जाइए, देखना एनएससी की वेबसाइट पे क्या चल रहा था, यहाँ पे क्या लिखा है बताना, USD INR, क्या मतलब है इसका, एक डॉलर का INR समथिंग। देखिए क्या प्राइस चल रही है यहाँ पे, आपको नीचे दिखेगा, हाँ मैं यहीं पे दिखाता हूँ कोई भी प्राइस। देखो लास्ट प्राइस कितना दिख रहा है आपको, 82 के अराउंड दिख रहा है। लास्ट का मतलब लास्ट जो प्राइस ट्रेड हुई है पिछले दिन, क्योंकि अभी तो मार्केट ओपन नहीं हुई है, मार्केट ओपन होती है 9 बजे, करेंसी का मार्केट ओपन होता है 9 बजे और 9 बजे से ट्रेडिंग शुरू हो जाता है। इक्विटी मार्केट ओपन होती है नाइन बजे, नाइन ए एम पे, लेकिन ट्रेडिंग शुरू होती है 9:15 से। बीच में कुछ प्री ओपनिंग सेशन होता है 7 मिनट्स का, फिर 7 मिनट्स हॉल्ट रखा जाता है मार्केट को। वो सारे नॉलेज मैं आपको दूंगा कहाँ पे, स्टॉक मार्केट में, ठीक है। वो सारे नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। ये लास्ट प्राइस जो आपको दिख रही है ये आपका ट्रेडेड प्राइस है, जितने पे बायर और सेलर ने मिलके एक प्राइस डिसाइड किया वो 82 पॉइंट समथिंग है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, ये एक डॉलर का था, वो लोग ये सब इतने सारे क्या है वो बाद में बताएंगे आपको। मैं चला गया GBP पे, तो अब जो रेट आया होगा वो किसका रेट आया होगा बताइएगा। मान लीजिए कुछ हम एक्सपायरी भी कोई ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे देखो लास्ट प्राइस कितना दिख रहा है आपको, 107, यानी कि एक GBP के लिए जो लोगों ने एक आपस में जो बोली लगा के प्राइस डिसाइड किया, प्राइस कैसे डिसाइड होता है बताऊंगा आपको, कल परसों बताऊंगा, कल हो सकता है बताएंगे, वो 107। तो क्या ऑफिशियली जो करेंसी पहले लिखा जाता है वो हमारा पर बेस करेंसी होते हैं? अब आप लोगों ने चैट जीपीटी खूब सुना होगा, सुना होगा और यूज करना भी चाहिए भाई। देखो अब सबको पता है कि ये, ये न्यूक्लियर वेपन से भी ज्यादा खतरनाक है, तो भाई खतरनाक तब है ना जब उसको गलत रास्ते डायरेक्शन में यूज करेंगे, और उसको अगर हम सही डायरेक्शन में यूज करेंगे तो, तो, तो फिर बहुत बढ़िया है, आपकी कम से कम एफिशिएंसी बढ़ा देते हैं। जो काम आप एक घंटे में कर सकते हो 2 मिनट में निकाल लेते हैं, तो अच्छी बात है ना। तो आप उसको यूज करना सीखो। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आए हैं तो लोग कह रहे हैं कि इससे बहुत ज्यादा कुछ बुराइयां होंगे, तो उसके साथ अच्छाई भी तो है ना। तो बुराई को जब होगा तब देखेंगे, पहले कम से कम अच्छाई को हम यूज कर लें। तो आप मुझे बताइए, आज अगर चैट जीपीटी को GBP INR आप पूछोगे तो क्या समझ आएगा उसको?
बताओ ना। मैं अगर आज चैट जीपीटी को बोलता हूँ कि भाई इसका क्या मतलब होता है, करेंसी में लिख के दूंगा और इसके साथ कुछ पूछूंगा तो ये क्या समझेगा, इसके लिए बताना मुझे आप, इसके लिए क्या समझेगा चैट जीपीटी, बताइएगा मुझे आप। ये बोलेगा pound one is equal to C H F one point zero five, यही समझ के देगा ना वो, हाँ या ना। अब होता क्या है, इंस्टीट्यूट जो है मोर देन 80% क्वेश्चन के अंदर इसका, इसको लिखते कैसे हैं, इसको लिखते हैं वो CHF का फ्रैंक को ऐसे लिखते हैं, फ्रैंक अब्लिक पाउंड 1.05 लिखेगा। अब बोलोगे इसका क्या मतलब हो गई, इसका मतलब ये हो जाता है, ध्यान से देखिए, ऐसे लिखते हैं इंस्टीट्यूट। तो गलत तरीका हो गया ना अब ये। अब ये भी हमने क्या बताया, ऑफिशियली कोड होता है आईएसओ कोड के साथ, जो करेंसी पहले लिखा जाता है वो बेस करेंसी। अभी मैंने गूगल पे भी दिखा दिया, इवन चैट जीपीटी पे भी जाके आप चेक कर लो, वही आपको मिलेंगे, ठीक है। तो अब आप मुझे बताइए, इस तरीके से एक्सचेंज अगर लिख के देता है इंस्टीट्यूट तो सही है, इंस्टीट्यूट गलत? इंस्टीट्यूट गलत है। लेकिन होता क्या है, पहले इतना ऑफिशियली दिमाग लगाते नहीं थे, सीए वगैरह जो थे वो जो इसको बिल्कुल ही सोशल मीडिया या ऑफिशियली कोई मतलब ही नहीं, उनको कभी मार्केट का शकल नहीं देखा। वो लोग समझते थे कि देखो भाई रुपी टेन स्लैश के जी मैंने लिखा, क्या मतलब है बताइए इसको। अब देखो ऐसे नहीं, अब आ, सामने आके बैठे हो तो कुछ तो फायदा होना चाहिए, इंटरेक्ट करो, इससे क्या होगा, कम से कम इंटरेस्ट बने रहते हैं, आपका दिमाग इधर उधर नहीं भटकेगा। सबसे बड़ी दिक्कत क्या है पता है हमारे साथ आज के रेट पे, पढ़ने के लिए बैठो या कुछ भी करो, एक घंटे जब हम कोई काम करते हैं ना, उसमें से या तो ये अगर सामने कुछ नोटिफिकेशन आ गई तो मान के चलो कि आपके आधे घंटे तो वैसे ही गया, गए नोटिफिकेशन चेक करने, पता चला हमें सामने कुछ और आ गए और एक कुछ एक्सप्लोर किया तो मोबाइल तो हाथ से निकले नीचे आएगा ही नहीं, आधे घंटे बीत जाएगा तब पता चलेगा लो मेरा तो आधा घंटा टाइम वेस्ट हो गया। ये सबसे बड़ी आज के रेट पे जो है ना, ये सबसे बड़ी मुसीबत हो चुका है, ये एडिक्शन हो चुका है। लोग कहते हैं ना कि ये पीने वाले इंसान, इनसे दूर रहो, वो पीने से ज्यादा खतरनाक एडिक्शन आज के रेट पे किसकी है? मोबाइल की। मैं सिर्फ आपके लिए नहीं बोल रहा हूँ, सबके लिए बोल रहा हूँ, मैं अपने लिए भी सोचता हूँ। कोई नोटिफिकेशन, मैं तो क्या करता हूँ, जब मेरे को अगर लगता है कि मेरे सीरियसली कोई काम कर रहा हूँ, अरे कोई भी नोटिफिकेशन आए कुछ भी आए देखना ही नहीं मुझे, टाइम फिक्स करती, इतने ही टाइम पे मुझे देखना है, अदरवाइज देखना ही नहीं है, इतना ज्यादा डिस्टर्बेंस है इसके साथ। और दूसरी चीज क्या हो जाता है, अगर मान लीजिए मोबाइल आपको डिस्टर्ब नहीं भी करता है, तो एक डिस्टर्बेंस क्या होता है पता है, हम काम कुछ और कर रहे हैं और दिमाग में कुछ और चल रहा होता है।
अभी क्लास में बैठे हैं, हो सकता है रात में आपको किसी से लड़ाई हो रखा होगा, दिमाग में वो चल रहा होगा मेरा तो गलती था ही नहीं, फिर भी मुझे ही बोल रहे गलत है, ये सही नहीं है, ये है वो है, आपके दिमाग में स्ट्रेस चल रहा होता है। उसकी वजह से क्या हो जाते हैं, पूरे के पूरे जितनी देर आप पढ़ रहे थे ना, पूरे टाइम वेस्ट हो गए। या तो वो आपके दोस्तों के साथ की लड़ाई झगड़ा, या फैमिली मैटर, या आपके हेल्थ इशू, कुछ भी हो सकता है। पढ़ते टाइम जो दूसरे चीज जो दिमाग में चलते हैं ना, उसकी वजह से आपके जो पढ़ाई वो इफेक्टिव नहीं हो पाता है। इसीलिए कोशिश करते हैं यहाँ आके बैठे हैं तो हम कुछ भी चीज पूछ रहे तो मेरे साथ अगर इंटरेक्ट करोगे ना आप, तो क्या हो जाएगा उसमें कि आपके दिमाग कहीं और नहीं भटकेगा, कम से कम यहीं कंसंट्रेट रहेंगे, कुछ भी आ जाए। जैसे हम लोग जब पढ़ते थे तो उस टाइम पे ये रहता था कभी क्वेश्चन पूछना है या इंटरेक्ट करने में, अरे मैं कुछ बोल रहा हूँ, कुछ गलत बोल दिया तो बगल वाले हंसने हंसने लग जाते थे, अरे हंसेंगे तो बेइज्जती हो जाते हो, बेइज्जती की वजह से भी क्वेश्चन नहीं पूछते थे या कुछ इंटरेक्ट नहीं करते थे। क्लासरूम में बेशरम बन जाओ, अरे सामने वाले क्या सोचता है इररेलेवेंट, सामने वाले इतना इंटेलिजेंट होते तो यहाँ थोड़ा ना बैठे होते। ठीक है, मुझे कोई चीज़ नहीं आता, जैसे अभी क्लास में हम कुछ करेंगे, कभी एक्सेल सीट पे कुछ आएंगे, आप लोग कुछ ज़्यादा अच्छा मुझे बताए तो, शॉर्टकट बताए तो मुझे लगता है ज़्यादा बढ़िया है, तो आपसे भी सीखता हूँ मैं, आपसे पूछता भी हूँ कैसे हुआ, मुझे कभी शर्म नहीं आता है कि मुझे ये चीज़ नहीं आता, ये चीज़ आता है। तो इसीलिए आप जिस दिन आप बेशरम बन जाओगे ना, उस दिन आपकी तरक्की आपका आगे बढ़ने शुरू हो जाएंगे। एक चीज़ समझ जाओ, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है, मैं भी परफेक्ट नहीं हूँ। हाँ, मैंने ज़्यादा रिसर्च कर रखा है SFM पे, इसलिए मुझे क्या है ज़्यादा पता है। वही चीज़ मैं आपके साथ कम कम टाइम में आपके तक कम्युनिकेट करने की कोशिश करता हूँ। चलिए वापस आ जाइए, इसका क्या मतलब हुआ बताइए जल्दी से। कोशिश करिए, इंटरेक्ट करते रहेंगे, आपका दिमाग बना रहेगा। रुपीज टेन पर केजी, ये सब लोग समझता है। तो लोगों ने क्या करा, यही समझ के चला कि अच्छा चलो ठीक है, इसको मैं हटा दूं अगर और ये लिख दूं मैं, देखो कि टेन, तो क्या हुआ बताइए, रुपी पर केजी मतलब टेन, तो इसका क्या मतलब हो गया, एक केजी का कितने रुपीज हो गया बताइए, टेन। इस फॉर्मेट के साथ लोगों ने अपना एक्सचेंज रेट बना लिया। बात समझ में आ गई? एक्सचेंज रेट के साथ क्या करा इन्होंने, पर केजी था तो इसको पर डॉलर बना दिया, और यहाँ टेन की जगह क्या कर लिए बताइए, एटी बना लिए, और इस तरीके से एक्सचेंज रेट कोट करने लग गए। और यहीं से मुसीबत हमारा क्या हो गया, शुरू हो गया। तो मुसीबत समझ में आ गई आपको क्या मैं कहना चाह रहा था। तो ऐसे ही अभी एक बार ऐसे ही देख रहे थे कुछ यूट्यूब पे वीडियो, तो चैट जीपीटी की बात कर रहे थे। अब वो चैट जीपीटी को, चैट जीपीटी ने कैसे इसको इंटरप्रेट किया होगा बताइए, इसको इंटरप्रेट किया इस तरीके से। अब वो कह रहे हैं कि चैट जीपीटी गलत है। चैट जीपीटी गलत कभी नहीं है, आपका सोच गलत है, क्योंकि जब आई आईएसओ कोड में जब भी कभी दोगे तो पहले करेंसी कौन सी होगा बताइए, <laughs> ये होगा। ठीक है, अब आते हैं सवाल, हमारे साथ मुसीबत क्या आएगा। इंस्टीट्यूट ये भी रेट कोट करके देते हैं, ये भी रेट कोट करके देते हैं। मैंने अभी तक क्या देखा है, जहां पे भी इंस्टीट्यूट ने आईएसओ कोड करके दिया है, आईएसओ कोड के साथ एक्सचेंज रेट दिया है, वहां 90% केस में ये है आपका बेस करेंसी वन GBP का CHF समथिंग। जैसे हम लोग देखो यहाँ पे लिख के देते, फिर से इसको देते लिख के, हम चलते हैं भाई, बता दे तू मुझे वन GBP का कितना CHF चल रहा है, मुझे लिखना है तो मैं क्या लिखूंगा बताइएगा, GBP आगे किलो बताइए CHF, किसका रेट देगा ये बताइए मुझे आप। देखो किसका रेट देगा ये, ऊपर देखो क्या लिखा है मैंने पहले, वन GBP का CHF में, तो एक पाउंड का कितना स्विस फ्रैंक ये रेट देगा, ये ऑफिशियल कोड है। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, ऑफिशियली चीजों को सीखते चलते हैं, पहले हम लोग ऑफिशियली सीखते चलते हैं और फिर उसके बाद क्या करेंगे, कैसे करना है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से उसको भी हम लोग जान लेंगे, ठीक है। चलिए वापस आते हैं इधर। ये जो दिक्कतें हैं ना, ये इंस्टीट्यूट के पार्ट पे फॉल्ट है और इस चीज़ों से हम बाहर निकलने के लिए कोशिश क्या करते हैं कि ये जितने जो हमारा करेंसी जो कुछ Major Foreign Currency, उसको हम लोग क्या करते हैं, एक बार स्ट्रेंथ वाइज इसको याद कर लेते हैं। देखिए सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो है आपके कुवैत का दिनार तो बोल ही दिया 270। अब देखो यूके की जो करेंसी की आज के रेट जो चल रहे हैं ना अप्रॉक्सीमेटली, देखो मुझे एग्जैक्टली की जरूरत नहीं है क्योंकि रेट जो होते हैं ना हर चीज़ फ्लक्चुएट होते रहते हैं। आज से भी जब पिछले बैच चल रही थी उस टाइम में 100 था, उससे पीछे चल रहा था 90 है, पता नहीं कितना बढ़ रहा है। सबसे ज़्यादा तो स्ट्रांग होते जा रहे हैं स्विट्जरलैंड की करेंसी। आपको बता दूं आज से 2 साल पहले हुआ करते थे इसके नीचे, आप अभी 2 साल पीछे का हिस्ट्री अगर चेक करने जाओगे तो USD से नीचे हुआ करता था स्विस फ्रैंक। आज देखो ये यूरो से भी ऊपर निकल चुके हैं, 95 पे जा चुका है स्विस फ्रैंक की आज की रेट। जैसे आपको देखोगे स्विस फ्रैंक की आज की रेट अगर मैं देख रहा था, मैं खुद ही हैरान हूँ कितना ज़्यादा स्ट्रांग होते जा रहे हैं स्विट्जरलैंड की करेंसी। इवन यूके की भी करेंसी अच्छा खासा स्ट्रांग होते जा रहा है। तो जैसे अब अगर यहाँ पे चलते हैं हम लोग, मान लीजिए मुझे CHF की रेट देखना है, ठीक है, मैंने लिखा चलो ठीक है CHF, क्या लिखूंगा आगे बताइए, INR, और अपने आप रेट हमारे सामने दे देगा। देखो आज 95 के अराउंड रेट चल रही है, जबकि रुपी डॉलर से भी क्या था, नीचे था। ये मैं जानबूझ के हिस्ट्री भी बता रहा हूँ, हिस्ट्री भी बहुत जरूरी है। वो जो कंफ्यूजन है ना, कौन सी कंफ्यूजन अभी बताया ना, अगर इंस्टीट्यूट सही हो जाए ना तो 25% मुसीबत तो आपका ऐसे ही दूर है। फॉरेन एक्सचेंज की एक सबसे बड़ी मुसीबत जो है ना, ये फॉर्मेट है, हालत खराब करके बैठा है इंस्टीट्यूट ने बच्चों का। और ये दिक्कतें, ये दिक्कत होने की वजह से कॉन्फि अब होता क्या है, अब एक क्वेश्चन में मिस्टेक हो गया, बच्चे कॉन्फिडेंस ही नहीं आता है, अब हम क्या अज्यूम करके चले। तो इन सारे चीजों के लिए मैं आपको क्या कर रहा हूँ, जो बैकग्राउंड दे रहा हूँ उस बैकग्राउंड को भी सुनते रहिएगा, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारे लॉजिक छुपा हुआ है। लॉजिक कैसे छुपा हुआ है सुनिए। अब मैंने अभी क्या बोला कि आज से आ, दो साल पहले, सिर्फ दो साल की डिफरेंस से ज्यादा की नहीं है, ये आपका लॉकडाउन के टाइम की बात कर रहा हूं मैं, स्विस फ्रैंक यूएसए के नीचे हुआ करता था, ठीक है, आज कहाँ पहुंच चुका है, 95 में। अब मान लीजिए मैं अपने एग्जाम्पल की बात करता हूं, मैं अपने एग्जाम्पल की बात करता हूं, क्योंकि मैं जितने भी आपके ये जो क्लास नोट है ना, इसमें कोई भी डमी एग्जाम्पल नहीं होता है मेरा, जितने भी एग्जाम्पल दोगे सब रियल लाइफ से रिलेटेड होता है। मैंने आज से अगर दो साल पुराने अगर कोई आंसर मेरे रजिस्टर चेक करने जाएगा तो उस रजिस्टर के अंदर आप देखना स्विट्जरलैंड की जो मैंने करेंसी डाला हुआ है डॉलर के नीचे या डॉलर के ऊपर डाला हुआ है, और जो मैं एग्जाम अपने क्लास नोट के अंदर जो एग्जाम्पल लिया होगा वो उसी रेट के मुताबिक, किस रेट के मुताबिक, जो उस टाइम चल रहा था। लेकिन आज जो मेरे रजिस्टर में जो एग्जाम्पल आएगी ना, उसमें मैं जो रेट अज्यूम करके चलूंगा ना स्विट्जरलैंड का 95 के अराउंड। तो देखिए दिक्कत क्या है, हमारे ICAI क्या करते हैं, फॉरेन राइटर के बुक से क्वेश्चन कॉपी पेस्ट करते हैं। वो बुक क्वेश्चन जो बनाया होगा किसी ने 20 साल पहले एक राइटर ने अपना क्वेश्चन बनाया था, ठीक है। तो 20 ईयर पहले अगर उसने अपना क्वेश्चन बनाया होगा तो वो तो उस टाइम के रेट को ध्यान में रखा होगा। आपको बता दूं 20 ईयर पहले अगर पाउंड वन का जो यूरो में आज के रेट पे 1 पॉइंट समथिंग चल रहा है ना, वो उस टाइम पे 0 पॉइंट समथिंग चल रहा था। तो क्या आज से 20 साल पहले की जो एक्सचेंज रेट जो दिया गया होगा और आज जब इंस्टीट्यूट उसको कॉपी पेस्ट करेगा तो क्या आज के स्ट्रेंथ के बेसिस पे सही नजर आएगा या सही नजर नहीं आएगा? नहीं आएगा। वो क्या नजर आएगा आपको आज के रेट पे? गलत। और अब देखो मुसीबत कहां से शुरू होती है भाई। स्ट्रेंथ काम करेगा नहीं, क्योंकि क्वेश्चन क्या है, 20 ईयर पुराना, और यहां पे दिक्कत आ गई, इसका दो इंटरप्रिटेशन, स्ट्रेंथ हो जाएगा फेल, और यहां पे आपको ये जो कोटेशन जो है वो कभी लेते हैं रूपी टेन पर केजी, जैसे मैंने बताया था आपको, और कभी लेते हैं इसको पर यूनिट में, तो मुसीबत आएगी कि नहीं आएगी? आएगी ना। इन सारे मुसीबतों की वजह से कॉन्फिडेंस जो होते हैं वो लूज होता है। तो अब बोलोगे सर प्रॉब्लम तो आपने सामने रख दिए, अब सॉल्यूशन बताओ। तो हम यहाँ पे जो पंद्रह दिन तक जो हम जो भी पढ़ेंगे उसी सब के प्रॉब्लम की तो सॉल्यूशन निकालेंगे ना, हम यहाँ हवन थोड़ा ना करेंगे। प्रॉब्लम अभी आपके सामने रख दिया, प्रॉब्लम सामने आने से क्या हो जाता है, आपकी सोचने की जो दायरा होता है ना वो क्या हो जाता है, बढ़ जाते। अरे इतने सारे मुसीबत है, मुझे इसी हिसाब से प्रिपेयर होके रहना है। बात समझ में आ गई? तो वहां पे क्या हो गया, अब जब प्रॉब्लम आएंगे तो हम देखेंगे कैसे निपटना है। ठीक है, चलो वापस आते हैं हम लोग इधर, एक एक करके चलते हैं। आज यूके की करेंसी कितने रेट पे चल रहा है? 110 के अराउंड। स्विट्जरलैंड की करेंसी आज कितने रेट के अराउंड चल रही है? 95। यूरो करेंसी आज कितने के अराउंड है? 90। डॉलर आज कितने के अराउंड है? 80। कैनेडियन डॉलर आज कितने के अराउंड है? ये सारे मैं अभी कल ही मैंने डाला है सारा डेटा, क्योंकि हर बैच में मैं अपडेटेड डेटा रखता हूँ, तो ये सारे डेटा मैंने कल ही चेक किया है। हाँ, जैसे ये आपको दिख रहा होगा 58 दिख रहा है, अब मैंने ये ऐसे ऐसे नहीं याद रखते हम, ठीक है। अब ये दिख रहा है मेरे मलेशियन रिंगिट दिख रहा था 18 पॉइंट समथिंग, मुझे राउंडिंग ऑफ में मुझे 20 ज़्यादा पसंद आया तो मैंने 20 रख लिया। ये दिख रहा है मुझे 11 पॉइंट समथिंग, तो मैंने बोला ठीक है राउंडिंग ऑफ में 10 ठीक लग रहा है मुझे, क्योंकि मुझे एक्यूरेट नहीं याद रखना है। आज जो देख रहे हो एक साल बाद कुछ और रेट होगा, हमें क्या करना है उसे, हमें तो मोटा मोटा एक माइंड में सेट करना है कि कौन सी करेंसी फिलहाल कहाँ स्टैंड करता है, जबकि हमें पता है कि ये भी हमारे काम नहीं आने वाला है। क्यों काम नहीं आने वाले बताओ? क्योंकि हम आज देख रहे हैं और क्वेश्चन जो बनाए जाएंगे वो वहां से कॉपी पेस्ट किए जाएंगे जिसका बेस होगा 5 साल पुराना क्वेश्चन, 20 साल पुराना क्वेश्चन के बेस कॉपी पेस्ट किया जाएगा। सारे क्वेश्चन में आपको क्या हो गया, स्ट्रेंथ आपको गलत गलत दिखेगा, तो आप पहले से माइंड प्रिपेयर करके रखेंगे, अच्छा आज हम यहाँ स्टैंड करते हैं, पहले कुछ और सिचुएशन होंगे, हमें क्या करना है। ठीक है, बढ़े आगे चलो। कैनेडियन डॉलर 60 के अराउंड, कैनेडियन डॉलर के बाद किसके नंबर आती है? ऑस्ट्रेलियन डॉलर जो कि 55 के अराउंड। उसके बाद मलेशियन का, मलेशिया का करेंसी मलेशियन रिंगिट 20 के around, Chinese currency 10, Chinese yuan, yuan renminbi बोला जाता है कभी कभी, अगर रेनमिनबी नाम से भी दे दिया जाए तो चाइनीज करेंसी है वो युआन 10 के अराउंड। इंडियन का तो रेट यहाँ नहीं लिखेंगे, 1 के रिस्पेक्ट जाएगा। नेपालीज करेंसी 0.625 है, एग्जैक्टली याद रखने की जरूरत वैसे नहीं है, अब हम लोग को बचपन से देखते देखते याद हो चुका है, वो बात अलग है। जापान की 0.60, यानी कि Japanese currency even Nepalese currency से भी क्या है आपका वीकर है। सबसे सस्ता करेंसी जापान का एन। बोलोगे कैसे? देखो आप, जापान का एन कितना रेट चल रहा है बताना जल्दी से मुझे। Yen one is equal to rupee 0.60। Quantity किसकी कम है? रुपी की, स्ट्रांग है। ये क्या है बताइए? वीक है। एक बार कभी मैं सीए इंटरमीडिएट में पढ़ाता था तो वहां पे एक फाउंडेशन के टीचर थे जो इकोनॉमिक्स पढ़ाते थे, ऐसे ही कुछ बात हो रही थी तो बोल रहा था कि एन हमारा इतने रेट पे पहुंच गया है, 54 से 55 समथिंग बोला हो। बोला एन तो, और उनका ये मानना था कि एन हमारा स्ट्रांग है, क्योंकि जो अभी आपकी वेबसाइट दिखा रहा हूँ ना, ये वेबसाइट पहले कुछ और हुआ करता था एनएससी वाले। ये जो एनएससी की वेबसाइट है ना, ये पुराने वेबसाइट के फ्रंट टॉप होम पेज पे ही करेंसी का रेट आता था, ठीक है, करेंसी के रेट होम पेज पे ही आते थे, जो अभी नहीं दिख रहा है, अब है ही नहीं, मैं कहाँ से लेके आऊँगा, ठीक है। तो करेंसी के रेट जब फ्रंट पेज पे आते थे तो वहां पे एन को 100 के टर्म में कोट किया जाता था। नहीं समझे बात? एन को 100 के टर्म में कोट किया जाता है। आज ऑफिशियली कहीं भी जाओगे एन वन का रेट नहीं मिलेगा आपको, क्या मिलेगा? N one hundred is equal to rupee sixty ऐसे मिलेगा। तो उसी एनएससी के वेबसाइट के होम पेज पे ऐसे रेट होता था। अब ऑफिशियली तो ऐसे नहीं मिलेगा, ऑफिशियली मिलते थे GBP, INR, 110 के अराउंड, USD INR कितने के अराउंड जल्दी, 80 के अराउंड, और पॉपुलर करेंसी कौन सी हो गई, यूरो, EUR INR कितने पे गए जल्दी बताओ, 90 के अराउंड, ओके। और यहाँ लिखा जाता था JPY INR, और वहां पे ना 100 के टर्म में लिख दिया जाता था और वो लिखते थे आपका 60। तो लोगों का क्या मानना था कि ये जो है ना एक जापानीज येन का 60 चल रहा है, मेरे साथ कभी बहस हो गए उन्हीं टीचर के साथ जो इकोनॉमिक्स पढ़ाते थे, नहीं जापानीज येन तो 60 के आसपास, 60 कैसे हो जाएगा, 0.6, 60 नहीं पॉइंट, क्या बात कर रहे हैं। फिर ऐसे बात होते होते एक दो मिनट की बहस पे फिर के चलते एनएससी के साइट पे हम दिखाते हैं आपको, हाँ दिखाइए भाई, ठीक है। एनएससी के साइट पे गए तो सही में 60 के अराउंड थे, लेकिन वो भूल रहे थे वहां पे क्या लिखा हुआ था, 100 JPY के टर्म में, मतलब जापानीज येन कितना रखना है आपको 100, तब INR कितना है 60। ओ मैंने तो आज तक नोटिस ही नहीं किया जापानीज येन के साथ क्या लगा हुआ है 100। होता क्या है, जो सस्ता करेंसी है ना उसको 100 के टर्म में कोट किया जाता है, 100 के टर्म में कोट क्यों किया जाता है, क्योंकि नहीं तो डेसिमल एरर ना बहुत ज्यादा आ जाता है। बात समझ में आ गई कुछ? तो हम लोग भी क्या करते हैं यहाँ पे जो सस्ता करेंसी है, जैसे जापानीज येन हो गया तो 100 के टर्म में हो गए, या नेपालीज रुपीज है वो 100 के टर्म में कोट किया जाता है। तो ऑफिशियली या तो पर यूनिट का एक्सचेंज रेट मिलेगा या तो फिर मुझे 100, जब जैसे यहीं पे देखो ना, ये 100 का रेट होगा आपका। ये जो देखो मैं आपको जाता हूँ यहाँ पे, ये चलता हूँ जापानीज येन पे, ठीक है। मैंने जापानीज येन पे यहाँ पे कर दिया, देखो कितने के रेट दिख रहा है, 59 दिख रही है। अब आप मुझे बताइए, हमने तो अभी हर बार लिखा था कि भाई JPY किया तो 100, तो जापानीज येन तो क्या इतने के आसपास चल रहा है, 60 के आसपास। देखना एलटीपी कितना चल रहा है यहाँ पे, ये लास्ट रेट प्राइस 59 का। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे जाके चेक कर लेता हूँ। कहाँ जाता हूँ, चलो मैं यहीं पे जाके चेक करता हूँ। मैं कहता हूँ भाई एक काम करना, मुझे ना जापानीज येन यानी कि JPY का INR के साथ रेट दे दो मुझे। लो ये तो 0.59 कह रहा है, जबकि एनएससी की वेबसाइट कितना दे रहा है, 59। अब ये कौन समझेगा बताओ मुझे आप, ये अब लिखा तो कहीं पे भी नहीं है। लो अब यहाँ पे शायद हो सकता है लिखा हो इसके अंदर डिटेल में, ये रहा देखो लिखा है यहाँ पे अंदर, जब गहराई में गए तब बताया ना उसने कि देखो भाई जापानीज येन INR का रेट है, लेकिन हमने एन कितना लिया है 100, और ये आपका बन रहा है 59, ठीक है। तो एन सस्ता करेंसी के साथ थोड़ा क्वांटिटी ज्यादा रख देते हैं। जैसे आप देखना जब सब्जी महंगा होता है तो पाव की रेट बताते हैं, है ना। अभी टोमेटो खरीदने जाओ पाव की रेट बताते हैं सब, जबकि 20 रुपए केजी था तो कोई पाव नहीं बताता, 5 रुपए पाव, 20 रुपए केजी। एग्जैक्टली वही चीज चल रहा है यहाँ पे। अब इसके पीछे भी लोग लॉजिक लगाना शुरू कर देते हैं। जैसे एक बार पीछे एक स्टूडेंट के साथ ऐसे ही बात हुई, कहते नहीं सर ये जापानीज येन 100 क्यों देता है पता है? बोला हाँ बताओ क्यों देता है। सर जापान में ना सबसे लोअर डिनोमिनेशन जो है करेंसी की वो 100 एन है, मतलब हो सकता है, मैं इसमें मैं डिनाई नहीं कर सकता। कहते कि हमारे ब्रदर वहां रहते हैं तो उनका कहना है कि वहां पे सबसे लोअर करेंसी जो उसका डिनोमिनेशन है वो हंड्रेड एन है। मतलब मैं आपकी बातों पे भरोसा कर लेता हूँ क्योंकि मुझे इस पे मैं ऑफिशियली इसको मैं वेरीफाई तो नहीं कर सकता और ना मुझे अभी पता है, लेकिन चलो मैं एक मिनट के लिए मान लेता हूँ। तो चलते हैं अब नेपाल की करेंसी पे। ऑफिशियली नेपालीज करेंसी के लिए जहां भी रेट देखोगे तो आपको क्या रेट मिलेगा मैं बता दूं आपको, जहां भी जाइए ऑफिशियली अभी आप आरबीआई में रेट को पूछने जाइए, आपको रेट जो मिलेंगे एनपीआर हंड्रेड का आपको जो मिलेंगे इधर रुपीज में 62.5 मिलेगा। तो मुझे बताइए नेपाल की, अब इसका तो मुझे हिस्ट्री क्या करके पता है, यहाँ की तो लोवेस्ट डिनोमिनेशन हंड्रेड नहीं है, बट फिर भी रुपीज हंड्रेड क्यों कोट कर रहा है यहाँ के लिए? तो फिर क्योंकि वो सस्ता करेंसी है। सस्ते करेंसी को अगर एक में बताएंगे ना, डेसिमल में आएगा point zero six two five, sorry point six two five, zero नहीं पॉइंट सिक्स टू फाइव, और अगर थोड़ा सा और छोटा हो गया अगर मान लीजिए तो और ज़्यादा उसमें जाएगा। तो इसलिए राउंडिंग अप की बहुत ज़्यादा मिस्टेक आती है, इसीलिए वीकर करेंसी को लोग क्या करते हैं, हंड्रेड में कोट कर देते हैं। और इसीलिए हमारे क्वेश्चंस के अंदर भी एक दो बार मिलेगा आपको हंड्रेड यूनिट के टर्म में, तो ज़्यादा दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए तो अब एक बार हम लोग एक कंक्लूड करते हैं। अभी तक हमने एक बार कंक्लूड करें तो हमने कुछ नहीं पढ़ा है आज, थोड़ा सा बैकग्राउंड लिया और करेंसी रेट की हम बात कर रहे हैं, एक्सचेंज रेट कहाँ कहाँ की करेंसी क्या क्या चीज़ है, और वो आगे हमारे को बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, जरूरत भी है। एक काम करते हैं, हम करेंसी की जो प्राइस अभी बोल रहे हैं उसको एक बार थोड़ा सा आप रिपीट करना मेरे साथ, बताइएगा पाउंड की जरा जल्दी, हंड्रेड टेन के अराउंड, ठीक है। इसके बाद की करेंसी, इसके बाद जो महंगा करेंसी कौन सी है, स्विस फ्रैंक CHF, कितने के अराउंड, 95। यूरो, यूरो का सिंबल ये है C H, sorry E U R लिखते हैं, कितने के अराउंड, 90 के अराउंड। उसके बाद की करेंसी डॉलर कितने के अराउंड, 80, वैसे 82 चल रहा है, 80 आप याद रख लीजिए, बहुत दिनों से 80 चल रहा है। उसके बाद की करेंसी देख के नहीं, ऐसे बोलेंगे, रिकॉल करेंगे, डॉलर के बाद दो और डॉलर, डॉलर के बाद दो और dollar, Canadian dollar, Australian dollar, Australian dollar थोड़ा सस्ता है, कैनेडियन डॉलर थोड़ा महंगा है, ठीक है। कितने के अराउंड, 60, 55, ठीक है। उसके बाद की करेंसी सीधा चले जाओ मलेशिया, MYR। बोलोगे और करेंसी क्यों नहीं लिया भाई, और करेंसी क्यों ले, जितना क्वेश्चन आता है उतना ले ले, काफी है ना, ठीक है। मलेशियन रिंगिट 20 के अराउंड, चाइनीज युआन CNY 10 के अराउंड। फिर उसके बाद जो हमारे नंबर आता है नेपाली सॉरी इंडियन करेंसी का, उससे ज्यादा सस्ता कौन है, NPR, वो जाएगा आपका पॉइंट सिक्स टू फाइव के अराउंड। उससे भी सस्ता कौन है, जापानीज येन JPY, ठीक है, जो कि पॉइंट सिक्स जीरो के अराउंड। इतना अगर आपको यह रेट याद हो गया ना, तो इसके एक दूसरे के आपस में कोई भी रेट आप बना सकते हो। कैसे बनाएंगे हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसमें ना जैसे हमारे इंडियन करेंसी का फ्रैक्शनल यूनिट कितना है, पैसा, पैसा 100 पैसे में कन्वर्ट है। ये दूसरी बात है कि पैसे आज के रेट पे यूज नहीं होता, पैसे आज के रेट पे यूज नहीं होता, लेकिन बैंक स्टेटमेंट तो अभी भी पैसे चलते हैं, क्या नहीं चलता है? मतलब डिजिटली तो अभी भी पैसे का वैल्यू है। कितने डिजिट तक में? 2 डिजिट में अभी भी वैल्यू है हमारे पैसे का। ये दूसरी बात है कि पैसे वाले करेंसी आज के रेट पे यहाँ पे यूज नहीं होते। सबसे लोअर डिनोमिनेशन कितने हो चुके अभी? 1 रुपी। तो वैसे ही सॉरी हाँ 1 जो कि 100 पैसे में कन्वर्टेड था। तो अब क्या होता है, जो स्ट्रॉन्गर करेंसी होता है ना, उसका करेंसी जैसे मान लीजिए, अब थोड़ा सा चलते हैं, है हमारे पास थोड़ा सा टाइम है। ये देखो परचेजिंग पावर पहले क्या कहता है समझिएगा। एक्सचेंज रेट कैसे डिसाइड होता है? एक्सचेंज रेट कहते हैं कि किसी भी एक सामान का प्राइस किसी भी कंट्री में चले जाओ, इक्विवेलेंट टर्म में सेम होगा। इस कॉन्सेप्ट से एक्सचेंज रेट बनती है। क्या बोला मैंने? ये देखो, ये थोड़ा सा मैं आगे जंप कर रहा हूं, फिर वापस आएंगे हम, ठीक है। मैं थोड़ा सा यहाँ जंप करा कि एक्सचेंज रेट कैसे बनता है। एक्सचेंज रेट बनने के लिए परचेजिंग पावर पैरिटी क्या कहता है? Exchange rate between two currencies depends upon price of a product, किसी एक प्रोडक्ट का इन टू कंट्रीज। ये परचेजिंग पावर बताते हैं। परचेजिंग पावर क्या होता है सब लिखा हुआ है, बाद में हम आपको थोड़ा सा डिटेल बताएंगे। वो क्या कहता है कि अगर किसी सामान का प्राइस इंडिया में अगर 800 है और उस प्राइस का उस सामान का प्राइस अगर यूएस में डॉलर हंड्रेड है, तो परचेजिंग पावर कहता है कि इसका जो इक्विवेलेंट टर्म में दोनों इक्वल है, मतलब 800 is equal to dollar ten. ये एक्सचेंज रेट बना के देता है। यानी कि एक्सचेंज रेट में कोई करेंसी स्ट्रॉन्गर है और कोई करेंसी वीकर है, वो बताता है परचेजिंग पावर। इसका मतलब हमें बहुत ज्यादा एनालिसिस किसके अंदर करना पड़ेगा? परचेजिंग पावर पे। और परचेजिंग पावर जानने के लिए आपको जानना पड़ेगा इन्फ्लेशन, और इन्फ्लेशन जानने के लिए एक दो चीज और जानने पड़ेंगे, जीडीपी और इंटरेस्ट रेट। इसीलिए आप देखोगे तो हमारे पढ़ाने के स्टाइल में देखना, एक्सचेंज रेट पे हम बाद में आते हैं, पहले हम इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन, जीडीपी और दोनों के जो मॉनेटरी पॉलिसी से डिसाइड होती है वो सारा चीज हम पहले बैकग्राउंड बना देते हैं, तब जाके हमारा क्या होता है, मैंने पहले ही क्या बोला, क्या चीज पहले पढ़े क्या चीज बाद में पढ़े, उस पर भी बहुत सारे चीज हमारा क्या होता है, लिंक होता है। हम जब एक्सचेंज रेट के पीछे जाते हैं तो इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट रेट आ जाता है, तो जब इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट रेट की बात करें तो थोड़ा जीडीपी की बात कर लेंगे, ताकि हमारा सारा क्या हो जाएगा, मनी सर्कुलेशन की बात समझ में आ जाएगी, क्योंकि मनी सर्कुलेशन ही एक्सचेंज रेट डिसाइड करके देता है। और मनी सर्कुलेशन में मनी पॉलिसी जो होती है सबसे पहले आता है, क्योंकि देखो आप मॉनेटरी पॉलिसी की एक ही ऑब्जेक्टिव होती है, मनी सप्लाई को रेगुलेट करना, और मनी सप्लाई से एक्सचेंज रेट डिसाइड होती है। समझ में आ गया कुछ बात? तो हमारे पढ़ने के स्टाइल में हमेशा फुल डिटेल चलती है। चलो वापस आते हैं, क्योंकि एक दिन में कोई किसी को जज नहीं कर सकते। बात समझ में आ गया, मैंने क्या पढ़ाया क्या नहीं पढ़ाया। जब आप 10 क्लास मेरे से पढ़ लोगे उसके बाद आपको क्या होगा, रियलाइज होगी, पढ़ने का नजरिया आपको बदल जाएंगे। चलिए वापस आते हैं। तो मैं अभी क्या बात कर रहा था, परचेजिंग पावर की, ठीक है।
परचेजिंग पावर क्या कहता है? अब फिर किसी के दिमाग में आएगा सर नहीं आईफोन तो यूएस में सस्ता है, यहाँ महंगा है, या यहाँ महंगा है वहाँ सस्ता है, या कुछ भी है जो भी आपको लगता हो, क्योंकि मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है कि कहाँ पे प्राइस कितने डिफरेंसेज है। याद रखना अगर मेड इन यूएसए हो और इंडिया में मिले तो लाने का भी तो खर्चा आता है, वो कहाँ जाएगा बताओ? जैसे बहुत सारे सामान जो होते हैं मेड इन इंडिया होते हैं वो नेपाल में जाता है, तो जाके वहाँ पे कॉस्टिंग बढ़ जाता है। भाई यहाँ से लेके जाने में भी तो खर्चे आते हैं। तो हम जो अभी परचेजिंग पावर की बात कर रहे थे उसके अंदर ट्रांजेक्शन कॉस्ट, टैक्स डिफरेंशिएशन, ये सारे आपका इग्नोर किया जाता है। परचेजिंग पावर के भी दो फॉर्मेट होती है। परचेजिंग पावर ये कहता है कि पहले आप ये ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और टैक्सेशन डिफरेंस को हटा दो। बोलोगे टैक्सेशन डिफरेंस क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई खरीदेगा बेचेगा जीएसटी अप्लाई होंगे, एक्सपोर्ट होगी जीएसटी, जीएसटी खत्म हो जाएगा। जैसे आप देखो कोई सामान इंडिया में बनती है, इंडिया में ही बिकती है, जीएसटी लगेगा। सामान इंडिया में बनती है, बाहर एक्सपोर्ट होती है, जीएसटी उसके लिए छोड़ दिया जाता है। तो जीएसटी छोड़ दिया तो सस्ता हो गया, लेकिन ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी आ गई, आई नहीं आई? तो वो सब चीजों की वजह से डिफरेंसेज होते हैं। परचेजिंग पावर पैरिटी ये कहता है कि आप उस ट्रांजेक्शन कॉस्ट को छोड़ दो, टैक्स डिफरेंसेस को छोड़ दो, और फिर इक्विवेलेंट टर्म में आपका सेम होगा, तब जाके एक्सचेंज रेट डिसाइड होती है। यानी कि एक्सचेंज रेट से प्राइस डिसाइड नहीं होती है, उल्टा प्राइस से एक्सचेंज रेट डिसाइड होती है। पहले मुर्गी पहले अंडा। आंसर मिली कभी? नहीं मिली ना, वो कभी मिलेगा भी नहीं इस लाइफ में, तो नहीं मिलने वाला है ना कभी इसके आंसर किसी को मिल सकता है कि पहले मुर्गी या पहले अंडा। एग्जैक्टली यही चीज है, लेकिन यहां हमारे को आंसर पता है, पहले एक्सचेंज रेट तब प्राइस, या पहले प्राइस तब exchange rate. Purchasing power parity कहते हैं कि हमारे पास हर कंट्री का अपना प्राइस है, उस प्राइस को इक्वल करके हमने एक्सचेंज रेट डिसाइड करा है। अब आपकी सोचने की नजरिया बदल जाएगा। हम लोग तो अभी तक क्या किया करते थे, एक्सचेंज रेट को यूज करके प्राइस निकालते थे, जबकि यहाँ थियरी कहता है नहीं, प्राइस पहले लो दोनों कंट्री की, देन जाके एक्सचेंज रेट डिसाइड होगी। अब आपकी जो रिसर्च होना चाहिए किसके अंदर जाना चाहिए, अब अब प्राइस के अंदर। अब प्राइस कहां से आती है? इन्फ्लेशन से। इन्फ्लेशन कहां से डिसाइड होती है? मनी पर सर्कुलेशन से। अब मनी सर्कुलेशन क्या होता है, अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अभी हम बात कर रहे हैं परचेजिंग पावर की। परचेजिंग पावर कहता है कि एक टॉफी की प्राइस क्या होना चाहिए बताइए इंडिया में, जल्दी। आज इंडिया में एक टॉफी कितने की आती होगी? वन रुपी की आती है। परचेजिंग पावर कहता है कि कुवैत में भी क्या होना चाहिए, कुवैत में भी ये टॉफी मिलना चाहिए। बताइए कितना कुवैत का दिनार होना चाहिए, थोड़ा जल्दी। वन डिवाइडेड बाई टू सेवेंटी, मानते हो हाँ या ना?
आप बताओ KWD वन कितना था बताना, रूपी 270। अगर मैं रूपी वन रखूँ तो यूनिटरी मेथड बचपन में पढ़ा होगा, हाँ या ना? KWD कितना होता है बताइए, one divided by two seventy, one divided by two seventy आ गया आपका zero point zero zero four कर दे क्या, राउंडिंग अप करके। अब आप मुझे बताइए, ये तो पैसे का भी फ्रैक्शन हो गई। मान लो जैसे हमारे लिए पैसे होता हंड्रेड पार्ट में डिवाइड होती, यहाँ तो हंड्रेड में नहीं, देखो कितने पार्ट में चली गई अब ये, ये तो थ्री डिजिट में चला गया, टू डिजिट में तो जीरो ही है, तो क्या जीरो में मिल जाएगा हमारे को टॉफी? नहीं, तो थ्री डिजिट में जाना पड़ेगा। अब मान लीजिए मैं पॉइंट जीरो जीरो फोर पैसा बोलूँ तो कितना हो जाएगा, इतना मिल पाएगा किसी के जेब में? होगा, कहीं से ला पाओगे? इवन बैंक के फ्रैक्शन में भी नहीं चलेगा आज के रेट पे, बैंक के भी स्टेटमेंट में दो ही डिजिट चलते हैं आज के रेट पे। इसीलिए दो डिजिट क्यों है? क्योंकि सौ से ज्यादा नीचे, एक पैसे से नीचे का वैल्यू है ही नहीं हमारे पास। तो पॉइंट जीरो वन होता है एक पैसे, तो इससे नीचे तो जा ही नहीं सकते आप। अगर इससे नीचे जा रहे हो मतलब पैसे का भी फ्रैक्शन है। इसीलिए देखिएगा सबको पता है कि कुवैत का दिनार अगर इतना स्ट्रांग है तो उसको आज के रेट पे थाउजेंड पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसीलिए कुवैत की दिनार जो है ना थाउजेंड फिल्स उसका चलता है, एक हजार फिल्स। क्या हुआ मतलब बताइए, पॉइंट जीरो जीरो वन हो गया एक फिल, एक फिल हुई ना। तो मुझे बताइए अभी टॉफी की प्राइस कितना है ये? वहाँ टॉफी कितने में मिलते होंगे? चार फिल्स में टॉफी मिल जाता होगा वहां पे। गया नहीं हूँ कभी, लेकिन मैं महसूस कर रहा हूं मैं। बात समझ में आ गई? चलो इसी तरीके से सारे फ्रैक्शनल यूनिट को एक बार जान लेते हैं, ठीक है। कुवैत का थाउजेंड फिल्स, यूके का, यूके का कौन सी करेंसी है? पाउंड, पाउंड, उसकी फ्रैक्शनल यूनिट क्या है पता है? पेनी। बहुत सुना होगा आप लोगों ने मूवी में, अरे तुम्हें एक पेनी नहीं दे रहा, एक पेनी नहीं दे रहा, क्या मतलब है बताओ? पेनी स्टॉक सुना कभी? अरे पेनी स्टॉक में पैसे मत लगाओ। अब समझ जाओ पेनी क्यों यूज कर रहे हैं लोग, यानी कि वो पाउंड के फ्रैक्शनल यूनिट को क्या बोल रहे हैं लोग? पेनी वर्ड यूज कर रहे हैं। जैसे स्विट्जरलैंड की जो करेंसी है उसकी फ्रैक्शनल यूनिट है रैपेन। मैं आपको बता दूं क्या क्या हमें जरूरत की है, आप चाहो तो अंडरलाइन कर सकते हो। ये हमारे काम की, सुनिएगा, ये हमारे काम की है, इसकी फ्रैक्शनल यूनिट। यूएस की फ्रैक्शनल यूनिट हमारे काम का है। दो पे तो कितने बार क्वेश्चन आ रखा है, याद रखना। पेनी और सेंट हमें पता होना चाहिए, यूरो का भी सेंट ही है, याद रखना। जैसे नेपालीज रुपीज का भी पैसा है, इंडियन रुपीज का भी पैसा है, पाकिस्तानी रुपी का भी फ्रैक्शनल यूनिट क्या है, पैसा है। तो वैसे ही दो करेंसी का फ्रैक्शनल यूनिट सेम हो सकता है। तो याद रखना आपकी यूरो की जो करेंसी का भी फ्रैक्शनल यूनिट क्या है, सेंट है, और इसका भी फ्रैक्शनल यूनिट क्या है आपके लिए, सेंट है। जैसे वन सेंट का मतलब क्या हो गया डॉलर के टर्म में, वन पैसे, जैसे हम लोग बोलते हैं उनके लिए वन सेंट हो गया। वन सेंट बोलेगा तो यूरो का भी फ्रैक्शनल यूनिट है, याद रखना आप लोग।
दोनों आपका फ्रैक्शनल यूनिट है, लेकिन दोनों में क्या है बताइए, सेंट। क्वेश्चन पूछा गया है डेरिवेटिव में, दो तीन बार पूछा गया है। एक बार लिखता है यूरो सेंट, एक बार लिखता है डॉलर सेंट। समझ जाना क्या मतलब है। डॉलर सेंट लिखा मतलब डॉलर का फ्रैक्शनल यूनिट, यूरो सेंट लिखा मतलब क्या बताइए, यूरो का फ्रैक्शनल यूनिट, क्योंकि दोनों का फ्रैक्शनल यूनिट क्या है बताइए, सेंट। और इसको लिखा जाता है, अच्छा एक बार चाहो तो यहाँ पे लिख लीजिएगा आप लोग, इसको ऐसे डिनोट किया जाता है, ये मिस हो गया, ये मैं डाल दूंगा। सेंट को जो है ना इस तरीके से लिखा जाता है, कहीं पे भी आपको मिलेगा। तो ये जो आपको फाइनल प्रिंट मिलेंगे ना उसमें एक करेक्टेड मिलेगा। तो अभी जो हम लोग देखते जाएंगे थोड़ा बहुत कहीं पे रह गया होगा मिस्टेक्स वगैरह, वो भी आपको करेक्शन होके मिलेंगे। और इसको संभाल के रखेंगे, अभी अंडरलाइन करते जाएंगे, लाइव वाले प्रिंट करा के करेंगे, मेरे से रिम्बर्समेंट करा लेंगे, ठीक है। और आ, क्या कहते हैं, उसके बाद जब आपको फाइनल आएंगे, ये फाइनल जो Class Notes मिलेंगे उस पर आप फिर दोबारा क्या करना, कॉपी पेस्ट कर लेना, ठीक है। चलिए वापस आते हैं। तो सेंट हो गई, ऑस्ट्रेलियन का भी सेंट होगा क्योंकि सारे डॉलर ही है ना, डॉलर डॉलर का सेंट सेंट ही आएगा। मलेशियन रिंगिट का सेन है, जरूरत नहीं है हमें याद रखने की, क्यों? क्योंकि आज तक इंस्टीट्यूट ने इसको यूज करके क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, सिर्फ आपके जनरल नॉलेज के लिए मैंने लिख के दे दिया है। चाइना का टेन जियाओ है, टेन चाइनीज करेंसी को सिर्फ दस पार्ट में डिवाइड किया गया है और एक जियाओ का मतलब उनके लिए दस पार्ट में डिवाइडेड है। इंडियन करेंसी के लिए आपको पता है हंड्रेड पैसे है, नेपालीज करेंसी भी पैसे में है और जापानीज भी सेन में है। यानी कि देखना मलेशियन भी हंड्रेड सेन में डिवाइडेड है और जापानीज येन भी हंड्रेड सेन में। अब ये ऑलरेडी इतना वीकर है, कहाँ चलता होगा एक सेन, एक पैसे तो चलता नहीं, एक सेन चलता होगा नहीं। वहां तो कह रहे थे एक लड़के की, उनके तो कोई ब्रदर है, वो कह रहे कि सबसे छोटे डिनोमिनेशन क्या है वहां पे, हंड्रेड एन। तो भाई तो वहां तो फाइव एन भी नहीं चलता होगा, फिर महसूस कर लेते जिसने जो बोला है। बट फिर भी ठीक है, मैंने ऐसे ही लिख दिया। जब मुझे क्या था कि देखो मुझे सेंट बताना ही था, पेनी मुझे बताना था, तो मुझे लगा चलो एक बार लिस्ट देते, रीड करने में कोई बुराई नहीं है, सुना तो रहेगा ना कम से कम। एक बार इसको भी रीड कर लीजिए कि कौन कौन सी करेंसी को कौन कौन रेगुलेटर है। देखो बैंक ऑफ इंग्लैंड जरूरत नहीं है हमें याद करने की, एक बार सुन लो भूल जाओ। हाँ ये जरूर याद होना चाहिए क्योंकि जब भी न्यूज वगैरह में कभी भी जाओगे ये आपको हर बार इसकी जिक्र कर रहा होगा। ईसीबी, फेड, फेड का आज डिसीजन आने वाला है, फेड का आज मीटिंग है, फेड के मीटिंग में इंटरेस्ट रेट हाइक होगी, इंटरेस्ट रेट डाउन होंगे, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर इंटरेस्ट रेट बढ़ाने घटाने की बात होती है। तो हम लोग जो कल मॉनेटरी पॉलिसी की जब कल बात करेंगे तो वहां पे इन सब की जिक्र जरूर आएंगे। मैं आपको कुछ न्यूज भी शेयर करूंगा करेंसी पर रिपोर्ट, जो कुछ न्यूज चैनल वगैरह पहले करेंसी रिपोर्ट बनाते थे, जब मार्केट में कुछ भूचाल आती थी तो करेंसी की रिपोर्ट बनाते थे वो लोग। आज के रेट पे मीडिया का मतलब ये हो चुका है कि आपको कुछ नॉलेजेबल चीज मिलती ही नहीं है, सिर्फ जाओ दो लोगों को बिठा के लड़ते रहो भाई, दो लोगों के ओपिनियन पूछो। अरे भाई मीडिया का मतलब दो का ओपिनियन पूछना या आप अपना रिसर्च करके अपना ओपिनियन दोगे?
नहीं समझे बात? मुझे तो इतना इरिटेशन होता है किसी भी टॉपिक पे, किसी भी टॉपिक पे, मान लो एक्स वाई जेड कोई टॉपिक हो गए, मैं दो लोगों को बिठा के मैं डिस्कशन कर रहा हूँ, भाई वो दो लोगों के पास जितना दिमाग होगा उतना ही मेरे साथ पहुंचेगा ना। आप वो दो लोगों के दिमाग, वो भी दो लोग ऐसे अनपढ़ लोगों को बिठा रखे, नहीं समझे बात? तो वो दो अनपढ़ लोगों की बातों को सुन के हमारे नॉलेज बढ़ेगी या घटेगी? कुछ नहीं होने वाला है। मीडिया का मतलब ये होता है कि आप रिसर्च करो। जैसे पहले मेरे को कितना मजा आता था बिजनेस चैनल देखने में, मान लीजिए आज अगर करेंसी दो परसेंट डेप्रिसिएट हुई, पूरे बैकग्राउंड रिपोर्ट देते थे भाई दो परसेंट क्यों चेंज हुई, मैं आपको दिखाऊंगा, इसीलिए मैं पुराना न्यूज दिखाऊंगा आपको, क्योंकि नया न्यूज मुझे दिखता ही नहीं हो करेंसी पे। मैं पुराना दिखाऊंगा। जैसे एक, एक दिन में ये करेंसी जो है ना तीस साल के लोअर लेवल पे एक दिन में लुढ़क गई है, थर्टी ईयर के लोअर लेवल पे एक दिन पे चला गया, जब यूके यूरोपियन यूनियन से बाहर हुए। आपको याद होगा कुछ दिन पहले 2016 है आई थिंक, 2016 ब्रिटेन एग्जिट किया था यूरोपियन यूनियन से। ये सब मैं अगले क्लास में डिस्कशन करूंगा। एक दिन के अंदर दस परसेंट पाउंड करेंसी डेप्रिसिएट कर गया। इतना बढ़िया सा रिपोर्ट बना के देते थे बिजनेस चैनल वाले कि देखो इससे क्या क्या इंपैक्ट आएगा, हमारे इकोनॉमी पे क्या इंपैक्ट आएगा, तो सुनने में मजा आता था। अरे कम से कम इकोनॉमी तो हमें समझाता है वो। आज के रेट पे भाई अगर करेंसी डेप्रिसिएट कर गया तो दो को बिठा देंगे, अच्छा बताओ आप क्या सोचते हो इस पे? अरे भाई उसके सोच से हम क्या करें, यहाँ पे अचार डाले क्या? आप बताओ ना कि इकोनॉमी पे हमारे क्या इंपैक्ट आ रहा है, हमारे को समझाओ। इकोनॉमी समझाने वाले काम तो नहीं करते हो, दो को बिठा के डिबेट करते हो। तो ये आज की मीडिया जो है ना बिल्कुल ही चेंज हो चुका है, मतलब सिचुएशन ही बदल गई है। तो ये सब मैं चीज दिखाऊंगा। वापस आइए, कहाँ थे हम लोग, आ, कुछ बात कर रहे थे, हाँ। तो वहां पे ये फेडरल रिजर्व की बात करेंगे उस बिजनेस चैनल पे, ये ईसीबी की बात करेंगे, यूरोपियन सेंट्रल बैंक। तो जो जो स्ट्रॉन्गर करेंसी है ना उन सब चीजों का जरूर याद रख लीजिएगा। बैंक ऑफ इंग्लैंड जो है आपका किसके हैं, यूके के करेंसी को कंट्रोल करते हैं। बाकी सब तो ठीक है, bank of Canada, reserve bank of Australia, bank Negara Malaysia, people's bank of China, reserve bank of India, Nepal Rashtra bank, bank of Japan. हाँ ये भी आपको थोड़ा सा सुनने को मिलेगा बिजनेस में, क्योंकि इसका भी इंपैक्ट हमारे करेंसी उस पे बिजनेस पे आते हैं। ठीक है, थोड़ा सा इसके नीचे ना दो चार लाइन का नोट लिखा हुआ है, एक बार रीड कर लेते हैं, देखो क्या होता है। जैसे यूरो करेंसी की बात किया है ना, आपको पता है यूरो टोटल बीस कंट्री यूज करते हैं euro currency as a national currency. तो वही चीज यहाँ पे है, मैंने कुछ कुछ लिखा हुआ है, इसको रीड करते हैं। आईएसओ कोड ऑलरेडी बता दिया। यूरो जोन जो है इसमें monetary union of twenty members state of European Union that have adopted the euro as primary currency and sole legal tender. मैं ये क्यों बता रहा हूं पहले इसको जानिए आप। ऐसा नहीं कि मुझे हिस्ट्री बताने की कोई शौक है, इतना टाइम भी नहीं है आज के डेट पे। मैं आपको बता दूं आज के डेट पे तो जो जितना कम टाइम लगा रहे हैं, टाइम की रेस है टीचरों के बीच में, जो कम से कम टाइम में पढ़ाएंगे उनके लिए बच्चे, मतलब उनके लिए वो, वो टीचर उतना अच्छा, जबकि स्टूडेंट भूल जाता है अगर मैं क्लास में कम टाइम दे रहा हूं तो आपकी सेल्फ स्टडी क्या हो रही है, बढ़ रही है। अल्टीमेटली टाइम उतना ही देना है अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं तो। हम क्लास में जब ज़्यादा टाइम देते हैं तो आपकी रिवीजन टाइम कम होती है। हम अगर क्लास में कम टाइम देते तो आपकी रिवीजन टाइम क्या होता है, बढ़ते हैं। हम भी कम टाइम में कम खत्म कराते, फास्ट ट्रैक 140 घंटे में पूरे खत्म करा देते, लेकिन वहां पे बच्चों को मेरे से ज्यादा टाइम कहाँ देना होता है अपने रिवीजन में। लेकिन हम यहाँ जब 250 घंटे लगा देते हैं तो आपको रिवीजन कम टाइम में हो जाता है। ये डिफरेंसेज होता है जो कि जिस दिन बच्चे समझ जाएगा उस दिन ज्यादा आसान हो जाएगा। ध्यान से सुनिए, क्वेश्चन में क्या करेगा, जर्मन की करेंसी डालेगा, कभी डाल देगा ड्यूच मार्क, कभी डाल देगा यूरो, बच्चे कंफ्यूज, सर जर्मन में कौन सी करेंसी यूज होती है? तो इसीलिए मैंने एक दो एग्जाम्पल दे दिया है कि देखो जी, जर्मनी यूरोपियन कंट्री, 2002 से पहले वो अपना ड्यूच मार्क करेंसी यूज करता था, लेकिन 2002 के बाद उन्होंने अपने ड्यूच मार्क को एबोलिश करके यूरो को एज ए नेशनल करेंसी उसने अडॉप्ट करना शुरू किया। अब मैंने क्या बताया था आपको, 20 साल पुराना क्वेश्चन भी मिलेंगे आपको, हाँ या ना? अब मान लीजिए 20 साल पुराने फॉरेन राइटर के बुक के क्वेश्चन आपको उठा के डालेंगे तो आज भी अपने क्वेश्चन के अंदर ड्यूच मार्क दिखेंगे। अब आप बोलेंगे सर ड्यूच मार्क तो यूज होता ही नहीं है, आज यूरो जर्मन में क्या चलता है, यूरो। तो भाई इंस्टीट्यूट को सोचना चाहिए ना, आज इंस्टीट्यूट को यूरो ड्यूच मार्क डाल के क्वेश्चन पूछना चाहिए कि नहीं पूछना चाहिए? नहीं पूछना चाहिए आज के रेट पे, क्योंकि आज ड्यूच मार्क यूज नहीं होती है। आज कौन सी करेंसी यूज होती है, यूरो। तो इंस्टीट्यूट क्या करते हैं, कॉपी पेस्ट की आदत है, पुराने क्वेश्चन उठाते हैं, ड्यूच मार्क दी जाते हैं, आप कंफ्यूज कि सर हम जर्मनी के लिए कौन सी करेंसी यूज करें, तो आपको जहां पे यूरो है तो यूरो भी, ड्यूच मार्क है तो ड्यूच भी। ये सिर्फ एक एग्जांपल दिया कि अच्छा ऐसा भी सिचुएशन हमें मिल सकता है। जैसे फ्रांस की बात करें, उसी डेट से उसी डेट से फ्रेंच फ्रेंच जो उसका जो फ्रेंच करेंसी फ्रेंच फ्रैंक था ना, उसका F R F French franc, French franc को एबोलिश करके उन्होंने क्या यूज करना शुरू किया, यूरो, 2002 से ही। लेकिन आज भी क्वेश्चन के अंदर आपको फ्रेंच फ्रैंक मिलेगा। तो ये हमारी गलती नहीं है। तो हम क्या करते देखो, हम अपने लेवल को बढ़ा के रखते हैं और हम समझने की कैपेबिलिटी बना के रखते हैं कि भाई तू क्या कह रहा है हमें सब समझ आ रहा है। अगर यूरो देगा तो समझ जाएंगे फ्रांस की करेंसी यूरो है, और अगर वो फ्रेंच फ्रैंक लिख के देंगे तो हम समझ जाएंगे पुराने क्वेश्चन कॉपी पेस्ट किया फ्रेंच फ्रैंक भी है। यूरो जो है official currency of 20 of 27 members of state of the European Union. ये इस पे मैं थोड़ा सा डिस्कशन करूंगा नेक्स्ट क्लास पे। यूरोपियन यूनियन में टोटल आज के रेट पे 70 मेंबर स्टेट है, जिसमें यूके भी हुआ करता था।
2016 से पहले यूरोपियन यूनियन में 28 कंट्रीज हुआ करते थे, जिसमें से यूके अभी बाहर हो चुके हैं। तो अब आपका कितने बचे हुए? 27। उस 27 मेंबर स्टेट में से 20 जो है कौन सी करेंसी यूज करता है? यूरो। इसका मतलब क्वेश्चन में अगर बहुत सारे कंट्रीज के लिए अगर यूरो दिख रहा है तो परेशान मत होना, क्योंकि यूरो करेंसी किसी एक कंट्री ने नहीं यूज कर रहा है। कितने लोग यूज कर रहे हैं? टोटल 20 कंट्री जो है वो यूज कर रहे हैं, वो भी यूरोपियन यूनियन का ही 27 मेंबर में से। ठीक है, तो इतना बेस करेंसी के लिए काफी है। ठीक है, अब आते हैं सेंट्रल बैंक। तो सेंट्रल बैंक करेंसी को रेगुलेट करते हैं, कमर्शियल बैंक को रेगुलेट करते हैं और मॉनेटरी पॉलिटी को सेट, मॉनेटरी पॉलिसी को सेट करते हैं। मॉनेटरी पॉलिसी को जानेंगे हम अब लोग, अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी को हम लोग इसलिए इसलिए जानते हैं क्योंकि हमें इन मन, परचेजिंग पावर जानना है। परचेजिंग पावर लिंक है इन्फ्लेशन से, और इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट रेट से लिंक होता है हमारा करेंसी रेट, इसीलिए हम लोग थोड़ा सा किसको जान लेते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी को। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास हमारा कल नहीं परसों। ठीक है, तो परसों हम लोग मिलते हैं। तब तक अभी तो धीरे धीरे ऐसे ही चलेंगे, बाकी ऑफिस जाना होता है आप लोग इसके बाद, फिर तो ठीक है, फिर तो ऐसे ही चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तो मिलते हैं परसों। ठीक है, बाय बाय।